हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल MS PATHERIYA पे, और मैं आपका दोस्त रवि आज ट्वेल्थ क्लास के नेक्स्ट लेक्चर और करंट एंड electricity के साथ। ये हमने तीसरा लेक्चर ट्वेल्थ क्लास का आज स्टार्ट किया है। फर्स्ट पार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के दो थे और करंट एंड electricity कंप्लीट एक ही चैप्टर के अंदर हम कंप्लीट करेंगे, जिसके अंदर 70 टू 80 क्वेश्चंस होंगे अप्रोक्सीमेटली। और ये सारे क्वेश्चंस PYQs हैं जो पहले नीट में आ चुके हैं। लगभग 30 टू 35 इयर्स के क्वेश्चन जो हैं मैं उठा के आपको करवा रहा हूं। उनका कोर कंसेप्ट क्या है, कैसे क्वेश्चन बनाया गया है, कैसे क्वेश्चन आता है और कैसे आपको अटेम्प्ट करना है कम से कम टाइम में, क्योंकि सारा मैटर टाइम का है। आप एक मिनट से भी पहले कैसे क्वेश्चन को बनाओगे, कैसे उस क्वेश्चन को कंप्लीट करोगे, आपको जो है ये सारी बातें यहां बताई जाएंगी। तो इसके लिए चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। क्वालिटी और कंटेंट जबरदस्त होगा। कंप्लीट लेक्चर के साथ आपको रहना पड़ेगा, तब तक आपको जो है आप मैं नहीं समझा पाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे कोई जड़ी बूटी नहीं है, मैं आपको पिला दूंगा और आप तुरंत उसके जो है ज्ञानी हो जाओगे। उस ज्ञान के लिए टाइम लगता है और कंटेंट के साथ और क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। बिल्कुल बेसिक से जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, जिनको कहते हैं जी हमें इंग्लिश समझने में मुश्किल होती है, जिसकी जो है physics में थोड़े बहुत डाउट हैं, सारे डाउट को क्लियर करते हुए बिल्कुल बेसिक, ये, ये मान के चलो मैं गड्ढा खोद के धरती के अंदर घुस के वहां से स्टार्ट कर रहा हूं, इतना बेसिक से मैं जो है जा रहा हूं। चैनल अपना MS PATHERIYA है, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले जो है अपडेट मिलती रहे जो भी आपके पास आएगा। इसके बाद भी हम बहुत सारे कोर्सेज स्टार्ट करेंगे और 30 या 1 तारीख तक कोशिश रहेगी कि हम इसको कंप्लीट कर दें। तो देखिए बिना टाइम गवाए हम सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यूनिट खत्म होने के बाद हमने जो स्टार्ट किया है करंट का। देखिए क्या कहता है कि flow of 10 electron per second, यानी कि किसकी बात कर रहा है कि वो 10 इलेक्ट्रॉन पर सेकेंड, पर सेकेंड इसकी बात कर रहा है। In a conducting wire constitutes a current, कितना करंट बनाएगा इसकी बात कर रहा है। अब बेसिकली आपको क्या पता होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए कि जो करंट होता है उसका फार्मूला जो है वो Q divided by T होता है, ठीक है। बट इसमें इसने एक कंसेप्ट और इंट्रोड्यूस कर दिया यूनिट नंबर फर्स्ट का, जिसको क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कहते हैं, that is N into E के बराबर। अगर इस Q की वैल्यू यहां रखूं तो ये हो जाएगा N into E multiply by T, ठीक है। परंतु ये किसकी वैल्यू दे रहा है, N by T की वैल्यू दे रहा है। देखो पर सेकंड नीचे टाइम दे दिया, तो N by T की वैल्यू तो ये पहले ही प्रोवाइड कर रहा है। वो वैल्यू कितनी है हमारे पास, that is 10।
ठीक है, 10 इलेक्ट्रॉन्स जो है ये 10 टू रेस पावर 7 इलेक्ट्रॉन मिलेगा भाई, कंप्लीट यहाँ पे नहीं लिख पाया हूँ तो 10 टू रेस पावर 7 होगा, ये 10 टू रेस पावर 7 होगा भाई, 10 टू रेस पावर 7 होगा आई थिंक, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉनिक चार्ज कितना है, 1.6 into ten to raise power minus उन्नीस। सभी को याद होना चाहिए इलेक्ट्रॉनिक चार्ज की वैल्यू। अगर ये इलेक्ट्रॉनिक चार्ज की वैल्यू है तो यह बन गया 1.6 into ten to raise power minus twelve ampere, ये करंट बन गया इस तरह से। तो 1.6 into ten to raise power minus twelve ampere, तो ये इसका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the resistance of wire is R ohm, यानी कि जो हमारे पास एक वायर है और उस वायर का रेजिस्टेंस जो है वो कितना बोला उसने, आर ओम के बराबर बोला है कि that is R ohm. If it is melted and stretched to n times its original length, its new resistance will be. उसको खींच के कितना बढ़ा दिया, पहले लेंथ एल थी उसको कितने टाइम्स कर दिया, एन एल टाइम्स कर दिया, ऐसा कर दिया खींच के। अब यहाँ पे आपको एक कंसेप्ट मैं समझाऊँगा और उस कंसेप्ट के बाद जितने भी ऐसे क्वेश्चन हैं जो लेंथ को चेंज कर रहे हैं या एरिया को चेंज कर रहे हैं, सारे क्वेश्चन आपके बन जाएँगे। बस आपको जस्ट फोकस करना है जो मैं बता रहा हूँ कि मान लिया जाए आपके पास ये वायर है, इस वायर का कोई ना कोई वॉल्यूम होगा वी। अब इसको स्ट्रीच कर दिया और स्ट्रीच करके इसी वायर को बढ़ा दिया कुछ इस तरह से, ठीक है, क्योंकि इसने लेंथ को बढ़ाया ना, एन टाइम्स कर दिया, पर वॉल्यूम तो अब भी इसका क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, वॉल्यूम में चेंज नहीं आना, उसका एरिया चेंज हो जाएगा, उसकी लेंथ चेंज हो जाएगी, दोनों चीजें। जैसे कि यहाँ पे थिकनेस ज्यादा थी, यहाँ थिकनेस कम है, एरिया चेंज हो रहा है, लेंथ चेंज हो रहा है, पर दोनों का मल्टीप्लीकेशन वॉल्यूम जितने मटेरियल से बना था उतने मटेरियल से बना, इसलिए वॉल्यूम हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। अब ऐसे क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए आपके पास फार्मूला क्या होता है, रो एल डिवाइडेड बाय में एरिया। अब आप क्या कीजिए, वॉल्यूम बनाइए। वॉल्यूम बनाने के लिए मैं इसको लेंथ से मल्टीप्लाई कर दूँ और लेंथ से ही डिवाइड कर दूँ, तो आपको क्या दिखाई देगा, दैट इज रेजिस्टेंस इनटू में रो एल का स्क्वायर और बटे में क्या है, एरिया गुणा लेंथ। एरिया गुणा लेंथ क्या होता है, वॉल्यूम होता है, ठीक है। अब हमने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि हमने वॉल्यूम बना लिया और वॉल्यूम हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, वो तो कभी चेंज होता ही नहीं है। तो दोनों केस में जब आप इसको ओरिजिनल लोगे, जब इसको स्ट्रीच करोगे, तो मैं बार-बार यही बात कर रहा हूं कि जब भी आपको ऐसा कोई क्वेश्चन दिखे तुरंत आप उसको वॉल्यूम में कन्वर्ट कीजिए और उस वॉल्यूम को कांस्टेंट कर दीजिए। अब डेंसिटी भी कांस्टेंट, वॉल्यूम भी कांस्टेंट, तो rho is directly proportional to L का स्क्वायर हो जाएगा इस तरह से। अब देखिए पहले रेजिस्टेंस क्या था, आर वन, तो इसकी जो आपके पास लेंथ कितनी थी, एल का स्क्वायर। अब रेजिस्टेंस चेंज होके कितना हो गया, are to हो गया, और इसकी लेंथ चेंज होके कितनी हो गई है, एन एल टाइम्स हो गया है, और उसका भी स्क्वायर करना पड़ेगा क्योंकि स्क्वायर में था। अब आर वन की वैल्यू तो आर दे रहा है, ठीक है, is equal to divided by में are to, और ये हो गया एल का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में एन स्क्वायर L square. L square से एल स्क्वायर कैंसिल, ये एन स्क्वायर इसके साथ जाएगा तो N square into R is equal to में are to, यानी कि नया रेजिस्टेंस किसके बराबर होगा, N square times of R, यानी कि N square times of R. इसलिए जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन करना हो, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना हो तो सबसे पहले आपको काम क्या करना है, मैं बार-बार यही बात बता रहा हूं कि आपको वही काम करना है कि वॉल्यूम को कांस्टेंट बनाइए, आपके पास ऑटोमेटिक रिलेशनशिप आ जाएगा। एरिया में चेंज किया होता, मान लिया जाए इसी क्वेश्चन में एरिया में चेंज किया होता तो हम क्या करते, एरिया से मल्टीप्लाई एरिया से डिवाइड करते, तो ऊपर बनता वॉल्यूम अब की बार, यहां वॉल्यूम और नीचे क्या हो जाता, ए का स्क्वायर हो जाता। यानी कि इसी क्वांटिटी को कुछ इस तरह से करते हम एल बाय ए। अब की बार कह रहा है कि लेंथ चेंज नहीं हो रही, एरिया चेंज हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ एरिया से मल्टीप्लाई और एरिया से डिवाइड। अब ये एरिया इंटू लेंथ फिर से क्या बनेगा, वॉल्यूम, जो कि कांस्टेंट बन जाएगा, और ये क्या बनेगा, ए का स्क्वायर, यानी कि resistance is inversely proportional to A square, इस तरह से, ठीक है। तो वहां पे एरिया के हिसाब से क्वेश्चन करना है, यहां लेंथ के हिसाब से क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। तो मैं बार-बार एक ही बात कह रहा हूं कि बेसिक कंसेप्ट जो आपको समझाया जा रहा है, और मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं साथ-साथ आपको बेसिक कंसेप्ट समझाऊं। बेसिक कंसेप्ट ही आपको जिताएगा, मैं आपको पहले ही बता रहा हूं। आप कितना भी रट्टा फॉर्मूले का मार लो, आप कितना भी कुछ कर लो, आपको बेसिक कंसेप्ट जब तक अंदर तक नहीं घुस के गए हो उसके, तो आपको नहीं पता चलेगा। इसलिए मैं बार-बार कहता हूं, मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको बेसिक समझाऊं। इसलिए क्वांटिटी जो मैटर की और क्वालिटी जो मैटर की है, दोनों भरपूर मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। तो इतनी बहुत सारी मेहनत लगती है इसको तैयार करने में, इसको ढूंढने में, तो एक लाइक आपका, एक शेयर, एक आपका सब्सक्राइब मुझे और एनर्जी देगा और मुझे आगे बढ़ने की जो है प्रेरणा होगी। A wire of resistance 4 ohm, एक आपके पास वायर है जिसका रेजिस्टेंस है 4 ओम, ठीक है, is stretched to twice its original length. अब देखिए एल से कितना कर दिया, 2 टाइम्स ऑफ एल कर दिया, ट्वाइस कर दिया। The resistance of stretched wire would be, अब कितना होगा, यानी कि नया रेजिस्टेंस आर डैश कितना होगा। अब मैंने पहले ही आपको बताया है कि जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना हो तो आपको क्या करना है, पहले इसको लेंथ से मल्टीप्लाई, लेंथ से डिवाइड। ये क्या बनेगा, rho L square divided by में वॉल्यूम। अभी अभी करवाया हुआ क्वेश्चन है, जस्ट जो है एक मिनट पहले ही ये क्वेश्चन आपको करवाया गया था, आपके सामने ये रहा। मैंने कहा था कि क्वेश्चन को कुछ इस तरह से आपको अटेम्प्ट करना होगा जो आपके पास है, जहां पे लेंथ को चेंज हुआ था, तो ये आपके सामने फार्मूला रहा, सेम बना रखा है। और इसी हिसाब से अब ये फार्मूला भी हम क्या करेंगे, सोल्व करेंगे, इस क्वेश्चन को भी सोल्व करेंगे बिल्कुल सेम पैटर्न पे और सेम तरीके से हम इसको सोल्व करेंगे, अलग-अलग तरीका बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अब क्या होगा देखिए, यहां से फिर से रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हो गया, एल के स्क्वायर के।
तो क्या होगा, सबसे पहला रेजिस्टेंस हो गया आर और दूसरा रेजिस्टेंस क्या हो गया आर डैश। देखिए पहला आर दूसरा R dash is equal to, पहली लेंथ कितनी है, पहली जो लेंथ है वो है एल और उसका स्क्वायर, दूसरी लेंथ देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एल स्क्वायर है, दूसरी लेंथ में कितना कर दिया गया टू एल, टू एल कर दिया गया मतलब फोर एल का स्क्वायर, क्योंकि टू एल स्क्वायर करोगे तो वो क्या होगा फोर टाइम्स हो जाएगा। तो अब ये एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल, नया रेजिस्टेंस आर डिवाइडेड बाय में R dash is equal to एक बटे चार, चार ऊपर जाएगा तो चार गुणा में R is equal to new resistance. ठीक है, अब पहले वाला रेजिस्टेंस कितना है भाई, पहले वाला रेजिस्टेंस तो चार ओम है, तो इस चार की चार से मल्टीप्लाई करोगे तो नया रेजिस्टेंस आ जाएगा सिक्सटीन ओम के बराबर। तो नए रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी भाई, सिक्सटीन ओम के बराबर। तो इस प्रकार से स्ट्रेटजी है, सिंपल सा क्वेश्चन है, मुश्किल क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं है। क्वेश्चंस की भरमार रहेगी आज, दो ढाई घंटे सांसों को थाम के और संयमता के साथ बैठे रहिए और कॉपी पेन आप साथ में रखिए। कॉपी पेन जब आप साथ में रखते हो तो साथ साथ कोशिश कीजिए कि मेरे से पहले अटेम्प्ट कर दो, और आपका आंसर आता है तो कोई बात नहीं, ऑफलाइन बेशक फिर भी आप नीचे मेंशन कीजिए कमेंट सेक्शन में, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आप एक्टिव हैं। A wire of a certain material is stretched slowly to ten percent. अब देखिए, अब किसी वायर की लेंथ है उसको स्ट्रेच कर दिया कितने परसेंट से, दस परसेंट से। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है ये। Its new resistance and specific resistance will be. अब आपको पता होना चाहिए कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को ही क्या कहते हैं, रो कहते हैं, रेजिस्टिविटी कहते हैं। रेजिस्टिविटी का दूसरा नाम ही क्या होता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है। रेजिस्टिविटी का ही दूसरा नाम क्या होता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, रो होता है। ठीक है, अब फिर से फार्मूला क्या है, आर इज इक्वल टू में रो एल बाय ए। अगर उसको स्ट्रीच किया गया है, अगर लेंथ को चेंज किया गया है तो एरिया चेंज हो सकता है, पर वॉल्यूम हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट, इसलिए एल से मल्टीप्लाई एल से डिवाइड। फिर से रेजिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा भाई, एल स्क्वायर के होगा। ठीक है, अब पहले उसका रेजिस्टेंस क्या था, आर, नया रेजिस्टेंस कितना हो गया, आर डैश। पहले लेंथ कितनी थी, एल स्क्वायर, अब उसको क्या कर दिया है, टेन परसेंट से इंक्रीज कर दिया गया है। टेन परसेंट से इंक्रीज करने का मतलब नई लेंथ क्या होगी, वन पॉइंट वन एल हो गई है। ठीक है, अब किसी बच्चे को ये ऐड नहीं करना आता तो आपको क्या करना है, दस परसेंट बढ़ा दी तो एल में प्लस कर दो कितना, दस परसेंट ऑफ लेंथ का, और परसेंटेज के नाम का कर दो बटे में सौ। दोबारा से सीखो, वो कह रहा बढ़ा दी तो एल में बढ़ा दो कितना, दस परसेंट। किसका दस परसेंट, पहले वाली लेंथ का, पहले वाली लेंथ कितनी एल, और परसेंटेज के नाम का बटे में सौ। अगर घटाने की कहता तो यहां माइनस आ जाता। अब ये क्या हो जाएगी, दस बटे सौ को पॉइंट वन एल लिख सकते हैं, दोनों को ऐड करोगे तो वन पॉइंट वन एल हो जाएगा। तो नीचे क्या करेंगे हम, वन पॉइंट वन एल का स्क्वायर। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करो, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एल स्क्वायर और ग्यारह का स्क्वायर करोगे तो वन पॉइंट टू वन, ये वन पॉइंट वन था, ग्यारह नहीं था, वन पॉइंट वन उसका स्क्वायर ये इंटू एल का स्क्वायर, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब नया रेजिस्टेंस कितने टाइम्स हो गया, ऊपर जाएगा, that is one two one into R is equal to में आर डैश।
ठीक है, तो ये तो हो जाएगा इतना, that is one two one, इसमें वन पॉइंट वन इसलिए ऑप्शन नहीं हो सकता। बोथ रिमेन सेम, ये भी गलत ऑप्शन है। वन पॉइंट टू टाइम्स है, ये भी गलत ऑप्शन है। तो ये ठीक ऑप्शन है केवल। क्यों? क्योंकि जो रजिस्टिविटी होती है ये मटेरियल की प्रॉपर्टी है, यहाँ पे मटेरियल थोड़ी ना चेंज किया, उसने उस मटेरियल को खींच के लंबा कर दिया, बस इतना ही तो किया, मटेरियल तो सेम है। तो आपको अब आगे से क्या याद रखना है, जिसके आगे ये लगा हो टी वाई, रूल नहीं है फिर भी मैं समझा रहा हूँ, रूल नहीं है, मैक्सिमम ऐसा ही होता है, जिसके लास्ट में ये लगा हो टी वाई, जैसे कि रजिस्टिविटी, कंडक्टिविटी, ये सारे के सारे मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। रजिस्टिविटी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी है, कंडक्टिविटी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी है। इसलिए जब भी आपको लास्ट में टी वाई वर्ड दिखे, रूल नहीं हार्ड एंड फास्ट, पर मैक्सिमम मैक्सिमम केस में ऐसा ही होता है कि जैसे रजिस्टिविटी, कंडक्टिविटी, ये सब, ठीक है, ये सारे के सारे क्या होते हैं, मटेरियल की प्रॉपर्टी। अब मटेरियल चेंज नहीं किया तो वो तो सेम रहेगा और ये वन पॉइंट टू one times हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the electric resistance of a certain wire of iron is R. कुछ सर्टेन वायर का रेजिस्टेंस कितना, R. If its length and radius are both doubled, जब उसकी लेंथ और रेडियस को दोनों को डबल कर दिया जाए then क्या होगा। अब देखिए रेजिस्टेंस का जो फार्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, रो एल बाय में ए, इसके बराबर होता है। अब ये लेंथ की बात कर रहा है, अब हम क्या करेंगे, electrical resistance of certain wire of iron is R, its length and radius both are double, length को भी डबल कर दिया और रेडियस को भी डबल कर दिया। अब आप सोचिए जो एरिया होता है वो किसके बराबर होता है भाई, पाई इंटू are का स्क्वायर के बराबर होता है। लेंथ को डबल कर दिया तो ये हो गया टू एल टाइम्स, रेडियस को भी डबल किया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो एरिया किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, आर स्क्वायर के, लेंथ एल से टू एल हो गई और एरिया क्या होगा पाई आर स्क्वायर के है, तो आर को डबल किया तो यहाँ पे क्या बनेगा पाई इंटू टू आर का स्क्वायर, तो ये कितना बन जाएगा, that is four pi R square, मतलब कितने टाइम्स हो जाएगा, चार टाइम्स। इसको कैंसिल करोगे तो दो, तो नया रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, आर बाई टू टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, अब कोई बच्चा ये समझ रहा हो कि आपने डायरेक्टली कैसे कर दिया, तो आप एक काम कीजिए, पहले आर वन इसको रखिए, नया फार्मूला किसके लिए लगाइए, are to के लिए। यहाँ पे क्या रख दीजिए, पाई आर स्क्वायर, तो आर वन की वैल्यू रो एल बाय में पाई आर वन स्क्वायर, ठीक है, फिर दूसरे में रो एल टू बाय में pi R two square, L two की वैल्यू टू एल और are to की वैल्यू टू आर रख के दोनों को डिवाइड कीजिए, आपके पास रिलेशनशिप बन के आ जाएगा R by two. Resistance will be double and specific resistance will be held. गलत, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस तो कभी चेंज ही नहीं होती, ये तो ऑप्शन वैसे ही गलत हो गया। ठीक है, resistance will be held and specific resistance will remain unchanged, बिल्कुल सही बात है। अभी अभी बताया था स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जिसका नाम रेजिस्टिविटी होती है वो किसकी प्रॉपर्टी है, मटेरियल की। अगर वो मटेरियल की प्रॉपर्टी है तो कभी चेंज नहीं होगी, जब तक मटेरियल चेंज नहीं तब तक वो प्रॉपर्टी भी चेंज नहीं, इसीलिए ऐसा हुआ है। तीसरा अगर ऑप्शन भी पढ़े, resistance will be held and specific resistance will double, इसने डबल कर दिया तो गलत स्टेटमेंट हो गई। Resistance and specific resistance will both remain unchanged, ये भी बिल्कुल गलत ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि दोनों सेम तो नहीं रहेंगी, चेंज होगा उनके अंदर।
ठीक है भाई, क्योंकि आर स्क्वायर है और उधर क्या है, खाली एल है, इस प्रकार से। क्वेश्चन नंबर छह, A 6 volt battery is connected to terminal of a 3 meter long wire. देखिए 6 वोल्ट की बैटरी है वो 3 मीटर लॉन्ग वायर से कनेक्टेड है। देखिए 3 मीटर लॉन्ग वायर से कनेक्टेड है और ये बैटरी कितने वोल्ट की है, 6 वोल्ट की बैटरी। ध्यान से समझना भाई, क्वेश्चन के कंसेप्ट आने शुरू हो गए हैं, कंसेप्चुअल क्वेश्चन में घुसना शुरू हो गया है। And uniform thickness and resistance of 100 ohm, यानी कि इस 3 मीटर का रेजिस्टेंस कितना दे रखा है, 100 ओहम दे रखा है। 3 मीटर, 3 मीटर का मतलब क्या हो गया, 300 सेंटीमीटर। तो 300 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस कितना दे रखा है, 100 ओहम। अगर 1 सेंटीमीटर का कोई रेजिस्टेंस पूछे तो कितना होगा, दैट इज 100 डिवाइडेड बाय में 300। जानते होंगे यूनिटरी मेथड है, 300 सेंटीमीटर का 100 ओम, तो एक का कितना होगा, 100 बटे 300 होगा। The difference of potential between the two point on the wire separated by distance of 50 centimetre. दो पॉइंट जो 50, ये टोटल कितना था, 300 मीटर, 300 सेंटीमीटर, 3 मीटर का मतलब 300 सेंटीमीटर, ठीक है, 300 सेंटीमीटर था। अब हमने ये पॉइंट मान लिए दो, दोनों एक दूसरे से कितने सेपरेट हैं, 50 सेंटीमीटर है, तो इनका पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा। अब एक बात सोचिए, अगर हम इस पूरे डायग्राम को कुछ इस तरह से चेंज कर दें तो क्या गलत होगा? ये हो गया 50 सेंटीमीटर का लेंथ और ये बचा हुआ लेंथ हो गया 250 सेंटीमीटर का। ये दो वायर हैं, इसका रेजिस्टेंस हो गया आर और इसका रेजिस्टेंस हो गया आर डैश, और इन दोनों को फिर से बैटरी से कनेक्ट कर दिया किससे, 6 वोल्ट की बैटरी से। आपको ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा है कि इसने इस वायर के दो रेजिस्टेंस बना दिए। एक तो पूरा वायर का पहले रेजिस्टेंस कितना था, 100 ओम के बराबर, अब उसके दो टुकड़े बना दिए, एक 50 सेंटीमीटर का, एक 250 सेंटीमीटर का, ऐसे बना दिया। अब हमें पता है 1 सेंटीमीटर का रेजिस्टेंस है इतना, तो 50 का कितना होगा, मल्टीप्लाई बाय 50, तो कैंसिल करेंगे, ये इससे कैंसिल, तो रेजिस्टेंस हो जाएगा जो आर आएगा वो कितना हो जाएगा, दैट इज पचास बटे तीन ओम। ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस किसका है भाई, ये इस वाले वायर का रेजिस्टेंस है, ये इस वाले वायर का रेजिस्टेंस है पचास बटे तीन ओम, ठीक है। टोटल 100 था, 100 में से बचा हुआ इसका होगा, उसका हमें पता भी नहीं करना क्योंकि उसका पोटेंशियल ही नहीं पूछ रहा। अब एक बात सोचिए, अब ये पूरा वायर है, इस पूरे वायर में से करंट कितना होगा, करंट होगा V by are, voltage कितनी है 6 और आर कितना है 100, तो दो तीन छह, दो से पचास, तो करंट कितना हो गया तीन बटे पचास एम्पियर। आपको पता है कि करंट हमेशा सीरीज में क्या रहता है, सेम रहता है, जितना करंट यहां पे उतना ही करंट यहां पे है। अब आपको इसके करंट का पता चल गया, जो आपको दिया हुआ है वो है तीन बटे पचास और आपको इसके रेजिस्टेंस का पता चल गया, वो है पचास बटे तीन ओम। तो इसकी वोल्टेज नहीं फाइंड आउट कर सकते क्या आप? V is equal to I into R, Ohm's law का फार्मूला लगा दीजिए। करंट आपके पास कितना है, पचास बटे तीन, और रेजिस्टेंस है आपके पास, सॉरी उल्टा हो गया भाई, रेजिस्टेंस पचास बटे तीन, करंट है तीन बटे पचास, ठीक है। इससे ये कैंसिल आउट हो गया, इसलिए हमारे पास कितना आ गया, एक वोल्ट आ गया, ठीक है। तो इसलिए हमारे पास क्या आ गया, एक वोल्ट आ गया, ठीक है भाई। इस तरह से हमने क्या स्ट्रेटजी अपनाई है, हमने ये अपनाया है कि सबसे पहले जो 50 सेंटीमीटर की लेंथ है उसका रेजिस्टेंस निकाल लिया। तो रेजिस्टेंस कुछ ऐसे प्रतीत होगा कि 50 सेंटीमीटर और 250 सेंटीमीटर दोनों सीरीज में है, और सीरीज के कारण इस 50 सेंटीमीटर के टुकड़े का रेजिस्टेंस हमें अगर पता चल गया तो हम इसका करंट निकाल लें, क्योंकि करंट सीरीज में सेम रहता है। तो हमने इसका करंट निकाल लिया, तो करंट पता चल गया, रेजिस्टेंस पता चल गया, वोल्टेज निकाल लो। कुछ लोग इसको ऐसे भी कर सकते हैं, कुछ लोग इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि अगर 300 सेंटीमीटर के पास 6 वोल्ट है तो एक के पास कितना होगा और 50 के पास कितना होगा, यूनिटरी मेथड से भी। हालाँकि मेथड को ओबे करने का सही तरीका यही है, वहाँ पे कोई मिस्टेक हो सकती है, यहाँ मिस्टेक नहीं होगी, इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, एक वोल्ट के बराबर होगा। Next, three copper wires of length and area of cross section. तीन कॉपर वायर का लेंथ और area of cross section R क्या है, एल और ए पहले का, ठीक है, दूसरे का है टू एल और ए बाय टू, और तीसरे का हमारे पास दे रखा है एल बाय टू और L by two A and two A. इस प्रकार ये तीन है भाई अलग अलग। Resistance is minimum. Minimum resistance के लिए सबसे पहले आपको रेजिस्टेंस का फार्मूला पता होना चाहिए, rho L by A. Minimum कब होगा, जब लेंथ इसकी क्या होनी चाहिए, मिनिमम, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और एरिया क्या होना चाहिए, मैक्सिमम। अब इन तीनों में से ऐसा पेयर ढूंढो जहाँ एरिया मैक्सिमम पर लेंथ कम है। डायरेक्ट देखते ही पता चल रहा है इस क्वांटिटी का। देखो यहाँ दोनों सेम है, यहाँ लेंथ भी ज्यादा है और एरिया कम है, यहाँ क्या एरिया ज्यादा है लेंथ कम है, तो एरिया तो ज्यादा होना चाहिए, लेंथ कम होना चाहिए, जब रेजिस्टेंस क्या होगी मिनिमम। तो wire of cross sectional area two A, जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया टू ए है, आपको एक ही दिखाई दे रहा है ये वाला, इसका रेजिस्टेंस सबसे मिनिमम हो जाएगा। सीधा सा मेथड था, कुछ नहीं करना इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए वायर 50 सेंटीमीटर लॉन्ग, एक वायर की लेंथ कितनी दे रखी है, 50 centimetre, 50 centimetre long and area of cross section है 1 M M square, 1 M M square in cross section carries a current, कितने करंट को कैरी कर रहा है, that is equal to 4 ampere.
ठीक है, when connected to 2 volt battery, जब किससे कनेक्ट है ये, 2 वोल्ट की बैटरी से, रजिस्टिविटी ऑफ वायर बतानी है। देखिए आपको एक वायर दिया गया है, ये वायर, इस वायर को किससे कनेक्ट कर दिया इन्होंने, 2 वोल्ट की बैटरी से, ठीक है, इससे कनेक्ट कर दिया गया, जिसका लेंथ दे रखा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दे रखा है। अब ये क्या पूछ रहा है, रजिस्टिविटी। तो रजिस्टिविटी का फार्मूला क्या होता है, आर इज इक्वल टू मैं रो एल डिवाइडेड बाय मैं ए, इस प्रकार से। अगर इस रेजिस्टेंस का एरिया से मल्टीप्लाई और लेंथ से डिवाइड कर दूं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, रो आ जाएगा, ये रो आ गया। अगर हमें एरिया तो पहले से ही मालूम है, ये रहा, लेंथ भी हमें पहले से ही मालूम है, ये रही। अगर हमें कहीं से रेजिस्टेंस पता चल जाए तो हम रजिस्टिविटी फाइंड आउट कर सकते हैं। वो कहां से पता चलेगी, इससे, ये दे रखा ओम्स लॉ से, that is V is equal to I into R. Voltage कितनी है, 2, डिवाइडेड बाय में करंट कितना है आपके पास 4, तो ये क्या आ जाएगा, रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, 1/2। तो इस आर की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 1/2 मल्टीप्लाई बाय एरिया कितना, एक एम एम स्क्वायर। अब मिलीमीटर को बदलोगे तो कितने मीटर में, ten raise power minus six, divided by length कितनी है, 50 सेंटीमीटर, उसको मीटर में बदलो तो ये हो जाएगा ऊपर 100, तो ये जाएगा 50, देखो 50 दूनी 100, 100 कैंसिल, तो उत्तर कितना होगा, ten raise power minus six के बराबर आ गया। ठीक है भाई, तो ten raise power minus six ohm metre, ten raise power minus six. ठीक है भाई, इस तरह से कंसेप्ट को बिल्कुल <clears throat> इजी तरीके से, बिल्कुल आसान तरीके से कर रहे हैं, कोई यहाँ पे मुश्किलात आपके सामने नहीं है। मेरी कोशिश ये रहती है कि जब भी आपको कोई न्यूमेरिकल कराया जाए उसको देखो, इनके तरीके दूसरे भी हैं जो आपको स्टैंडर्ड डायरेक्ट हम उसको डायरेक्ट रिलेट करके निकाल देंगे, पर मैं इस चीज को बिल्कुल बेसिक से उठा रहा हूं ताकि कोई भी बच्चा पेपर के अंदर अगर वो ट्रिक ना लगा पाए, क्योंकि प्रेशर के कारण ट्रिक भूल जाता है, तो उसके बाद वो अपने बेसिक पे आके उसको सोल्व कर सके। और इस बेसिक के बाद भी इसको सोल्व करने में मैक्सिमम 30 सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं लगना, क्योंकि मैं तो समझा रहा हूं इसलिए टाइम लग रहा, आप समझाओगे नहीं, वहां पे जल्दी जल्दी सोल्व करोगे और आधी बातें तो अपने माइंड में ही सोल्व कर ले, क्योंकि ये फार्मूला तो माइंड में सोल्व करना है, ये माइंड में सोल्व करना है, तो तुरंत उत्तर लिख के आंसर दे देगा आपको। <clears throat> Question number 9, the masses of the wire of copper is in the ratio of, देखो कॉपर के मास का बता रहा, कॉपर है बस, उनके मास का रेशियो M1, M2 और M3, तीनों के मास का रेशियो दे रहा है, that is 1 ratio 3 ratio 5, and their length are in the ratio of, और इनकी लेंथ का रेशियो है L1 ratio L2 ratio L3 ratio, ये होगा 5 रेशियो 3 रेशियो 1।
Five ratio three ratio one इसके बराबर हो जाएगा। देयर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंसेज, इनके इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस आर की, तो आर की वैल्यू क्या होती है, रो एल डिवाइडेड बाय में एरिया, ठीक है। अब कई बच्चे क्या कहते हैं कि जी लेंथ डायरेक्टली इस फार्मूले में है, मास का कोई लेना देना नहीं है, इसलिए जो लेंथ का रेशो वही रेजिस्टेंस का, तो कह देंगे कि जी पांच रेशो तीन रेशो एक जो आपको उत्तर में भी दे रखा है ये होगा, पर ये बिल्कुल गलत है। मैं आपको फिर से कह रहा हूं कि यहां से इसको आपको क्या करना पड़ेगा, लेंथ से मल्टीप्लाई और लेंथ से डिवाइड करना पड़ेगा। तो रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, that is equal to rho. ये रो डेंसिटी वाला रो नहीं है, ये तो रेजिस्टिविटी वाला रो है, तो ऊपर बनेगा एल का स्क्वायर, नीचे बनेगा वॉल्यूम, ठीक है। अब आपको पता होगा कि density is equal to mass by volume, तो वॉल्यूम निकालोगे तो किसके बराबर हो जाएगा, एम डिवाइडेड बाय में डी, इस तरह से। तो इस वॉल्यूम को चेंज किया, rho into L square divided by में इसको रखा एम और ऊपर डी। देखो रेजिस्टिविटी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी और मटेरियल को ना कॉपर चेंज नहीं हो रहा, डेंसिटी भी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, डेंसिटी टी वाई आ गया पीछे, रेजिस्टिविटी टी वाई आ गया पीछे, कंडक्टिविटी टी वाई पीछे आ गया, तो सारे के सारे मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किस पे डिपेंड करता है, एल स्क्वायर डिवाइडेड बाय में एम पे करता है। अब रेशियो निकाल लेंगे, सबसे पहले का क्या होगा, एल का स्क्वायर, एल स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, देखो एल का स्क्वायर, एल वन है पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस डिवाइडेड बाय में मास वन। अब दूसरा उठा लेते हैं, दूसरा हो जाएगा एल तीन, तीन का स्क्वायर कितना नौ, डिवाइडेड बाय में कौन तीन, मास तीन है। अब तीसरा उठा लेते हैं हम, तीसरा कौन उठाया, L three, L three one का स्क्वायर वन डिवाइडेड बाय में मास कितना हो गया पांच, इसको कैंसिल करोगे तो कितना हो जाएगा थ्री आ जाएगा, तो ये बन गया पच्चीस ratio three ratio one upon five. Simplify करेंगे तो इन पांच की इन दोनों से मल्टीप्लाई कर दो तो एक सौ पच्चीस रेशो इसकी करेंगे तो पंद्रह और यहां कितना बच जाएगा वन बच जाएगा, ठीक है। अब कहोगे ये, ये इससे हमें ये बनाना नहीं आता, तो नहीं बनाना आता तो सिंपल है, इस पूरी क्वांटिटी को पांच से मल्टीप्लाई करो, इसको भी पांच से करो, इसको भी पांच से करो, इसको भी पांच से करो, ये इससे कैंसिल आउट हो गया, ये हो गया पंद्रह, ये हो गया एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस रेशो पंद्रह रेशो पांच रेशो एक, ये उत्तर आ गया। इस तरह से बिल्कुल सलीके से आपको क्वेश्चन करना है, घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि इस, ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आएंगे जो बहुत मुश्किल होंगे। सिंपलेस्ट कंसेप्ट के साथ क्वेश्चन आएगा भाई। A charged particle having drift velocity, एक चार्ज पार्टिकल की ड्रिफ्ट वेलोसिटी दे रखी है, that is equal to seven point five into ten raise power minus four metre per second in electric field, और उसका इलेक्ट्रिक फील्ड कितना प्रोवाइड कर रखा है, that is E is equal to three into ten raise power minus ten volt.
पर मीटर, ठीक है। हैज मोबिलिटी, उसकी मोबिलिटी क्या होगी, मोबिलिटी की यूनिट पहले से ही दे रहा अगला। कई बार पेपर में मोबिलिटी की यूनिट ही पूछ ली जाती है। बहुत बार ऐसा आया कि जैसे आप सीबीएसई बोर्ड का एग्जाम देते हो, किसी स्टेट बोर्ड का एग्जाम देते हो, आईसीएसई बोर्ड का एग्जाम देते हो, तो वहाँ डायरेक्ट पूछ ली जाती है कि मोबिलिटी की यूनिट क्या है। और कई बार ये किसी कंपिटिटिव एग्जाम में पूछी गई है और इस टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन आता है और आपको पता होना चाहिए मोबिलिटी को डिनोट करते हैं म्यू से, और ये किसके बराबर होती है, drift velocity per unit electric field के बराबर, ठीक है। अब ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फार्मूला क्या है, that is 7.5 multiply by ten to raise power minus four और डिवाइडेड बाय में three into ten to raise power minus ten, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको क्या दिखाई देगा, इस 3 से कैंसिल करोगे तो 2.5 ये हो जाएगा। अब ये जाएगा ऊपर, ten to raise power minus ten क्या जाएगा, ऊपर जाएगा। जब ten to raise power minus ten ऊपर जाएगा तो प्लस का होगा, प्लस का होगा तो 2.5, ये माइनस का 4, ये प्लस का 10, तो कितना बचेगा ten to raise power six. Unit आपको प्रोवाइड कर रखी है, तो 2.5 गुणा ten to raise power six. Question number 11, question number 11, the mean free path of electrons in metal is, mean free path मतलब लैम्बडा की वैल्यू दे रहा है कितनी, 4 गुणा 10 की शक्ति माइनस आठ metre. The electric field which can give on an average 2 electron volt energy, कितनी एनर्जी दे रहा है, 2 electron volt energy to electron in metal will be in the unit of, electric field की वैल्यू पूछ रहा है भाई कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। अब एक बात सोचिए, आपको ये प्रोवाइड कर दी एनर्जी, ठीक है, एनर्जी की बात कर रहा है, ठीक है। अब एनर्जी जो होती है वो किसके बराबर भी होती है, that is charge गुणा में पोटेंशियल। अब कहोगे सर हमें ये फार्मूला जम नहीं रहा है, जम नहीं रहा तो देखो मैं जमाता हूं, that is V is equal to W divided by में क्यू, ये फार्मूला सबको जमता है। अगर मैं इस क्यू को ऊपर लेके जाऊंगा तो क्या हो जाएगा, V into Q is equal to W. अब ये क्यू कौन है, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है, तो ये हो जाएगा E into V is equal to W, ठीक है, वर्क डन जिसको एनर्जी कह सकते हो, ठीक है। अब आपको पता होगा कि electric field is equal to V divided by D होता है। अगर V की वैल्यू यहां रखोगे तो V into D ये होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड का रिलेशनशिप होता है पोटेंशियल के साथ। तो यहां पे क्या हो जाएगा, एनर्जी जो कि 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर है, that is equal to E into में E multiply by D. अब इस E से तो E क्या होगा, कैंसिल आउट हो गया। अब हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो वो क्या बनेगा, 2 बटे में D is equal to electric field. और ये डिस्टेंस ही तो ये लैम्बडा देखो यूनिट भी मीटर है, अगर कई बार आपको इस बात में पजल हो कि मीन लेंथ क्या बोल दी, यहाँ तो डिस्टेंस आ रहा है, तो आपको इसमें भी वरीड होने की जरूरत नहीं। आप तुरंत क्या कीजिए, आप तुरंत इसकी यूनिट देख लीजिए। यूनिट मीटर है, मीटर है तो ये डिस्टेंस ही है, और डिस्टेंस है तो इसको रख दो दो बटे चार into ten to raise power minus eight, यह हो जाएगा आपका इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, अब देखिए ऊपर इसको कैंसिल किया दो, तो पॉइंट पांच इंटू ऊपर जाएगा ten to raise power eight plus का, सिंप्लीफाई करोगे तो पांच गुणा दस की शक्ति सात, ये उत्तर आ जाएगा इस तरह से। तो ये क्वेश्चन कंसेप्ट मुश्किल नहीं है, बस आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है ये बातें तो आपके लिए कंसेप्ट मुश्किल बिल्कुल नहीं है। अभी भी आपके पास टाइम है, काफी टाइम है, आपका कोर्स चल रहा है, इसको कंप्लीट कीजिए, आपको बेनिफिट हंड्रेड परसेंट होगा। The velocity of a charge carriage of a current about one ampere in a metal under normal condition of order of. देखो जो भी चार्ज कैरियर होते हैं किसी कंडक्टर के अंदर, उनकी जो वेलोसिटी होती है वो फ्रैक्शन ऑफ एमएम सेकंड होती है, ज्यादा नहीं होती है। तो फ्रैक्शन ऑफ एमएम पर सेकंड के बराबर होती है वेलोसिटी, ज्यादा वेलोसिटी नहीं होती। ये याद रखने का फैक्ट था, आपको याद रखना पड़ेगा। Resistance of discharge tube is, किस तरह का डिवाइस है, नॉन ओमिक, जीरो ओमिक या बोथ एंड बी। कैसा डिवाइस होता है, नॉन ओमिक डिवाइस होता है भाई। जो पहले के डिस्चार्ज ट्यूब डिवाइस आते थे, ट्यूब का यूज होता था, तो वो सारे नॉन ओमिक डिवाइस में आते हैं। अगला question, from the graph between current and voltage is shown. आपको करंट और वोल्टेज के बीच आपको ग्राफ जो है दिया गया है, आपके सामने ग्राफ है। Identify the portion corresponding to negative resistance. आपको नेगेटिव के रेजिस्टेंस के कोरस्पॉन्डिंग क्या बताना है, ग्राफ कौन सा पोर्शन होगा इस सारे में से। अब देखिए V किसके बराबर होता है, I into are के बराबर, ठीक है, यही बात है। अब हमें नेगेटिव रेजिस्टेंस के बारे में बात करनी है कि नेगेटिव रेजिस्टेंस किसमें होगा इस पूरे पोर्शन में। अगर आप रेजिस्टेंस की बात करोगे तो वो किसके बराबर होगा, V divided by में I, यानी कि स्लोप निकालना पड़ेगा। VI graph का स्लोप, VI graph का स्लोप आपको क्या देगा, रेजिस्टेंस। और इन सभी में से आपको एक ऐसा स्लोप देखना है जो नेगेटिव हो। देखिए ये तो आपका स्लोप क्या हो गया, कांस्टेंट। CD का स्लोप आपका क्या होगा, नेगेटिव, और ये स्लोप अगर आप E के लिए देखोगे तो पॉजिटिव होगा, डी के लिए देखोगे तो। अगर आप ध्यान से अगर देखोगे तो ध्यान से आपको ये नजर आएगा कि जो C से लेकर के D तक का स्लोप है वो नेगेटिव है, और नेगेटिव स्लोप है तो रेजिस्टेंस भी नेगेटिव है, तो पोर्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, CD वाला पोर्शन हो जाएगा भाई, ये नेगेटिव रेजिस्टेंस का पोर्शन है। Next question, which of the following graph represent the variation of resistivity with temperature of copper. अब आपको ध्यान देना कि कॉपर एक कंडक्टर में आता है, कॉपर किसमें आता है? कंडक्टर में आता है, ठीक है। और कंडक्टर में आने के कारण इसका रेजिस्टेंस एंड इसकी रेजिस्टिविटी बढ़ती है किसके साथ? टेम्परेचर के साथ। खाली कंडक्टर ही ऐसे हैं जिनकी रेजिस्टिविटी और रेजिस्टेंस, आर का मतलब रेजिस्टेंस और रो का मतलब रेजिस्टिविटी, दोनों की दोनों बढ़ती हैं टेम्परेचर के बढ़ाने के साथ। और दूसरा इनका जो अल्फा होता है, कोफिशिएंट होता है, वो क्या होता है? पॉजिटिव, केवल और केवल किसके लिए? कंडक्टर के लिए। बाकी जो इंसुलेटर बच गया, सेमीकंडक्टर बच गया, एलोय बच गया, सभी के लिए अल्फा क्या होता है? नेगेटिव, केवल इसके लिए पॉजिटिव। तब इंक्रीजिंग का ग्राफ कौन सा? ये। आप कहोगे सर ये तो चलो हाइपरबोलिक है, ये डिक्रीजिंग का, ये भी तो इंक्रीजिंग का, स्ट्रेट लाइन नहीं होता, एक्सपोनेंशियली इसका क्या करता है, ग्राफ इंक्रीज करता है। आपको याद रखना है ये ग्राफ होता है, NEET 2020 में पूछा गया प्रश्न है, और इसके साथ साथ सीबीएसई बोर्ड में बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है ये, ये वाला क्वेश्चन। और आपको याद रखना है कि कॉपर इज ए कंडक्टर, तब आप इसको बना पाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the solid which have negative temperature coefficient. अभी अभी बताया अल्फा केवल और केवल पॉजिटिव किसके लिए होता है भाई? अल्फा केवल और केवल पॉजिटिव किसके लिए होता है? केवल और केवल कंडक्टर के लिए पॉजिटिव होता है, बाकी सभी के लिए क्या होता है? नेगेटिव होता है, ठीक है। कंडक्टर के लिए पॉजिटिव और बाकी सभी के लिए क्या होगा? नेगेटिव। मेटल्स, मेटल्स तो कंडक्टर में आते इसलिए ये नहीं हो सकता। इंसुलेटर ना, ओनली इंसुलेटर नहीं, सेमीकंडक्टर ओनली ना, ये भी गलत। इसमें ऑप्शन है इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर बोथ, तो दोनों का क्या होता है? नेगेटिव। मैंने अभी अभी बताया इंसुलेटर, सेमीकंडक्टर, एलोइज सभी का अल्फा नेगेटिव, पॉजिटिव किसका? केवल कंडक्टर का। स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की बात कर रहा है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को ही क्या कहते हैं? रो, जिसका क्या नाम होता है? रेजिस्टिविटी, जिसका नाम क्या होता है? रेजिस्टिविटी होता है, ठीक है, जिसको क्या कहते हैं? रेजिस्टिविटी। अब रेजिस्टिविटी की बात करेंगे तो इंक्रीज भी टेम्परेचर, किसकी बात कर रहा? कंडक्टर की। और मैंने आपको अभी भी बताया था आर और रो कंडक्टर का इंक्रीज होता है किसके साथ? टेम्परेचर के साथ इंक्रीज होता है, तो इंक्रीज इन टेम्परेचर, इनकी स्पेसिफिक रेजिस्टेंस जो है कंडक्टर की वो इंक्रीज करेगी टेम्परेचर के साथ। केवल कंडक्टर ऐसा है जिसका रेजिस्टेंस और जिसकी रेजिस्टिविटी टेम्परेचर के बढ़ाने से बढ़ती है, बाकी सबकी घटती है, तो यहां भी बढ़ेगा। Copper and silicon is cooled from 300 to 60 kelvin. देखिए 300 केल्विन टू 60 केल्विन। अब आपके साथ खेलने की कोशिश कर रहा है, मतलब टेम्परेचर को क्या कर रहा है? डिक्रीज, टेम्परेचर को डिक्रीज। अब टेम्परेचर को डिक्रीज कर रहा है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को क्या कहते हैं? रेजिस्टिविटी, बहुत बार आया। अब कॉपर तो एक कंडक्टर है, कॉपर कौन है? कंडक्टर है। कंडक्टर होने के साथ साथ अगर टेम्परेचर घटाओगे तो इसकी रेजिस्टिविटी घटेगी और बढ़ाओगे तो बढ़ेगी, तो मतलब कॉपर की तो डिक्रीज होगी।
सिलिकॉन क्या है? एक सेमीकंडक्टर है, पता होना चाहिए आपको, सिलिकॉन इज ए सेमीकंडक्टर। और मैंने आपको बताया है कि केवल और केवल हमारे पास कंडक्टर ऐसे हैं जिनकी रेजिस्टिविटी टेम्परेचर के बढ़ाने से बढ़ती है और घटाने से घटती है, ठीक है। बाकी सभी केस में सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर, एलोइज, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेजिस्टिविटी घटेगी और घटाओगे तो बढ़ेगी। तो सिलिकॉन क्या है? सेमीकंडक्टर है, यहां टेम्परेचर घट रहा है तो इसकी रेजिस्टिविटी बढ़ेगी और इसकी क्या होगी? घटेगी। तो पहले decrease in copper but increase in silicon, बिल्कुल करेक्ट आंसर है पहला ही कि डिक्रीज करेगी कॉपर के केस में क्योंकि टेम्परेचर घट रहा है और वो है कंडक्टर। ये ऐसा अगर बार-बार आपको पजल हो रहा हो तो आपको ये रिलेशन याद होना चाहिए, that is R T minus R naught divided by में R naught delta T is equal to alpha. ये रिलेशन करवाया गया था। ये रिलेशन में अल्फा पॉजिटिव होता है, अभी अभी क्वेश्चन आया था किसके लिए? कंडक्टर के लिए, बाकी सभी के लिए क्या? नेगेटिव। अब अल्फा पॉजिटिव कब होगा? तब होगा जब फाइनल टेम्परेचर ग्रेटर देन होगा इनिशियल से। R zero is initial temperature, R T is final. जब ये फाइनल टेम्परेचर इनिशियल से ज्यादा होगा तभी तो हमारे पास क्या हो जाएगा, उसका अल्फा पॉजिटिव आएगा। मतलब क्या, ये है जीरो डिग्री सेल्सियस पे रेजिस्टेंस और ये है जीरो से जब टेम्परेचर को बढ़ा के टी कर दिया, तो मतलब जैसे जैसे जीरो से बढ़ के टेम्परेचर टी पे जा रहा है तो उसका रेजिस्टेंस भी बढ़ रहा है, तभी अल्फा पॉजिटिव आएगा। तो ये शो करती है प्रॉपर्टी कि कंडक्टर का रेजिस्टेंस टेम्परेचर के बढ़ाने से बढ़ता है। पर यहीं पे सेमीकंडक्टर होता, इंसुलेटर होता तो अल्फा आता नेगेटिव, और अल्फा नेगेटिव का मतलब कब होता, जब ये ज्यादा होता ये कम होता, उल्टा केस होता। इसलिए आपको ये बार-बार कह रहा हूं कि कंडक्टर का टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी बढ़ती है। सेम रिलेशनशिप रेजिस्टिविटी का भी होता है, rho T minus rho naught divided by my rho naught delta T is equal to alpha, same होता है दोनों के लिए। Which of the following act as a circuit protection device? Circuit की प्रोटेक्शन डिवाइस में कौन काम करता है? फ्यूज वायर करता है, घर में पता है सभी को। पूरे सर्किट पैरेलल में होता है, बस फ्यूज वायर जो आपके घर में एमसी होती है वही किसमें होते हैं? सीरीज में। ये भी याद रखना साथ साथ। फ्यूज वायर प्रोटेक्शन का काम करता है आपके पूरे हाउसिंग सर्किट को। सारे के सारे सर्किट जो घर में होते हैं पैरेलल कनेक्शन में होते हैं, बट ये सीरीज में होता है। इसकी खास बात क्या है, इसका जो, इसका जो आपका मेल्टिंग पॉइंट है, मेल्टिंग पॉइंट है वो क्या होना चाहिए? लो मेल्टिंग पॉइंट, और रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए? हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए, हाई रेजिस्टेंस। अगर किसी को याद नहीं रहता तो याद कीजिए, कैसे याद रखोगे? क्योंकि हमारे घर में अगर ज्यादा लाइट आई तो इस फ्यूज को चाहिए कि ये फ्यूज उड़ जाए, कहते हैं ना फ्यूज उड़ गया मतलब ये ब्रेक हो जाए, ब्रेक हो गया तो सप्लाई बंद हो जाएगी, हमारी जितनी भी एप्लीकेशन चल रही है वो सारी सेफ हो जाएंगी। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, लो मेल्टिंग पॉइंट, मतलब ये कम मेल्टिंग पॉइंट पे ही गल जाए, ऐसा होगा तो थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ेगा और तुरंत हमारा क्या हो जाएगा, काम बन जाएगा। हाई रेजिस्टेंस होना चाहिए क्योंकि पावर का लॉस फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, आई स्क्वायर इंटू आर। अब जितनी ज्यादा रेजिस्टेंस उतनी ही पावर का लॉस, और जो पावर का लॉस होता है वही किसकी फॉर्म में जाता है, हीट की फॉर्म में, मतलब गर्म करेगा और गर्म करते ही ब्रेक हो जाएगा क्योंकि लो मेल्टिंग पॉइंट पे ही तो गर्म हो गया। इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, high resistance, low melting point और सीरीज कनेक्शन होता है केवल फ्यूज का। वैसे घर के सर्किट पैरेलल में होते हैं। Question number 20, the charge flowing through a resistance R varies with, देखिए ऐसे वेरी करता है, Q is equal to में A T minus B T का स्क्वायर, इस तरह से, where A and B are positive constant, total heat produce in R। अब देखिए हीट जो प्रोड्यूस हो रही है टोटल वो हमें निकालनी है, तो हीट प्रोड्यूस होगी वो फार्मूला होता है क्या, I square into R into T, ये फार्मूला होता है। पर सबसे पहले हम physics के अंदर जब आपको ऐसा वेरिएशन दे रखा है तो कंप्लीट हीट तो नहीं निकाल सकते। क्यों? क्योंकि कह रहा है कि जो चार्ज है वो टाइम के साथ वेरी कर रहा है। अगर चार्ज टाइम के साथ वेरी कर रहा है तो हीट भी वेरी करेगी, और हीट वेरी करेगी, क्यों वेरी करेगा? क्योंकि चार्ज से करंट बनता है और करंट जो है हीट को वेरी करवाएगा। हीट को वेरी करवाएगा तो स्मॉल हीट निकाल लें, उसके लिए आपके पास फार्मूला होगा I square R into D T, small time में। तो स्मॉल टाइम में क्या निकाल लें, स्मॉल हीट निकाल लें। तो इसके लिए सबसे पहले हम आई को निकालते हैं। आई को निकाला, इस चार्ज को टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, तो that comes out to be A, A T का डिफरेंशिएशन कितना, 1 माइनस बी कांस्टेंट है और टू टी का डिफरेंशिएशन टू टी हो जाएगा, टी स्क्वायर का कितना, टू टी। अब यहां से करंट क्या हो गया, करंट हो गया हमारे पास A minus two B T, ये हो गया, ठीक है। अब कब तक करंट निकाल, कब तक हमें इस, इस हीट को निकाले, जब इस करंट की वैल्यू क्या हो जाए, जीरो। जब इस करंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो ए किसके बराबर हो जाएगा, टू बी टी के बराबर, और यहां से टाइम निकालेंगे तो वो आ जाएगा ए डिवाइडेड बाय में टू बी। मतलब हम इस सर्किट में कहां से कहां तक वेरी करेंगे, जीरो से लेकर टी तक, ठीक है। तभी तो ये बोला टोटल हीट प्रोड्यूस कब तक, टी टाइम में, कितने टाइम में, टी टाइम में। कैसे निकाला, इस करंट को जीरो कर दिया, जब तक करंट जीरो हुआ। क्यों हो रहा है ऐसा, ये बात समझिए। पहले चार्ज जो है ऐसे वेरी कर रहा, कांस्टेंट चार्ज नहीं है, वेरिएबल चार्ज है। जब हमने इससे करंट निकाला तो वो भी वेरिएबल आया। अब कब तक इसमें हीट फ्लो होगी, जब तक करंट रहेगा। जैसे ही करंट गया तब तक हीट ना होगी नहीं, तो करंट को कर दिया जीरो। कितने टाइम में जीरो हो गया, T is equal to A by two, two B time के अंदर। तो जीरो से स्टार्ट करके A by two B time तक हम अगर हम लगा ले हीट, तो वही हीट सर्किट की होगी कंप्लीट। यही तो हमें करना है। तो इसलिए हमने इस यहां पे क्या किया, करंट को जीरो पुट कर दिया। अब देखिए आगे डी एच, इसके लिए यहाँ आई स्क्वायर की वैल्यू, आई स्क्वायर की value A minus two B T, A minus two B T, और इसका क्या है स्क्वायर, आर साथ में और डी टी साथ में। अब देखिए ए स्क्वायर प्लस में टू का square four B square T square minus two A B, तो दो ये दो वो चार ए बी टी, साथ में कौन रहेगा आर इंटू डी टी। ठीक है भाई, अब देखिए फर्दर इसको सिंप्लीफाई करेंगे। अब D H is equal to A square के साथ भी कौन रहेगा डी टी, क्योंकि अंदर आएगा ना, साथ में रेजिस्टेंस भी है भाई। इस दूसरे के साथ भी कौन रहेगा four B square into R T square into D T. तीसरे के साथ भी, इसके साथ भी four A B R T into D T. सभी का इंटीग्रेशन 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 हो गया, सभी का इंटीग्रेशन। सभी का इंटीग्रेशन सोल्व कीजिए, कहां से कहां तक, जीरो से लेके टी तक, जीरो से लेके एच तक। टाइम कितना है ये रहा। अब आपको जस्ट क्या करना है, पूरे का इंटीग्रेशन सोल्व करना है। सभी को आता होगा, मैं सोल्व करके दिखा देता हूं। देखिए आर इंटू ए स्क्वायर, अब डी टी का इंटीग्रेशन टी कहां से कहां तक रखना है, जीरो से लेके ए बाय टू बी तक। देख लीजिए ए बाय टू बी तक, plus four common B square common R common, यहां कौन है टी स्क्वायर, इसका इंटीग्रेशन टी की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री, और फिर से इसको जीरो से लेके ए बाय टू बी तक, माइनस में सिमिलरली इसका भी कर दीजिए, और इसका करके सभी की वैल्यू पुट कीजिए, और पुट करके आपके पास क्या आ जाएगी, टोटल हीट है। इन चार ऑप्शन आपके सामने दे रखे, इनमें से आ जाएगी। अगर मैं अब इसको आगे सोल्व करता हूं तो आपके लिए मुश्किलात ये होगी कि लेक्चर लंबा होता चलेगा, इसलिए आप सोल्व कर लीजिए। मैंने आपको तरीका समझा दिया है। सबसे पहले हमने क्या देखा कि जो क्यू है वो टाइम के साथ वेरी कर रहा है इस प्रकार से, तो हम जब तक इसमें हीट रहेगी, जब तक करंट रहेगा, जैसे ही करंट जीरो हो जाता है तो हीट भी जीरो हो जाती है। तो हमने करंट को जीरो कर दिया तो हमें पता चला T is equal to A by two B time में इसके अंदर करंट जीरो बन जाएगा। ठीक है, इस तरह से। Question number 21, two cities are 150 kilometre apart. दो सिटीज हैं, पहली सिटी दूसरी सिटी, दोनों के बीच की दूरी है 150 किलोमीटर। ठीक है, electric power is sent from one city to another city through copper wires. Wire कौन से लिए, कॉपर के, एक सिटी से दूसरी city. The fall of potential per kilometre is 8 volt. जो पोटेंशियल है उसका जो फॉल है वो क्या है, वी बाय एल, वो कितना है 8 वोल्ट पर किलोमीटर, इस तरह से दे रहा है। And average resistance per kilometre is 0.54 ohm. तो एवरेज रेजिस्टेंस कितना है, 0.5 ओम एक किलोमीटर का है। तो टोटल किलोमीटर कितने हैं, 150। ऐसा ही तो बोल रहा है। स्टेटमेंट को समझिए, क्या कह रहा है कि एक किलोमीटर का रेजिस्टेंस है 0.5 ओम, तो 150 किलोमीटर का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, that is 0.5 याद हो जाएगा, मतलब 75 ओम हो जाएगा।
ठीक है। The power loss, power loss का फार्मूला बताना है। पावर लॉस का फार्मूला एक होता है वी स्क्वायर बाय में आर, चूंकि क्योंकि वोल्टेज दे रखी है। जनरली जो पावर लॉस का फार्मूला आप लगाओगे कौन सा, आई स्क्वायर इंटू आर, अगर आपको वहां करंट प्रोवाइड कर रखा है। अगर आपको करंट प्रोवाइड नहीं कर रखा, कहीं सीरीज या पैरेलल नहीं बोल रहा है, तब आप ये देखो करंट दे रहा तो करंट से, वी दे रहा तो वी से। मैं क्या कह रहा हूं, पावर लॉस का फार्मूला आपको सिचुएशन देख के लगाना है। अगर सीरीज सर्किट है तो ये, पैरेलल सर्किट है तो ये, कोई सर्किट नहीं बोल रखा तब वोल्टेज दे रखी है तो ये लगा दो, करंट दे रखा है तो ये लगा दो, ठीक है। अब ये क्या दे रहा है, एक किलोमीटर की वोल्टेज दे रहा है आठ, तो टोटल वोल्टेज कितनी हो जाएगी, आठ गुणा में एक सौ पचास, इतनी हो जाएगी। अब इतनी हो जाएगी तो देखिए we square निकालिए, that is एक सौ पचास गुणा में आठ, दूसरा इसका स्क्वायर करना है एक सौ पचास गुणा में आठ, डिवाइडेड बाय रेजिस्टेंस कितना है सेवेंटी फाइव ओम के बराबर। तो इसको सोल्व करेंगे, इस पूरे को सोल्व करना पड़ेगा हमें। तो देखिए क्या आएगा, यह आ जाएगा पंद्रह पिचहत्तर और यह हो जाएगा तीस, फिर से पांच तीन पंद्रह और यह आ जाएगा तीस, इसको कैंसिल आउट करोगे तो ये हो जाएगा दस, ठीक है। ये हो जाएगा तीस दाए तीन सौ गुणा में आठ गुणा में आठ, अठू अठू चौसठ गुणा में तीन सौ, ठीक है। तो एक दो तीन चौके बारह, दो एक तीन छह अठारह और एक उन्नीस। अगर इसको चेंज करोगे तो कितना हो जाएगा, उन्नीस पॉइंट दो जीरो जीरो किलो वाट ये हो जाएगा, ठीक है, उन्नीस पॉइंट दो किलो वाट इस तरह से हो जाएगा। देखिए एक voltage across bulb rated दो सौ बीस वोल्ट एंड सौ वोल्ट, यानी कि आपके पास एक बल्ब है और उस बल्ब की वोल्टेज है दो सौ बीस और उसकी पावर है सौ watt. Drop by two point five rated value से उसकी वोल्टेज का ड्रॉप हो गया। वोल्टेज का ड्रॉप मतलब डेल्टा वी बाई we की वैल्यू कितनी दे दी, दो पॉइंट पांच परसेंट, ये ड्रॉप दे दिया, वोल्टेज का ड्रॉप आपको प्रोवाइड कर दिया। The percentage rated value for which power, power में कितना ड्रॉप आएगा, तो आपको फार्मूला पता होना चाहिए कि पावर का फार्मूला होता है वी स्क्वायर बाय में आर, और ये चेंज है दस परसेंट से कम, और जब तक चेंज दस परसेंट से कम है तो आप एरर का फार्मूला लगा सकते हो जो आपको सिखाया गया था पहले लेक्चर में, आपको पूरे प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, उसको जाके देख लीजिए। तो एरर लगाओगे तो delta P by P is equal to two times of delta V by V. चूंकि यहां रेजिस्टेंस कांस्टेंट है, क्योंकि रेजिस्टेंस का कोई जिक्र नहीं है इसलिए कांस्टेंट है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। डेल्टा वी बाई we की वैल्यू दो पॉइंट पांच परसेंट है, तो दो गुणा में दो पॉइंट पांच, तो कितना आएगा, पांच आएगा, ठीक है भाई। तो उत्तर कितना होगा भाई, पांच परसेंट हो जाएगा।
And electrical kettles takes 4 ampere current at 220 volt. क्या कह रहा है कि 4 एम्पियर करंट है और वोल्टेज है 220 volt. How much time will it take to boil 1 kilogram of water? कितना टाइम ये लेगी कितने वाटर को बॉयल करने के लिए? 1 किलोग्राम ऑफ वाटर को। 1 किलोग्राम को आप 1000 ग्राम भी कह सकते हो। फ्रॉम टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस, मतलब कहां से कहां पहुंचाना टेम्परेचर को? 20 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक हमें इसको पहुंचाना है, ऐसा कह रहा है। The temperature of boiling water is 100 and कितना टाइम उसको मिलेगा ये बात कह रहा है। मतलब क्या कहने का मतलब है कि जब ये 20 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस जाएगी तो इसकी जो हीट की रिक्वायरमेंट होगी वो फार्मूला होगा M S delta T. Eleventh class की सातवीं यूनिट जिसका लेक्चर हम अपलोड कर चुके हैं वो भी इस सीरीज में आपको मिलेगा। वहां पे आपको बताया गया था जब स्टेट चेंज होती है तो क्या is equal to M L का फार्मूला लगता है, और जब सेम स्टेट रहती है तो हीट का फार्मूला होता है एम एस डेल्टा टी। ऐसे स्पेसिफिक हीट और वाटर है तो वाटर के लिए, ठीक है, इस प्रकार। अब ये क्या कह रहा है कि कितने टाइम में जाएगा और उसी टाइम पे इसके पास क्या दे रखी है, पावर। देखिए पावर कहोगे सर कहां से दे रखी है, ये दे रखी है, देखो power is equal to V into I, ये पावर का फार्मूला होता है इंस्टंटेनियस पावर का। तो यहां से पावर निकाली कितनी आ गई, 4 एम्पियर करंट और 220 वोल्ट आपके पास है, तो हो जाएगा 0 और 22 चौक 88, इतनी वाट पावर दे रखी है। यानी कि जब 880 वाट पावर इस पूरे सिस्टम को दिया गया तो कितने टाइम में इसका टेम्परेचर 20 से 100 जाएगा, यही तो हुआ। तो इसका मतलब जब 880 वाट पावर कौन दे रहा है, वो इलेक्ट्रिकल हीटर किसको दे रहा है, उस वाटर को दे रहा है। वाटर को दे रहा है तो उसका टेम्परेचर क्यू बाई टी, क्योंकि पावर बनानी है, यह है एनर्जी, और एनर्जी बटे में टाइम क्या होता है, पावर, इसलिए हमें क्यू बाई टी करना पड़ेगा। यहाँ पे क्यू बाई टी करना पड़ेगा तो इसको कहेंगे M S delta T divided by में टी, ये टेम्परेचर वाला टी है भाई यहाँ पे। तो इस टी को निकालना है, मास कितना हो गया 1000 ग्राम, क्योंकि हम इसको उस दूसरे सिस्टम में लेंगे, 1000 ग्राम हो गया। मल्टीप्लाई बाय में एस कितना हो गया 1, चेंज इन टेम्परेचर 20 से 100 पहुंचाना है तो 80 का, और डिवाइडेड बाय कौन होगा 880। अब जब आप इसको सोल्व करोगे तो टाइम का फार्मूला आपके पास एग्जैक्ट नहीं आएगा। कहोगे सर क्यों नहीं आएगा? वो इसलिए नहीं आएगा बच्चा पार्टी, क्योंकि यहाँ पे जो ये उत्तर आता है जब हम इसको ग्राम में लेते हैं या एस को जब हम लेते हैं 1 के बराबर, चेंज इन टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में चेंज करवाया है तो ये सारा कैलोरी में आएगा और कैलोरी को जूल में बनाना पड़ेगा। इसलिए जूल में बनाने के लिए हम यहां से धीरे से एक मल्टीप्लाई कर देते हैं 4.2 से। क्यों करते हैं? क्योंकि एक कैलोरी किसके बराबर होती है, 4.2 जूल के बराबर होती है। तो इसके साथ एक एडिशनल फैक्टर और लगेगा, दैट इज 4.2।
इस प्रकार। अब आप टाइम निकाल लीजिए, आपको टाइम मिल जाएगा कंप्लीट, जस्ट सॉल्यूशन करना और आपको उत्तर पाना है। उत्तर का कंसेप्ट क्या है मैंने वो समझा दिया। कंसेप्ट ये है कि आपको एक बोतल के अंदर 20 डिग्री सेल्सियस के ऊपर पानी रख दिया जिसका मास 1 किलोग्राम है, और आपको एक हीटर दे दिया गया जिसकी पावर 880 वाट है। तो कहता है कितने टाइम में वो टेम्परेचर शो हो जाएगा। तो बस सीधी सी बात है, आप क्यू निकाल लीजिए और उसको जूल में कन्वर्ट कीजिए, बटे में टाइम और पावर आपके पास है ही, सोल्व कर लीजिए। Question number 25, a 5 ampere fuse wire can withstand maximum power of 1 watt. यानी कि 5 एम्पियर का फ्यूज वायर कितनी पावर को विदस्टैंड कर सकता है, 1 वाट पावर को। In the circuit the resistance of fuse wire. अब सीधी सी बात है, पावर आपको बता दी तो लगा दो आई स्क्वायर इंटू आर, 1 वाट है और आई स्क्वायर नीचे आएगा तो 5 का स्क्वायर दैट इज एक बटे पच्चीस इज इक्वल टू में आर। सोल्व करोगे तो ये आना चाहिए शायद, आई थिंक। इसको सोल्व कर लीजिए, उत्तर आ जाएगा आपके पास, कुछ करने की जरूरत नहीं है। कुछ बातें तो बिल्कुल इजी सी पूछ रखी हैं क्वेश्चंस, और ये ऐसे नहीं कि इजी क्वेश्चंस आए नहीं हुए, ये सारे आए हुए हैं। पिछले 35 साल के क्वेश्चंस मैंने उठाए हैं, सारे क्वेश्चन वो हैं जो NEET में आए हुए हैं। इन इंडिया electricity, मतलब पहले जो AIPMT था, बाद में NEET हो गया, सभी के मिला के हैं ये। Supplied for domestic use at 220 volt. आपको पता है कि अगर आप इंडिया की बात करते हो तो इंडिया के अंदर सप्लाई जो है वो 220 वोल्ट पे आती है, सभी को पता है घरों में। It is supplied at 110 volt in USA, पर अगर आप इसी की बात यूएसए में करते हैं तो यूएसए में ये हो जाती है 110 वोल्ट पे। ये बात भी सबको मालूम होनी चाहिए कि यूएसए में 110 वोल्ट पे हो जाती है। If the resistance of 60 watt bulb for use in India is R, 60 watt bulb का यूज किया उसका रेजिस्टेंस आर है। The resistance of 60 watt bulb use in USA, अगर इसी 60 वाट बल्ब का यूज करोगे तो यहां रेजिस्टेंस कितना होगा, ये कहना चाह रहा है। अब आप देखिए पावर की बात कर रहे हैं तो पावर का फार्मूला क्या हो गया, वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय में आर, ठीक है। अब 60 वाट का बल्ब है, 220 वोल्ट घर में आ रही है, 60 वाट का बल्ब है, 220 वोल्ट घर में आ रही है, और डिवाइडेड बाय में, सॉरी 220 का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय में आर रेजिस्टेंस। दूसरे केस में यूएसए का, ये तो इंडिया का ले लिया, यूएसए का देखिए वही 60 वाट का बल्ब, पर अब की बार 110 वाट आ रही है, इसका स्क्वायर, और इसका रेजिस्टेंस बताना है जिसको आर डैश बोल दिया। एक इक्वेशन ये, एक ये, ये इस तरह भी 60 वाट, इस तरह भी 60 वाट, एक साइड इक्वल है तो दूसरी साइड को इक्वेट कर दीजिए। यहां है 220 गुणा में 220 बटे में क्या हो जाएगा आर, इधर हो जाएगा 110 गुणा में 110 बटे में हो जाएगा आर डैश। इससे कैंसिल करोगे 2, इससे कैंसिल करोगे 2, तो नया आर डैश किसका बराबर हो जाएगा आर बाई फोर, इतना रेजिस्टेंस घट जाएगा आर बाई फोर के बराबर। सिंपल सा इक्वेशन को इक्वेट करना, बस कुछ नहीं करना। इक्वेशन एक बार पावर की लगाई वी स्क्वायर बाई आर, तो एक बार आप इंडिया के लिए लगा दो, एक बार यूएसए के लिए, इसका रेजिस्टेंस निकाल दो, उसका दे रखा है।
Fuse wire is a wire. Fuse wire कैसा वायर है? Fuse wire is a wire जिसका रेजिस्टेंस हाई और मेल्टिंग पॉइंट लो। अभी अभी आपको बताया गया था, पूरी बात बताई गई थी, जिसका हाई रेजिस्टेंस और मेल्टिंग पॉइंट लो हो, ये आपको समझाया भी गया था कैसे आता है। 27, two bulbs are of 40 watt and 200 volt, 100 watt and 220। पहला बल्ब ये रहा जिसकी पावर है 40 वाट और 200 वोल्ट का, दूसरा ये रहा 100 वाट और 200 volt. Then correct relationship for their resistance. अब सीधी सी बात है, पावर का जो फार्मूला है वो किसके बराबर हो गया, वी स्क्वायर बाय में आर। अब जिसकी पावर ज्यादा उसका रेजिस्टेंस कम, ऐसा ही तो होगा क्योंकि इन्वर्सली का रेशियो है। इन्वर्सली का रेशियो तो मतलब जिसकी पावर ज्यादा उसका रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब देखिए दोनों में से पावर किसकी है, 100 वाट की ज्यादा है, तो जिसकी पावर ज्यादा है उसकी रेजिस्टेंस क्या हो गया, कम हो गया। किससे कम हो गया, दूसरे से। मतलब 40 वाट वाले का रेजिस्टेंस ज्यादा और 100 वाट वाले का कम, तो आर 40 वाले का ज्यादा और 100 वाट वाले का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। 28, a 5 degree, degree rise in temperature is observed in conductor by passing a current. When current is double, the rise in temperature will be. देखिए आपको कितने का चेंज मिल रहा है, 5 डिग्री सेल्सियस का। क्वेश्चन को समझिए क्या कर रहा है, एक सर्किट में से आई अमाउंट में करंट को पास कर दिया गया तो टेम्परेचर का चेंज है 5 डिग्री। अगर उसी सर्किट में से करंट को डबल कर दिया जाए, मतलब आई से टू आई कर दिया जाए, तो कितने का चेंज होगा? तो जो एच की वैल्यू होती है वो किसके बराबर होती है, that is I square R into T के बराबर। ठीक है, ये हीट है और इसी हीट का फार्मूला होता है एम एस डेल्टा टी, जो किसको बताता है, टेम्परेचर के चेंज को। डेल्टा टी यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर का चेंज। दोनों हीट के फार्मूले हैं। एक तो हमारा जो लोकल फार्मूला होता है जिसमें हम बात करते हैं फ्लूइड के अंदर, उसके लिए है, और दूसरा हमारा करंट वाले चैप्टर के लिए है जिसके अंदर हम किसी वायर के अंदर से हम करंट को पास करते हैं। पर दोनों हीट हैं, तो मतलब M S delta T is equal to किसके बराबर हो गया, I square R into T. अब आपको यहां से क्या दिखाई दे रहा है, जो चेंज इन टेम्परेचर है, इसको मैं बड़े से लिख रहा हूं, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, आई स्क्वायर के है। पहले केस में 5 डिग्री सेल्सियस का चेंज आया, दूसरे का निकालना है, दूसरे का क्या करना है, निकालना है। पहले का करंट क्या है, आई स्क्वायर, और दूसरे का करंट हो गया टू आई का स्क्वायर, क्योंकि उसने क्या कर दिया, उसको डबल कर दिया। डबल किया तो यहां क्या होगा, आई स्क्वायर डिवाइडेड बाय में फोर आई स्क्वायर। इससे कैंसिल, 4 ऊपर जाएगा तो कितने का चेंज हो जाएगा, 20 डिग्री सेल्सियस का। तो उत्तर क्या होगा? 20 का। अब आपको ये कनेक्शन बनाने सीखने पड़ेंगे भाई। अब आपको जब भी क्वेश्चन करना है तो आपके माइंड में एक बात फिट हो जानी चाहिए कि आपका जो आई स्क्वायर आर टी है, इस फार्मूले को हीट से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। और हीट से जैसे मैंने यहाँ पे आपको कनेक्ट बार-बार करके दिखाया है, ये इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है, ये ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है, physics इसलिए मुश्किल है। तब तक आपको सारे कंसेप्ट आपके माइंड में नहीं है तब तक आप इस क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाओगे। बस इन्हें क्या किया है कि जो हीट प्रोड्यूस हो रही है उसी के कारण तो टेम्परेचर चेंज हुआ है, तो वो एम एस डेल्टा टी के बराबर होती है। अब प्रोपोर्शनलिटी का पता चल गया तो क्वेश्चन सोल्व करने में कुछ रहा ही नहीं। आपको ये पता तो इससे आगे क्या, कुछ भी नहीं है इसमें। Question number 29, a 100 watt and दो सौ वी, दो सौ volt bulb connected to 160 volt supply, the power consumption would be, power का कंजप्शन क्या होगा? ये भाई एक ओम, ये रेजिस्टेंस मिलेगा आपको एक ओम। ये क्वेश्चन में ही मिस्टेक है भाई, इसमें बहुत सारी चीजों को पता नहीं ये क्या लिखा हुआ है, टाइपिंग करते हुए इसमें मिस्टेक हो गई है, तो इसको नहीं करते क्योंकि क्वेश्चन का आंसर फिर गलत हो जाएगा, तो वो ठीक नहीं है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। वन किलोवाट हावर किसके बराबर होता है भाई? Three point six into ten raise power six joule. इसी को लिखा जा सकता है थर्टी सिक्स गुणा में ten raise power five joule. Point के नाम का इसमें से एक ले लिया तो थर्टी सिक्स गुणा twenty five ten raise power five ये रहा, तो छत्तीस गुणा दस की शक्ति पांच जूल, ऐसे भी लिखा जा सकता है। देखिए, ए चार microfarad capacitor is charge to चार सौ वोल्ट इफ, अब क्या किया, आपके पास एक कैपेसिटर है और वो कैपेसिटर कितने का है, चार माइक्रोफैराड का। इसको चार्ज कर दिया किसके थ्रू, इसको चार्ज किया चार सौ वोल्ट की बैटरी के थ्रू। ऐसा अगले का कहना, ये क्वेश्चन कह रहा है, जो क्वेश्चन ने कहा मैंने वो कहा, join through a resistance two kilo ohm, if its plate are joined through a resistance of दो kilo ohm then heat produced in this is. अब क्या किया इसने, अब इसने इसी कैपेसिटर को यहां से डिस्कनेक्ट करके और किससे जोड़ दिया, एक रेजिस्टेंस से जोड़ दिया जो दो किलो ओम का है। तो इसके अंदर कितनी हीट प्रोड्यूस होगी ये बताइए। अब सारे बच्चे यहां किस चीज में माथा मारेंगे, कहेंगे जी S is equal to मैं I square R into T. R दे रखा है, करंट मिल जाए टाइम मिल जाए तो निकाल दे। पर ये कंसेप्ट ही सोच ही गलत है। क्यों सोच गलत है? क्योंकि यहां पे ये काम है ही नहीं। आपको दूसरे तरीके से सोचना है। क्या सोचना है, जब इस चार माइक्रोफैराड को चार सौ वोल्ट से चार्ज किया गया तो उसके पास कोई एनर्जी स्टोर हुई होगी, और उस एनर्जी स्टोर का फार्मूला क्या है, one by two into C V का स्क्वायर। यही तो एनर्जी स्टोर्ड का फार्मूला है, एनर्जी स्टोर्ड, यही फार्मूला है। अब जो एनर्जी स्टोर्ड हुई है, जब इस कैपेसिटर को इस दो किलो ओम के साथ कनेक्ट कर, कर दिया जाएगा तो जो भी इसके अंदर एनर्जी स्टोर हुई है वो सारी की सारी एनर्जी इसके थ्रू क्या हो जाएगी, हीट की फॉर्म में डेसिपिएट हो जाएगी। तो ये जो हाफ सीवी स्कोर जो उसने स्टोर की है वही यहां पे क्या बनेगी, हीट बनेगी। सेम आपको ऐसे सोचना पड़ेगा तब आपका काम बनेगा। सोच को बढ़ाना, वो प्रैक्टिस से सोच आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि जिस सिस्टम के अंदर, जिस सर्किट के अंदर बैटरी ना होकर के कैपेसिटर होता है, वो कैपेसिटर बैटरी की तरह काम करना शुरू कर देता है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब क्या होगा, वन बाई टू इंटू में सी कितना है, चार माइक्रो के नाम का टेन रेस पावर माइनस सिक्स, और वोल्ट आपके पास कितनी है, वोल्ट आपके पास है चार सौ, ठीक है। तो इसको मल्टीप्लाई कीजिए चार सौ से, फिर तो दो ये, दो ये चार, इससे कैंसिल आउट होके कितना बचेगा, माइनस का टू, दो से कैंसिल आउट होके यहाँ पे दो, चार चौक सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। तो ये बत्तीस, इसको कॉल करोगे तो पॉइंट थ्री टू जूल ये हो गया इस प्रकार से। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा और देखिए। तो देखिए अब क्वेश्चंस का जो है लेवल थोड़ा सा ऊपर जाता जाएगा। अभी तक जो क्वेश्चंस आपने किए थे वो जनरल जो आप पहले आठवीं नौवीं क्लास से पढ़ के आते हो वहां से थे। अब जैसे रेजिस्टेंस का दसवीं क्लास से पढ़ा, इसको थोड़ा सा ऊपर अप लेवल पे लेके जाएंगे। देखिए क्या कह रहा है, थ्री रेजिस्टेंस, तीन रेजिस्टेंस आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, having a resistance R one, R two and R three, R one, R two and R three are connected as shown the given circuit. The ratio of I three by I one, and किस I three current divided by में I one current, इसके अंदर से क्या होगा। अब सबसे पहले तो एक बात आपको सोचनी पड़ेगी कि ये दोनों के दोनों रेजिस्टेंस आपको जो दिखाई दे रहे हैं ये इसके किसमें है, सीरीज में, इस प्रकार से है। तो सबसे पहले आपको सीरीज कॉम्बिनेशन की बात कीजिए। आप सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करोगे तो टोटल रेजिस्टेंस अगर हम इसका निकालें, मान लीजिए पूरा सर्किट V volt की बैटरी से कनेक्ट है, तो टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा one upon R two plus one upon R three. इसका पैरेलल कीजिए, दोनों का पैरेलल आप करोगे तो क्या होगा, देखिए R two R three R three plus R two. अब इसको ये क्या आया, वन अपॉन आर, अगर इसका आर पैरेलल निकाला तो ये हो गया R two R three divided by में R two plus R three, ठीक है। और इस आर पैरेलल के साथ आर वन को ऐड कर दीजिए तो टोटल रेजिस्टेंस हो गया आपका R one plus R two R three divided by में R two plus R three. अब ये वी वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है मान लिया जाए तो करंट हो गया V divided by में total R is equal to में आई, इसके बराबर हो गया, करंट आ गया। ये ये करंट कितना बनेगा बना लीजिए, V divided by में आर हो गया, that is are one. इसका फिर से एलसीएम लिया, फिर से एलसीएम लिया तो एलसीएम लिया तो R one R two R three plus साथ में कौन बचेगा R two R three divided by में R two plus R three. ये कौन हो गया, करंट हो गया आपका।
ठीक है। अब करंट के बाद हमें जो करंट आया, जो करंट इस पूरे सर्किट का करंट है, पूरे सर्किट का, और पूरे सर्किट के करंट की बात करोगे तो ये जो I one current है ये सीरीज में है, तो जो I one current है वही तो कंप्लीट करंट है, वही तो पूरे सर्किट का करंट है। मतलब हमने किसकी वैल्यू निकाल ली है, I one की ही वैल्यू निकाल ली है। इस प्रकार अगर ये I one की वैल्यू है तो इसका भी करंट I one और इस पूरे का करंट भी क्या है, I one है, इस पूरे सर्किट का भी करंट I one है। अब पूरे सर्किट का करंट I one है तो पूरे सर्किट की वोल्टेज निकाल लीजिए, क्या होगी, that is equal to V dash, किसके बराबर होगी, that is current I one, ये रहा I one गुणा में उस सर्किट का रेजिस्टेंस, तो उस सर्किट का रेजिस्टेंस तो ये रहा, ठीक है, तो उस सर्किट का रेजिस्टेंस मल्टीप्लाई कर दो, that is R two R three divided by मैं R two plus R three, इस तरह से। अब I one current की वैल्यू ये रही आपके पास, तो we dash कितना आएगा, ध्यान से देखिएगा, that is we ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा R two plus R three divided by में R one R two R three plus R two R three multiply by में ये वाला factor R two R three divided by में R two plus R three. अब क्या कीजिए, इस आर टू are three से आर टू are three को कैंसिल आउट कीजिए। अब आपको एक चीज और मैं आपको यहां पे दिखाना चाहता हूं, यह आएगा V divided by R two R three है, यहां पे भी आर टू are three है, यहां पे भी आर टू are three, दोनों में से कॉमन लिया, यहां से यहां से ये कैंसिल, यहां क्या बच गया, that is R one plus one, ये आ गया we dash voltage. किसकी वोल्टेज, इस सर्किट की वोल्टेज। और पैरेलल में वोल्टेज क्या रहती है, सेम रहती है। अगर पैरेलल में वोल्टेज सेम रहती है, पैरेलल में वोल्टेज सेम, तो इसके पास भी we dash और इसके पास भी we dash होगी, दोनों के पास सेम रहेगी। दोनों के पास सेम रहेगी तो we dash आपके पास है, डिवाइडेड बाय में आर थ्री कर दीजिए, आपके पास कौन करंट आ जाएगा, I three current आ जाएगा, ठीक है। तो I three current निकालो अब, I three current, I three current किसके बराबर होगा, we dash, we dash की वैल्यू ये रही, we divided by में आर वन प्लस वन, ठीक है, और उसके साथ आपका कौन होगा, आर थ्री होगा, इस प्रकार। ये I three की वैल्यू, ये I one की वैल्यू, दोनों को सोल्व कीजिए। बाकी सबको मैं यहां से कैंसिल आउट कर देता हूं, यहां पे सोल्व कर लेंगे इसको। सबसे पहले हमने क्या निकाला, करंट निकाला। ये मान के चले कि वी वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है ये, हालांकि वोल्टेज इसमें नहीं दिखा रखी, हमने मान लिया कि वी वोल्ट की है। करंट सेम रहता है तो करंट को निकाल लिया, फिर वोल्टेज निकाली, वोल्टेज से फिर I three current निकाल लिया। अब I three current निकालने के बाद हमें I three by I one करना है, that is I three divided by I one is equal to I three की वैल्यू ये रही, that is V divided by में R three R one plus R three. इसको अंदर लेगा तो R three R one plus R three बटे में हो जाएगा ये वाली फैक्टर, that is we, ये ऊपर जा रहा था तो इसलिए यहां पे हो जाएगा R two plus R three. ऊपर कौन होगा, आर टू are three को ले लिया कॉमन, that is R two R three को ले लिया कॉमन, यहाँ क्या बचा आर वन प्लस वन, यहाँ बचेगा that is R one plus one, इस तरह से होगा। अब इसको हमने यहाँ पे किया, इसको ऐसे ही रख देते क्योंकि वो कैंसिल आउट होने वाला फैक्टर हो गया, मैं इसको ऐसे ही रख देता हूं simple, R one plus one into R three, that is R one plus one into R three. अब क्या होगा, इस वी से V cancel out, R one plus one से R one plus one cancel out, इस आर थ्री से आर थ्री कैंसिल आउट, और ये जो I three है डिवाइडेड बाय I one है ये किसके बराबर हो जाएगा, that is R two divided by में R two plus R three, ये उत्तर आ जाएगा। आर टू डिवाइडेड बाय में R two plus R three, R two divided by में आर टू प्लस आर थ्री। ठीक है, स्ट्रेटजी को अपनाने के लिए हमने सिंपल सा मेथड अपनाया कि ये मान के चले कि ये वी वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है, तो सबसे पहले पूरे सर्किट का करंट निकाला, जो पूरे सर्किट का करंट वही I one, I one आ गया तो हमने इसकी वोल्टेज निकाल ली, और वोल्टेज पैरेलल में सेम है तो जो इसकी वोल्टेज वही इसकी वोल्टेज, इसकी वोल्टेज आ गई तो इसका करंट भी आ जाएगा क्योंकि इसका रेजिस्टेंस भी दे रखा है। दोनों को डिवाइड करके उत्तर आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, the effective resistance of a parallel connection that consist of, एक पैरेलल कनेक्शन है जिसके पास कितने हैं, 4 वायर्स हैं of equal length and equal area of cross section, same material is 0.25 ohm. आपके पास 4 रेजिस्टेंस दे रखे हैं जिनका same length same area of cross section है, सेम मटेरियल के बने हैं, तो सभी का रेजिस्टेंस भी सेम होगा। चारों हैं, चारों के चारों पैरेलल में हैं तो कनेक्ट कर दो चारों को पैरेलल में, ये हो गए चारों के चारों पैरेलल में। पैरेलल में कनेक्ट करते ही सबका इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना हो गया भाई, 0.25 ओम। देखिए ये दे रखा, कह रहा है कि चारों को पैरेलल में ऐड किया, उनका रेजिस्टेंस कितना है, 0.25 ओम के बराबर। What will be the effective resistance if they are connected in series? तो सीरीज में कैसे कनेक्ट करोगे, सीरीज में जब इस कनेक्ट करोगे तो इनका इफेक्टिव रेजिस्टेंस हो जाएगा फोर आर, क्योंकि सीरीज में डायरेक्ट एडिशन होता है ना resistance, R plus R plus R plus R, four R. तो आपको क्या आर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ये किसके बराबर होगा, दैट इज फोर बाय में आर इज, इसका आर एलसीएम लिया तो 1 2 3 4, वो एक बटे पॉइंट टू फाइव, इसको ऊपर लेके जाएंगे इसको इधर, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 1 ओम। अगर आर की वैल्यू 1 आई, यहां पे रखो 1, तो आर डैश कितना हो जाएगा, 4 ओम आ जाएगा, जब ये किसमें कनेक्ट होगा, सीरीज में, तो उत्तर क्या हो जाएगा, 4 ओम के बराबर। In the circuit shown below reading of voltmeter and the ammeter will be, आपको वोल्टमीटर और एमीटर की रीडिंग, जस्ट 1 मिनट का क्वेश्चन देखिए, ये 10 ओम का है, ये वोल्टमीटर है, ये एमीटर है। केवल ये देखो, पहले मैं आपको बात बता दूं, दो बातें आपको पता होनी चाहिए इससे पहले। एक पता होना चाहिए आइडियल वोल्टमीटर और एक पता होना चाहिए आइडियल एमीटर। आइडियल वोल्टमीटर का रेजिस्टेंस होता है इन्फिनिटी और आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस होता है जीरो। इस प्रकार अगर आपसे कई बार पूछ लिया जाए आइडियल वोल्टमीटर तो उसका रेजिस्टेंस इन्फिनिटी और आइडियल एमीटर का रेजिस्टेंस जीरो। वोल्टमीटर को हमेशा पैरेलल में कनेक्ट किया जाता है और एमीटर को हमेशा सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। यह बात भी आपको पता होनी चाहिए। अब इस हिसाब से आप देखिए, जब 10 वोल्ट की बैटरी इस 10 ओम के रेजिस्टेंस से कनेक्ट है, 10 वोल्ट की बैटरी 10 ओम के रेजिस्टेंस से कनेक्ट है, तो फार्मूला लगा दिया V is equal to I into R, ठीक है, V is equal to I into R. तो यहां से करंट आ जाएगा, V 10 है और R भी 10 है, तो कितने का आ गया, 1 एम्पियर का करंट आ गया। अब जब ये वोल्टेज कनेक्ट है 10 ओम से तो रेजिस्टेंस तो एक है और तो कोई रेजिस्टेंस है ही नहीं। इसका मतलब ये 10 की 10 वोल्ट किसके पास जाएगी, इस 10 ओम के रेजिस्टेंस के पास। तो इसकी जो वोल्टेमीटर रीडिंग शो करेगा वो कितनी शो करेगा, 10। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ये दो 10 वोल्ट की बैटरी है, केवल एक रेजिस्टेंस से कनेक्टेड है, दूसरा कोई रेजिस्टेंस यहां पे नहीं है, इसलिए इसके अंदर करंट निकालना है तो दस बटे दस एक एम्पियर आ गया, और यही 10 वोल्ट इस वोल्ट मीटर की रीडिंग होगी, क्योंकि दूसरा तो कोई हमारे पास है ही नहीं। दूसरी बात, अब कहोगे सर यहां तो दो रेजिस्टेंस आ गए, पर आपको अभी अभी बताया जो वोल्ट मीटर है इसका रेजिस्टेंस इन्फिनिटी होता है। जब इस सर्किट में से करंट चलेगा, इस करंट को दो रास्ते मिले, एक कुछ करंट इस तरफ आया, आगे आते आते इसको दिखा वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर का रेजिस्टेंस कितना, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी रेजिस्टेंस का मतलब क्या, ये अपने अंदर से करंट को पास नहीं होने देगा। जैसे मैं कह दूं ये आपके सामने दीवार बनी हुई है, इसका टक्कर मार के बाहर निकल जाओ, तो आप नहीं निकल सकते, क्योंकि दीवार ने इन्फिनिटी रेजिस्टेंस आपके सामने लगा दिया। उसी प्रकार यहां से करंट नहीं जाएगा, करंट वापिस होकर यहीं से जाएगा। तो ये दूसरा रेजिस्टेंस लगा तो हुआ है, पर इस रेजिस्टेंस का कोई काम नहीं यहाँ पे। ये दूसरा जो रेजिस्टेंस है केवल नाम नाम का रेजिस्टेंस है, क्योंकि इसके सामने जो है वो इन्फिनिटी रेजिस्टेंस खड़ा है, इसलिए ये रेजिस्टेंस निष्क्रिय है, इसका कोई काम नहीं है, केवल एक ही रेजिस्टेंस है। ये सर्किट और ये सर्किट दोनों एक ही हैं, अलग-अलग सर्किट नहीं है। अलग-अलग सर्किट नहीं है तो दोनों की वोल्टेज भी सेम, दोनों का करंट भी सेम होगा। इस प्रकार ये समझने की बात है। ये 10 ओम इस वोल्टमीटर के पास लगा हुआ है जिसका इन्फिनिटी रेजिस्टेंस है, इसलिए इन्फिनिटी में कुछ भी ऐड करो इन्फिनिटी रहेगा, और इन्फिनिटी रेजिस्टेंस करंट को पास नहीं होने देगा, तो करंट को पास नहीं होने देगा तो 10 वोल्ट सीधी इस 10 ओम से जाएगी, 10 ओम से जाएगी तो जो वोल्टेज इसके अक्रॉस है वही वोल्टेज इसके अक्रॉस है, तो कोई फर्क नहीं पड़ना, इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। इसलिए आपको ये उत्तर क्वेश्चन दिया गया था, NEET में पूछा हुआ है, आपको पजल करने के लिए क्वेश्चन डाला गया है। 36, ए फिलामेंट ऑफ बल्ब, एक बल्ब का फिलामेंट जो कि है 500 वाट और 100 वोल्ट के ऊपर, 500 वाट और 100 volt is used to in a 230 volt main supply, यानी कि किसमें यूज किया गया, 230 वोल्ट मेन सप्लाई के साथ।
230 volt main supply. When a resistance R is connected in series, it work perfectly and bulb consumes 500 watt. The power, the value of R is, क्या होगी? अब देखिए क्या कह रहा है, सिचुएशन को थोड़ा चेंज कर दिया। सिचुएशन को कैसे चेंज कर दिया इसने? इसने कहा अब इस बल्ब के सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगा दिया आर, फिर भी ये परफेक्टली काम कर रहा है, परफेक्टली काम कर रहा है, उस रेजिस्टेंस की वैल्यू बताइए। अब शुरू में 500 वाट और 100 वोल्ट, यानी कि power is equal to V square divided by में आर। यहां से रेजिस्टेंस निकाला तो वी का स्क्वायर, we मतलब 100 का स्क्वायर, that is 100 into 100 divided by में पावर कितनी, 500। तो 2 से 2 गया, 5 से कैंसिल करोगे तो 20 ओम, मतलब इस रेजिस्टेंस बल्ब का कितना है, 20 ओम का रेजिस्टेंस है। किससे कनेक्ट है, 230 वोल्ट मेन सप्लाई से। When a resistance R is connected in series, it work perfectly and bulb consumes 500 watt. वो कितनी वाट पावर को कंज्यूम कर लेता, 500। The value of R. अब हमें उस आर की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। अब आगे देखिए क्या है, अब इस सर्किट में 20 ओम का रेजिस्टेंस और आर ये है 230 वोल्ट ये है। अब क्या कह रहा है कि ये 500 वाट को कंज्यूम कर लेता है, कौन, ये बल्ब। बल्ब 500 वाट को कंज्यूम करता है तो पावर का फार्मूला क्या होता है, V into आई के बराबर। अगर यहां से मैं करंट निकाल लूं तो किसके बराबर हो जाएगा, power that is 500 divided by voltage कितनी इसकी, 100 है, बोल रहा है पहले तो 100, तो इससे कैंसिल हो जाएगा तो कितना बचेगा, 5 एम्पियर करंट। ठीक है, मतलब इस सर्किट में से 5 एम्पियर का करंट जा रहा है, यहां से भी 5 एम्पियर का करंट जाएगा, और पूरा सर्किट किससे कनेक्ट है, 230 वोल्ट से, 230 वोल्ट से। और इस बल्ब की वोल्टेज कितनी है, 100, तो 230 में से 100 तो इसने रख ली, तो इसके पास कितनी बची होगी, 130 वोल्ट बची होगी। इसका करंट 5 एम्पियर, वोल्टेज इतनी, रेजिस्टेंस निकाल दो, that is V by I is equal to R, that is 130 भाग में 5, तो 5 दूनी 10, 5 छिके 30, इस प्रकार 26 ओम आ जाएगा भाई। ठीक है, ये है सिंपल सा कंसेप्ट आपको जो बताया गया है। इसके बाद a circuit contains an ammeter, battery and resistance इतना ohm, all connected in series. A circuit contains an ammeter, a battery of 30 volt and a resistance of 40.8 ohm, all connected in series. If ammeter has coil of resistance, देखिए एक सर्किट है जिसके पास बैटरी है और एक रेजिस्टेंस है 40.8 ओम का, ये रहा रेजिस्टेंस 40.8 ओम का रेजिस्टेंस है। And ammeter has coil of resistance, जो एमीटर है उसके पास जो कोयल रेजिस्टेंस है 480 ओम एंड शंट ऑफ 20 ओम, यानी कि इस कोयल का रेजिस्टेंस है 480 ओम का और साथ में है शंट। शंट हमेशा पैरेलल में लगता है भाई, याद रखें, 20 ओम का शंट है।
संट है 20 ओम का जो पैरेलल में लगता है, और इसको कनेक्ट कर दिया पूरे सिस्टम को बैटरी से। ये आपका जो है सर्किट डायग्राम है आपके सामने रहा। ठीक है, मैं आपको बता दूँ कि जो एमीटर है उस एमीटर को बनाने का तरीका ये होता है, ये पूरा जो आपको दिखाई दे रहा है, जो आपके सामने प्रस्तुत है, यहां से लेकर के जो व्हाइट बॉक्स में बंद कर रहा हूं, ये पूरा सिस्टम कौन है, ये है एमीटर, यही एमीटर है आपका। इसमें पैरेलल में जो रेजिस्टेंस होता है उसको संट बोला जाता है, तो 480 के पैरेलल में जो 20 है वो आपका क्या है, संट है। The reading of ammeter will be, ammeter की रीडिंग क्या होगी। अब एक बात सोचिए, ये पूरा एमीटर, और अभी अभी मैंने जस्ट अभी अभी आपको बताया था, अब जस्ट अभी अभी आपको ये बोला भी था कि जो हमारा देखिए सीरीज में कनेक्ट होता है कौन, एमीटर, एमीटर हमेशा सीरीज में, तो ये बात आपको अभी अभी बताई गई थी कि जो है एमीटर सीरीज में कनेक्ट होता है, तो एमीटर सीरीज में कनेक्ट होगा, तो ये सीरीज है, इसके अंदर से जो करंट है वही करंट इस पूरे सर्किट में से जाएगा, और उसी को हमें क्या करना, फाइंड आउट, वही इसकी रीडिंग होगी। तो इसके लिए सबसे पहले ये 480 और 20 किसमें, पैरेलल में, तो एक बटे चार सौ अस्सी प्लस एक बटे बीस, इसका एलसीएम लीजिए, 480 गुणा 20, ऊपर 20 जाएगा, इस तरफ 480, तो कितना हो जाएगा 500। ठीक है, तो ये एक जीरो एक जीरो एक ये एक ये, ये कितना बच गया 5, और ये होगा 96। इसका रेजिस्टेंस सोल्व करोगे टोटल तो ये आ जाएगा 96 डिवाइडेड बाय में 5। सोल्व करो, 5 वन जा चार, पांच नहीं पैंतालीस, दो, ये रेजिस्टेंस आ गया। अब ये इसके सीरीज में है तो टोटल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, दैट इज 40.8 प्लस 19.2, तो ये हो जाएगा 60 ओम। ये टोटल रेजिस्टेंस आपके पास बन के आ गया, टोटल रेजिस्टेंस हो गया। वोल्टेज आपको है तो V is equal to में I into R, ये निकाल लिया। अब करंट आपको निकालना है तो वोल्टेज आपको के पास कितनी है 30, टोटल रेजिस्टेंस कितना है 60, तो उत्तर कितना आ जाएगा 1/2 एम्पियर, मतलब पॉइंट पांच, पॉइंट पांच एम्पियर। ये सर्किट डायग्राम अगर आपने बना लिया तो क्वेश्चन सोल्व हो गया, क्योंकि ये दोनों पैरेलल में, ये सीरीज में, पूरे में से करंट तो सेम है और ये क्या है, एमीटर है। क्वेश्चन नंबर 38, देखिए 38 क्वेश्चन की बात करते हैं। A B and C are the voltmeter of resistance R, 1.5 R and 3 R. A B C आपको दिखाई दे रहे हैं, ए बी सी इसका रेजिस्टेंस आर है, इसका रेजिस्टेंस है 1.5 आर और जो बचा है उसका रेजिस्टेंस सी का है 3 आर के बराबर। Respectively as shown in the figure, आपको डायग्राम में दिखाया गया है। When some potential difference is applied between X and Y, अगर कुछ पोटेंशियल डिफरेंस एक्स और वाई के बीच अप्लाई कर दिया गया, मान लिया वी कर दिया, हमने अपनी तरफ से कर लिया, the voltmeter reading V A, V B and V C respectively क्या होगी, यानी कि कितना कितना जाएगा। अब एक बात सोचिए, जब आप इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालोगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस निकालोगे, तो निकालिए क्या बनेगा, दैट इज एक बटे वन पॉइंट फाइव आर, इसको क्या लिखा जा सकता है, तीन बटे दो आर, इसी को तो ऐसे लिखा जा सकता है, प्लस एक बटे तीन आर, तीन आर लिया एलसीएम, ये है दो प्लस एक तीन, इसको कैंसिल किया तो ये आ गया एक बटे आर पी। सोल्व करोगे तो आर पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर के बराबर। कहने का मतलब ये सर्किट किसमें कन्वर्ट हो गया, ये सर्किट हो गया ये ए, और इन दोनों को मिला के एक रेजिस्टेंस बन गया, वो बन गया आर, और इसका रेजिस्टेंस भी क्या है, आर है। अब इस पूरे सिस्टम को किससे कनेक्ट कर रखा है, बैटरी से। ऐसे ही तो बना, देखो इसका रेजिस्टेंस भी आर है, इन दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन किया तो इनका रेजिस्टेंस भी आर है। इसका वोल्टेज क्या है, वी के बराबर। मतलब क्या, जब दोनों का रेजिस्टेंस सेम है तो इसके पास भी we by two रहेगी और इसके पास भी we by two रहेगी, आधी आधी वोल्टेज बटेगी क्योंकि दोनों का रेजिस्टेंस सेम है, रेजिस्टेंस सेम तो वोल्टेज भी आधी आधी। अब इस पूरे सिस्टम के पास ये जो आपको दिखाई दे रहा है, इसके पास कितनी वोल्टेज आई, we by two, और पैरेलल में वोल्टेज क्या रहती है, सेम, तो मतलब इसके पास भी we by two, इसके पास भी we by two और इसके पास भी we by two, तीनों के पास कितनी वोल्टेज होगी, we by two, मतलब तीनों की वोल्टेज क्या होगी, इक्वल। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। इस तरह से सोल्व कर लो। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा जो है स्पेस के लिए हम दूसरे तरीके से सोल्व करेंगे। देखिए, two rods are joined end to end, आपको दिखाई दे रही है एक कॉपर और एक आयरन, दो रोड को इस तरह से ज्वाइन कर दिया है, आपके सामने जो दिखा दर्शाया गया है। Two rods are joined end to end as shown, both have a cross sectional area point zero one centimetre square, मतलब दोनों का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो है पॉइंट जीरो वन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। Each is one metre long, और दोनों की लेंथ कितनी है, एक मीटर है। ये दोनों के लिए है भाई, ये पैरामीटर दोनों के लिए सेम है। अगला खुद बोल रहा है कि दोनों के लिए पैरामीटर सेम है। One rod is copper with resistivity इतनी, अब इन्हें अलग क्या दे दिया, रेजिस्टिविटी ऑफ कॉपर, मैं लिखूँगा रोसी से, that is one point seven into ten to raise power minus six ohm centimetre, centimetre में। एंड अदर आयरन है, और आयरन को लिखा मैंने एफ से, और उसकी रेजिस्टिविटी इन्होंने दे रखी है। इसकी रेजिस्टिविटी जो है भाई इसको कंप्लीट नहीं लिख रखा है, जितनी भी है डैश लिख दिया और ओहम पर सेंटीमीटर। इसको पूरा नहीं दे रखा है, कंप्लीट जो है ये नहीं टाइप हो पाई है, मैं आपको तरीका समझा देता हूं, फिर आपका क्वेश्चन बन जाएगा। How much voltage is required to produce current of one ampere, यानी कि इस सर्किट में एक एम्पियर के करंट को प्रोड्यूस करने के लिए कितना रेजिस्टेंस, सो कितनी वोल्टेज चाहिए, वही है। अब वोल्टेज के लिए हम क्या करेंगे, that is current गुणा में रेजिस्टेंस, यही। अब करंट की वैल्यू तो एक एम्पियर दे रखी है, अब रेजिस्टेंस चाहिए। अब रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, ये दोनों रोड़े किसमें हैं, सीरीज में हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, resistance of copper plus resistance of iron, दोनों को ऐड करेंगे। रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर कहां से निकालोगे, रेजिस्टेंस ऑफ कॉपर निकालोगे that is rho of copper into length divided by my area. इसी प्रकार resistance of iron that is rho of iron into L divided by my area. Series में कनेक्ट करो, rho of C L by A plus rho of F into L by A, ये टोटल रेजिस्टेंस हो गया। यहां पे क्या कॉमन ले लिया, यहां पे कॉमन आ गया एल बाय ए, यहां पे कॉमन आ गया एल बाय ए, और साथ में कौन रहा, रो ऑफ सी प्लस में रो ऑफ आयरन, ठीक है। अब एल बाय ए की वैल्यू, एल बाय ए की वैल्यू आपको गिवन है, ये रही सामने, और रो ऑफ कॉपर आपको गिवन है, रो ऑफ आयरन भी आपको गिवन है। यहां से रेजिस्टेंस निकाल के इस फार्मूले में रखिए, करंट की वैल्यू वन एम्पियर है, तो आपके पास क्या आ जाएगी, वोल्टेज आ जाएगी। बाय मिस्टेक इस क्वेश्चन में यहाँ पे पूरी वैल्यू नहीं रखी हुई, ये तो हंड्रेड परसेंट है कि पावर दोनों की सेम ही होनी है, यहाँ पे ten to raise power minus six ही रहेगी। फिर भी अगर मैं क्वेश्चन को सोल्व करूँ और ये आंसर ना मिले तो आप समझ लो यहाँ पावर जो है मैं उसको नहीं लिख पाया हूं, वो टाइप करते हुए मिस्टेक हो गई। आपको तरीका मैंने समझा दिया कि कैसे इसको सोल्व होगा, इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है आपका सोल्व होगा। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। A ring is made up of wire having resistance R naught बारह ओम। एक रिंग बना दिया जिसका टोटल रेजिस्टेंस कितना है, बारह ओम का है। Find the points A and B as shown in the figure. जो आपको ए और बी दो पॉइंट्स आपको दिए गए हैं, at which a current carrying conductor should be connected so that resistance R of sub circuit between these point equal to आठ बाय थ्री ओम। यानी कि क्या कह रहा है कि जब आप ये दो पॉइंट जो दिखाई दे रहे हैं, अगर इस दो पॉइंट के ऊपर कोई कंडक्टर कनेक्ट करें तो इसका जो टोटल रेजिस्टेंस बन के आएगा वो आठ बटे थ्री ओम बन के आएगा। ये कह रहा है, इतनी बात कह रहा है। शुरू में जब ये ए और बी पॉइंट नहीं थे तब इसका रेजिस्टेंस कितना था, बारह ओम। जब हमने ए और बी के ऊपर कोई कनेक्ट कर दी बैटरी तो ये कितना बन गया, आठ बटे थ्री ओम। अब आपको इसका मतलब समझ आ रहा है क्या कह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि जब आप इसके ऊपर कनेक्ट कर दोगे तो ये एल वन वाला रेजिस्टेंस और एल टू वाला रेजिस्टेंस किसमें हो जाएगा, पैरेलल, और इस पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस है ये। और इससे पहले जो आपका रेजिस्टेंस था वो ये था। मान लिया जाए ये है एक्स एल वन रेजिस्टेंस पहले वाला और दूसरा है R two is equal to में X times of L two.
इतना मान लिया, ठीक है। टोटल रेजिस्टेंस निकालोगे जिसको are note कहोगे तो वो कितना हो जाएगा, that is X L one plus में एक्स एल टू, और जो किसके बराबर है, that is बारह ओम के बराबर। तो बारह की वैल्यू क्या होगी, एक्स को कॉमन लिया दोनों जगह L one plus L two, इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। टोटल रेजिस्टेंस को एक्स माना तो एक्स में से एल वन एक्स तो इसको मिल गया और एल टू एक्स इसको मिल गया। टोटल पूरी लेंथ का रेजिस्टेंस एक्स है तो एल वन एक्स इसको मिला और एल टू एक्स इसको मिल गया। इस प्रकार से हमने इसको सोल्व किया। अगर इसी का पैरेलल कॉम्बिनेशन करता हूं तो वन अपॉन में X L one plus one upon में X L two is equal to one upon में टोटल रेजिस्टेंस है एट बाई थ्री, ये रहा आरपी। सोल्व करेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा, X L one X L two और ऊपर जाएगा कौन, एक्स एल टू और प्लस में एक्स एल वन, और इस तरफ हो जाएगा थ्री डिवाइडेड बाय में एट, इस तरह से। अब यहां से कॉमन ले लो एक्स, देखो एक्स यहां से कॉमन लिया एक्स और एक एक्स एक्स गया, एक ही जाएगा क्योंकि नीचे मल्टीप्लाई में है और ऊपर किसमें है, प्लस में है, दोनों मत कर देना। तो ऊपर होगा एल टू प्लस में एल वन डिवाइडेड बाय में L one L two into X is equal to three divided by में एट हो गया। अगर हम यहाँ पे L one plus L two की वैल्यू निकालें तो ये हो जाएगी बारह बटे X is equal to L one plus L two, ये हो जाएगा। तो रख लीजिए यहाँ पे, ये हो जाएगा बारह डिवाइडेड बाय में एक्स और यहाँ पे L one L two into X is equal to तीन डिवाइडेड बाय आठ, तो तीन चौके बारह, आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस L one L two X का स्क्वायर, इस प्रकार से हो गया। अब आपको L one by L two के लिए इसको सोल्व करना है, ये तो आपके पास क्या आ गया, एल वन एल टू आ गया, ठीक है। अब आपको किसके लिए सोल्व करना है, L one by L two के लिए इसको सो है सिंप्लीफाई करना है, जो पूरे के पूरे सर्किट को उसके लिए आपको जो है सिंप्लीफाई करके आपको उत्तर बताना है कि क्या आएगा, ठीक है। तो आप नेक्स्ट में क्या करना है, इसको रीअरेंज करना है केवल, आपको और कुछ नहीं करना है। अब रीअरेंज करोगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली क्या आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा। देखिए आप सिंप्लीफाई करने के लिए एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, चाहे आपको कुछ और तरीके से इसका सिंप्लीफिकेशन मिले तो आप ऐसे कर सकते हो, आप ऐसे कर सकते हो सिंप्लीफिकेशन के लिए, ऐसा मत कीजिए, आप कीजिए। देखिए यहाँ पे क्या है, L two plus L one divided by यहाँ कौन है, L one L two into X था, is equal to is equal to three divided by में एट, ये हो गया। यहां से आप x की वैल्यू निकाल लीजिए, x की वैल्यू क्या होगी, बारह बटे L one plus L two, यहां पे x था, देखो ये x था, इस x की जगह क्या लिखा दे, बारह बटे L one plus L two, तो ऊपर हो जाएगा इसका स्क्वायर क्योंकि एक और आएगा, तो इसको सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तो ये हो जाएगा L two plus L one whole का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में L one L two is equal to नौ बटे दो इतना हो जाएगा। एक इक्वेशन तो इसकी ये बनेगी, एक इक्वेशन और भी बनानी पड़ेगी इसकी, क्योंकि दो इक्वेशन से सोल्व हो। तो इस इक्वेशन को बनाएंगे हम, यहाँ पे हमारे पास ये इक्वेशन थी। अब देखिए हम इसको क्या कर सकते हैं, इसको यहाँ से जो L2 है इसको कॉमन ले लीजिए, L2 को लिया कॉमन। अगर यहाँ से L2 को कॉमन लेंगे तो L2 square common आएगा। एक्चुअल में यहाँ पे कॉमन कौन आएगा, यहाँ पे आएगा L2 का स्क्वायर। धक्के से कॉमन लेना सिखा रहा हूं, धक्के से पता होगा ना कॉमन कैसे लेते हैं। धक्के से कॉमन ऐसे लेते हैं कि उसको मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ से और डिवाइड भी कर दो। जैसे कि मैं इस पूरी इक्वेशन को यहाँ L2 से जो है L2 square से मल्टीप्लाई करूं, L2 square से मल्टीप्लाई करूं और L2 square से डिवाइड कर दूं, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसलिए L2 square से हमने क्या ले लिया कॉमन। यहाँ क्या बचेगा one plus L one divided by में L two, और यहाँ पे अंदर क्या रहेगा स्क्वायर, और डिवाइडेड बाय में क्या हो जाएगा L one L two is equal to नौ बटे दो। अब इस एक एल टू से एल टू चला जाएगा, एल टू स्क्वायर को कॉमन लिया है, किसी को नहीं पता, यहाँ एल टू से मल्टीप्लाई करो, एल टू से मल्टीप्लाई करो और एल टू से डिवाइड कर दो, तो यहाँ एल टू स्क्वायर बनेगा, वो बाहर आ जाएगा। ठीक है, इस प्रकार यहाँ पे एक एल, एल वन बटे एल टू बच जाएगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ हो गया अब L two into one plus L one divided by में एल टू होल का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में L one is equal to नौ बटे दो। यह होगा one plus L one by L two whole का स्क्वायर, एल वन ऊपर जाएगा तो nine L one divided by में दो, एल टू नीचे। ठीक है भाई, अब आप क्या कीजिए, y मान लीजिए किसको, L one by L two को। आपका मन करे इसको x मानो, मन करे आप इसको y, कोई भी टर्म मान लो। x मान लिया, x तो पहले ले ही रखा है, x तो पहले मान रखा है, इसलिए y ही मान लो, L one by L two इस प्रकार। तो इसकी जगह y रखो, तो one plus L one by L two की जगह y और इसका क्या होगा स्क्वायर इज इक्वल टू नौ बटे दो इंटू वाई हो गया। अब इसको आगे सिंप्लीफाई करेंगे हम, आगे सिंप्लीफाई कैसे करेंगे देखिए, वन प्लस वाई क्या होगा, वन प्लस वाई का स्क्वायर प्लस में टू वाई, क्या ओपन कर दिया ए प्लस बी स्क्वायर। इस तरफ कौन बचा, नौ बटे दो इंटू वाई, दो इस तरफ आएगा तो दो प्लस दो वाई स्क्वायर प्लस दो दूनी चार वाई इज इक्वल टू नौ वाई। अब आपको ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिखाई दे रही है, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व कीजिए, जो रेशियो y का आएगा वही तो L one by L two और उसी की वैल्यू पूछ रहा है L one by L two की, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जस्ट आपको सोल्व करना है, ये तो आपको सोल्व करनी आती है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने से मैं दो वाई स्क्वायर, ठीक है, इस तरफ आएगा तो चार वाई में से नौ वाई गया, माइनस पांच वाई प्लस में दो इज इक्वल टू जीरो। ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसको सोल्व करना है, y की वैल्यू जो आएगी वही आपका रेशियो होगा, इस तरह से।
तो ये क्वेश्चन काफी लंबा क्वेश्चन है, एक आध क्वेश्चन कई बार डालते हैं भाई लंबा क्वेश्चन, वो आपको सोल्व जो है करना पड़ेगा, उसका कोई चारा नहीं है हमारे पास। The power dissipated in the circuit shown in the figure, आपको दिखाए गए सर्किट में कितनी पावर डेसिपेट होगी, इस 30 वाट। इस सर्किट में 30 वाट की पावर जो है डेसिपेट हो रही है। The value of R is, इस आर की वैल्यू आपको बतानी है जो आपको दिखाया गया है। अब देखिए पावर का जो फार्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय में आर। अब टोटल रेजिस्टेंस निकालो पैरेलल में, एक बटे आर प्लस में एक बटे पांच, तो यहां पे क्या आ गया पांच आर और ऊपर जाएगा आर प्लस फाइव। अब आर निकालोगे तो पैरेलल कॉम्बिनेशन का मोदा मार दो, उल्टा कर दो, पांच आर, ये हो गया इस प्रकार से। अब पावर आपको कितनी दे रखी है, 30 वाट, ठीक है। वी आपको कितना दे रखा, 10, तो 10 गुणा 10 ये दे रखा आपको वी, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल रेजिस्टेंस पांच आर डिवाइडेड बाय में आर प्लस में पांच। केवल आपको एक ही वैल्यू निकालनी है, वो किसकी निकालनी है, आर की वैल्यू निकालनी है। तो निकाल लीजिए आर की वैल्यू, सोल्व कर लीजिए। इसको सोल्व करोगे तो ये हो जाएगा, इससे ये गया, यहाँ पे कितना हो जाएगा, इस तरफ आएगा तो तीन गुणा में पांच आर और बटे में R plus five is equal to ten. ये इससे कैंसिल हो गया, कितना हो जाएगा दो, ये हो जाएगा कितना तीन आर इज इक्वल टू में, ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो दो आर प्लस में दस, ये इस तरफ आएगा तो आर इज इक्वल टू दस ओम, तो आर इज इक्वल टू दस ओम के बराबर। सिंप्लीफाइड सी चीज है, पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस निकालो, वोल्टेज दे रखी है, पावर दे रखी है, तो सिंपल सी बात है, आपको सोचना पड़ेगा। जब तक आप सोचोगे नहीं तो कैसे सोल्व करोगे। तो मैं वही कह रहा था कि जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो क्वांटिटी बढ़ेगी, और एक आध क्वेश्चन तो आपको ऐसा मिलेगा जो आपके दिमाग के पुर्जे पुर्जे खोल देगा, जैसे इससे पहले वाला क्वेश्चन था, तो उसमें सोचना पड़ता है, आपको दिमाग लगाना पड़ता है, टाइम टेकिंग प्रोसेस है। देखो मैं भी कंप्यूटर नहीं हूं, कोई ऐसी बात नहीं है कि मैंने इन सबको रट रखा है, क्योंकि रटने से एक दो दस बीस परसेंट हो सकते हैं, अस्सी अस्सी सत्तर सत्तर परसेंट रटे नहीं जाते हैं। उसको आपको माइंड में सोचने के लिए आपको अभी थोड़ा सा एक दो सेकंड तीन सेकंड वक्त लगता है, ठीक है, तो नॉर्मल प्रोसीजर है वो। Next question, if the power dissipated in no ohm resistance, no ohm resistance in circuit shown in 36 watt, यानी कि आपको दिखाए गए 9 ओम के रेजिस्टेंस इसके अंदर कितनी पावर डेसिपेट हो रही है, 36 वाट की, ऐसा इसका बोलना है। The potential difference across the 2 ohm resistance, जो आपका 2 ओम का रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस कितना पोटेंशियल है वो फाइंड आउट करना है। अब आपको इसमें माइंड में सोचना पड़ेगा, कैसे सोचना पड़ेगा, हम क्या करते हैं, सबसे पहले 36 वाट है, 9 ओम का रेजिस्टेंस है, तो इससे क्या निकाल ले, इसकी वोल्टेज, जो इसकी वोल्टेज वही इसकी वोल्टेज, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या रहती है, सेम रहती है, वोल्टेज चेंज नहीं होती है। अब पैरेलल में वोल्टेज सेम होती है तो हमने इसकी और इसकी वोल्टेज पता कर ली। वोल्टेज पता करते ही दोनों को पैरेलल में रेजिस्टेंस को ऐड कीजिए, रेजिस्टेंस को क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। रेजिस्टेंस का पैरेलल कॉम्बिनेशन करके आपके पास रेजिस्टेंस आ गया। वोल्टेज से इस 36 वाट और 9 ओम से आपके पास वोल्टेज आ गई। वोल्टेज पता, रेजिस्टेंस पता, तो करंट निकाल लो। जो करंट आएगा वही इस सर्किट में से आएगा और वही सर्किट इस 2 ओम में से भी जाएगा, जिसको हम आई कहेंगे। अगर आपको उसके करंट का पता चल गया जो 2 ओम के अक्रॉस है, उसके रेजिस्टेंस का पता है आपको 2 ओम है, तो वोल्टेज आ जाएगी। अब एक बच्चा सवाल कर सकता है, ये कह सकता है जी आप 36 वाट से जब वोल्टेज निकाल रहे हो, इसकी वोल्टेज आगे निकाल लेते हैं, that is P is equal to V square divided by में आर। पावर कितनी है 36, रेजिस्टेंस ऊपर जाएगा, वोल्टेज है हमारे पास, वोल्टेज हमें निकालनी है सॉरी, तो रेजिस्टेंस जो है हमारे पास कितना है, देखिए पावर कितनी है 36, रेजिस्टेंस कितना है 9, यहाँ पे क्या आ गया वी का स्क्वायर, रूट करेंगे तो इसका 6, इसका 3, तो ये कितना आ गया 18 वोल्ट। ये कौन आ गया वोल्टेज आ गई। किसकी वोल्टेज आ गई, इसकी वोल्टेज आ गई 18 वोल्ट, इसकी वोल्टेज। अब कहोगे सर पैरेलल में तो वोल्टेज सेम है, यहाँ पे भी है, पर बच्चा पार्टी एक बात सोचिए, आप वी की वैल्यू नहीं दे रहा, ये आपको डबल फंसा रहा है, डबल क्रॉस कर रहा है। यहाँ पे अगर कोई वी की वैल्यू दे रहा होता तो हम क्या करते हैं, हम ऐसा करते जो वी की वैल्यू उसमें से 18 वोल्ट की घटा देते, घटते ही जो बची है वो इसकी वोल्टेज है, और फिर हम निकाल लेते किससे वोल्टेज मिल गई। पर उसने ऐसे नहीं किया। अब हमारे पास इसका रेजिस्टेंस इतना है, इसका 18 वोल्ट है, तो इस सर्किट के पास भी 18 होगी, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज क्या होती है सेम। दोनों का रेजिस्टेंस ऐड कीजिए, पैरेलल कॉम्बिनेशन का 1/9 प्लस में 1/6, तो ये हो जाएगा, ये जो इसको सोल्व करोगे तो ये कंप्लीट जो हो जाएगा, एलसीएम है नौ छिक चौवन, छह नौ पंद्रह, तो तीन पंजे पंद्रह और अठारह, उल्टा करोगे तो अठारह बटे पांच ओम, ये टोटल रेजिस्टेंस है किसका, इस पैरेलल कॉम्बिनेशन का। और इसका वोल्टेज कितनी है, इसकी वोल्टेज है 18, तो करंट कितना होगा, that is V divided by में R is equal to current. Voltage इसकी कितनी थी 18, इसका रेजिस्टेंस कितना है अठारह बटे पांच, कैंसिल आउट करके कितना करंट आ गया, 5 एम्पियर करंट आ गया। मतलब क्या, मतलब ये इस सर्किट में से जो करंट जा रहा है वो 5 एम्पियर का है, मतलब इसको कितना करंट मिला 5 एम्पियर का, तो इसकी वोल्टेज कितनी होगी 5 एम्पियर का करंट, 2 ओम का रेजिस्टेंस, तो वोल्टेज होगी 10 वोल्ट। ठीक है, तो वोल्टेज कितनी होगी 10 वोल्ट होगी। इस तरह से तो हमें एक मन में स्ट्रेटजी बनाई, 36 वाट पावर दे रहा तो वोल्टेज निकालो, दोनों का रेजिस्टेंस करके पैरेलल कॉम्बिनेशन, उससे निकाल लिया करंट। करंट सीरीज में सेम है तो इसके पास भी वही करंट और इस कॉम्बिनेशन के पास भी वही करंट, से हमने क्या निकाल दी voltage. A wire of resistance 12 ohm per metre is bent in form of complete circle. एक वायर है जिसका रेजिस्टेंस है 12 ओम पर मीटर, एक मीटर का 12 ओम, ठीक है। To complete circle of radius 10 centimetre, कितने का, जिसकी रेडियस कितनी दे रखी है 10 सेंटीमीटर रेडियस दे रखी है, वो सर्कल बना दिया गया। Resistance between its two diametrically opposite point as shown in the figure.
नहीं दिखा रखे मैं दिखा देता हूं, ये रहा और ये रहा, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट क्या है, बी है, ठीक है। अब बात सोचिए, अगर आप टोटल की बात करते हो, अगर आप टोटल इस पूरे वायर की लेंथ की बात करते हो तो वो लेंथ होगी टू पाई इंटू आर, और अगर आधे की बात करते हो तो आधे की लेंथ एल डैश, यानी कि ऊपर वाले हिस्से की कितनी हो जाएगी, पाई इंटू आर, नीचे वाले की भी कितनी, पाई इंटू आर, ऊपर वाले की भी कितनी, पाई इंटू आर, इस प्रकार। अब पाई तो पाई रहा और रज आर कितना है, दस सेंटीमीटर है, मीटर में बदलोगे तो कितना, पॉइंट वन मीटर, यानी कि पॉइंट वन मीटर ये लेंथ है, ठीक है। अब देखिए पूरे के पूरे का रेजिस्टेंस जो है वो कितना दे रखा है, बारह ओम पर मीटर, तो आधे की लेंथ कितनी है, zero point one pi, zero point one pi, तो इस आधे का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, दैट इज बारह ओम पर मीटर है, और इतने मीटर का कितना, तो पाई इंटू जीरो पॉइंट वन गुणा में बारह, इस प्रकार। एक मीटर का इतना है तो इतने मीटर का मल्टीप्लाई बाय दिस, तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू पाई, ठीक है। इसका भी वन पॉइंट टू पाई, क्योंकि दोनों हिस्से सिमेट्रिकल हैं, बराबर हैं, और इसका भी वन पॉइंट टू पाई क्या है, रेजिस्टेंस है, दोनों का सेम। अब ये सर्किट इस सर्किट के किसमें है, पैरेलल में है, और पैरेलल कॉम्बिनेशन को कैसे ऐड करते हो, एक बटे एक पॉइंट दो पाई प्लस एक बटे एक पॉइंट दो पाई, सोल्व करोगे तो आ जाएगा उत्तर, उल्टा करके लास्ट आंसर बता रहा हूं, point six pi, that is point six pi. इस प्रकार से आपको जस्ट माइंड में एजुम्पशंस बनाने की पूरे वायर की लेंथ टू पाई आर है, तो आधे की कितनी, पाई आर, जैसे पॉइंट वन पाई मीटर इतनी है इस आधे हिस्से की नीचे वाले की। तो एक मीटर का रेजिस्टेंस बारह ओम पर मीटर का मतलब एक मीटर का बारह ओम, तो पॉइंट वन पाई का कितना गुणा में बारह, दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन कर दो। Forty four, a current of three ampere flows through दो ओम रेजिस्टेंस, दो ओम के रेजिस्टेंस के थ्रू करंट कितने का है भाई, तीन एम्पियर का। यहां से करंट कितना जा रहा है, तीन एम्पियर। आपको डायग्राम में ही दिखा रहा हूं कि दो ओम के अक्रॉस कितना है, तीन एम्पियर करंट है। Shown in the circuit, the find the power dissipated in the पांच ओम, पांच ओम में कितनी पावर आई वो बतानी है, ये बताना। तो पांच ओम के फार्मूला हो जाएगा कितना, that is I square into R, ये फार्मूला हो जाएगा। अगर हमें इसका करंट पता चल जाए तो पावर डेसिपेशन निकाल दे, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस तो पांच है, करंट नहीं पता, सीधी सी बात यह है। करंट कैसे निकालो सोचो, हम क्या करें, तीन एम्पियर करंट, दो ओम का रेजिस्टेंस, इससे निकाल ली वोल्टेज। वोल्टेज कितना होता आई इंटू आर, यानी कि दो गुणा तीन छह वोल्ट। अब इस पूरे सर्किट की भी छह है, इसकी भी छह है, और इस पूरे के भी क्या है, छह है।
क्यों छह है? क्योंकि पैरेलल में हमेशा वोल्टेज क्या रहती है, सेम रहती है। अब पैरेलल में वोल्टेज हो गई सेम, पूरे सर्किट की है, तो पूरे सर्किट का इसका करंट कैसे निकालोगे? That is V is equal to I into R, और वोल्टेज है छह और टोटल रेजिस्टेंस कितना, पांच और एक छह, तो पूरे सर्किट का करंट कितना, एक एम्पियर, ठीक है। तो जो इस एक ओम में से वही इसमें से, क्योंकि सीरीज में तो करंट क्या होता है, सेम, तो इस पूरे सर्किट का नीचे वाले का करंट कितना, एक एम्पियर, तो यहां पे वैल्यू रखी वन का स्क्वायर और रेजिस्टेंस कितना, पांच, तो गुणा में पांच, तो कितना उत्तर आ गया, पांच वाट, पांच वाट, इस तरह से। तो हमने क्या किया स्टार्टिंग में, फिर से मैं आपको अगर समझाऊं, हमने क्या किया, देखिए जस्ट रिकैप दे रहा हूं। तीन एम्पियर का करंट था, तीन एम्पियर का करंट है तो इसको मिला के वोल्टेज निकाली, वोल्टेज पैरेलल में सेम होती है तो इसकी भी वोल्टेज कितनी आ गई, सिक्स वोल्ट की आ गई, देखो ये लिखी हुई सिक्स वोल्ट की। अब सिक्स वोल्ट से करंट निकाला एक एम्पियर, वही एक ओम के अक्रॉस है, वही पांच ओम के अक्रॉस, क्योंकि सीरीज में करंट क्या है, सेम है, तो इसका करंट वन, रेजिस्टेंस पांच, उत्तर पांच वाट। अगला, the power dissipated across the eight ohm resistor in the circuit here, eight ohm resistor circuit here is two watt. इसके अक्रॉस जो पावर है वो कितने की है, दो वाट की है, एट ओम के resistor. The power dissipated watt unit across the three ohm resistance, इस थ्री ओम रेजिस्टेंस के अक्रॉस पावर बतानी है, ठीक है। अब फिर से पावर का फार्मूला क्या, वही that is I square into R. उसका रेजिस्टेंस तो दे रखा है तीन, पर मुझे करंट नहीं पता, अगर करंट मिल जाए तो पावर मिल जाए, कैसे मिलेगा, इसकी दो वाट पावर और इसका आठ ओम रेजिस्टेंस, ठीक है। तो इससे हम क्या निकाल ले, power is equal to V square divided by में आर, इससे वोल्टेज निकाल ले। पावर कितनी है, दो वाट, रेजिस्टेंस कितना है, आठ है, तो किसके बराबर, we square. आठ दूनी सोलह, सोलह का रूट चार, तो चार वोल्ट क्या आएगी वोल्टेज। ये चार वोल्ट है तो ये पूरा कॉम्बिनेशन किसमें, पैरेलल में, तो इसकी भी कितनी होगी, चार वोल्ट होगी, ठीक है। अब पूरे का वोल्टेज चार, पूरे का रेजिस्टेंस भी चार, तो इस पूरे का करंट भी कितना, एक एम्पियर, जो इसमें से फ्लो करेगा एक एम्पियर। तो इस तीन ओम का भी करंट कितना, एक एम्पियर, तो एक का स्क्वायर, तो उत्तर कितना, तीन वाट, ठीक है। तो उत्तर कितना आ गया, तीन watt, A option. 46, When a wire of uniform cross sectional area A and length L, resistance R is bent into a complete circle, the resistance between any two diametrically opposite point will be. देखिए ये पूरा सर्कल है, इसके डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट इनके बीच बताना है। तो एक रेजिस्टेंस जो बन गया वो बन गया रो एल डिवाइडेड बाय में ए, और इस पूरे को क्या बोल दिया, आर बोल दिया।
ठीक है, जो आपको सामने है ये आर। अब इसको डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट लिया तो मतलब दो भागों में तोड़ दिया, दो भागों में तोड़ दिया तो ऊपर वाले के पास भी आधा और नीचे वाले के पास भी आधा। अब दोनों किसमें हो गए? पैरेलल में, क्योंकि इनके बीच अगर आप बैटरी लगा के देखोगे तो आपको ये हिस्सा इस हिस्से के किसमें लगेगा? पैरेलल में लगेगा। पैरेलल में लगेगा तो पैरेलल कॉम्बिनेशन एक बटे आर बटे दो plus one by R by two. LCM कितना लिया? आर, तो टू प्लस टू फोर, उल्टा करोगे तो कितना आ जाएगा उत्तर? आर बाय फोर आ जाएगा। ठीक है, तो आर बाय फोर पहला ऑप्शन। ठीक है, किसी को कोई क्वेश्चन रिपीट देखना हो तो बैक करके आप देख सकते हो, क्योंकि अगर मैं आपको इन चीजों को बार, क्योंकि देखो बार बार बैक करके देखोगे तो आपका तो वही काम है। अगर मैं इसको बार बार तीन चार बार रिपीट करूँगा, क्योंकि ये अब लेक्चर जो crash कोर्स के हैं और आपको इसकी जरूरत है कम टाइम में ज्यादा काम करवाना, तो वही मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ। और उसमें भी मैं क्वांटिटी और क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा हूँ, वो आपके लिए बिल्कुल मेंटेन रहेगी भाई। Resistance N each of R ohm when connected in parallel given a equivalent resistance of R ohm. इस प्रकार देखिए एन रेजिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट कर दिया ऐसे, इस तरह से, इस तरह से, और इसकी जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो किसके बराबर है? आर ओम के बराबर है। ठीक है, तो कैसे होती है? पहले का वन बाय आर, दूसरे का भी वन बाय आर क्योंकि पैरेलल कॉम्बिनेशन, और लास्ट का कितना हो जाएगा? एन बाय आर. इस पूरे को किसके बराबर बोल रहा है? वन बाय आर के बराबर। यही तो कह रहा है। देखिए पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस किसके बराबर? आर ओ। तो पहले का वन बाय आर, दूसरे का वन बाय आर, तीसरे का, फिर लास्ट का जो लास्ट बच गया एंथ बच गया, ये एंथ है तो वो होगा एन बाय आर. टोटल किसके बराबर? वन बाय आर के बराबर। अब इसको सोल्व करेंगे तो आर की वैल्यू हो जाएगी आर डिवाइडेड बाय में एन, इस तरह से। ठीक है ना, सभी को ऐड करोगे, एन को ऐड करोगे तो एन बाय आर हो जाएगा, पहला वन बाय आर, दूसरा भी ऐड किया दो बाय आर, तीसरा ऐड किया तीन बाय आर, चौथा ऐड किया चार बाय आर, पांचवा ऐड किया पांच बाय आर, और एंथ ऐड किया तो एन बाय आर. तो टोटल कितना हो गया? उल्टा कर दिया तो R by N. If these resistance were connected in series, the combination would have resistance in ohm equal to. अगर इन्हीं को सीरीज में कनेक्ट कर दिया जाए तो टोटल रेजिस्टेंस आर डैश किसके बराबर होता? एन टाइम्स ऑफ आर, इतना होता। क्योंकि सीरीज में कैसे ऐड होते हैं? पहला आर, दूसरा ऐड हो गया टू आर, तीसरा ऐड हो गया तीन आर, चार आर, पांच आर, एन ऐड होते एन इंटू आर हो जाएगा। इस प्रकार ऐसे ही होता है ना, एक दो तीन चार दस ऐड कर दिए तो दस आर, बीस ऐड कर दिए तो बीस आर, एन ऐड कर दिए तो एन आर। यहाँ से अगर मैं आर की वैल्यू निकालूं तो वो किसके बराबर हो जाएगी? एन टाइम्स ऑफ आर हो जाएगी। यहाँ से निकाल ली, यहाँ पे रख दो N into N times of R, तो ये क्या बनेगा? एन स्क्वायर इंटू आर। ये रहा उत्तर एन स्क्वायर इंटू आर।
When three identical bulb of 60 watt and दो सौ बीस दो सौ volt rating connected in series to 220 volt, यानी कि तीन बल्ब हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, और तीनों का कनेक्शन बाहर से कर दिया कितने से, 200 वोल्ट से, 200 वोल्ट सप्लाई से। The power drawn by them will be, कितनी पावर होगी, पहला 60 वाट, दूसरा भी 60 वाट, तीसरा भी 60 वाट, ठीक है। इसकी वोल्टेज भी 200, इसकी वोल्टेज भी 200 और इसकी वोल्टेज भी 200 वोल्ट, 200 वोल्ट, 200 वोल्ट, क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन है, वोल्टेज बिल्कुल सेम रहती है। तो इसका पूरे का पावर क्या होगा। अब एक बात याद रखना, सीधे से फार्मूले बता रहा हूं, जब आपके पास सीरीज होगी तो पावर का फार्मूला होगा एक बटे P is equal to one by P one, formula होगा one by P one plus one by में पी टू प्लस में वन बाय में पी थ्री, ये पावर का फार्मूला होगा। ये किसका है, सीरीज का। ये फार्मूला किसका है, सीरीज का। अगर यही पैरेलल का होता तो पावर जो पैरेलल में होगी, ये किसमें थी, सीरीज में, तो वो क्या हो जाएगी, P one plus P two plus P three. ये दोनों फार्मूले याद कर ले भाई। ये सीरीज का है, ये पैरेलल, सॉरी ये सीरीज का है, ये पैरेलल का, उल्टा चलता है भाई। ये किसका है, सीरीज का, ये किसका, पैरेलल का। सीरीज में टोटल पावर क्या होगी, one upon P one plus one upon P two plus one upon P three. अब देखिए सारे सीरीज में है तो कर दीजिए ऐड, तीन थे तो एक बटे साठ प्लस एक बटे साठ प्लस एक बटे साठ, ऐड करोगे तो क्या होगा, साठ को लिया एलसीएम, एक प्लस एक प्लस तीन, तो ये कैंसिल हो गया, हो गया एक बटे बीस, तो ये उत्तर आ जाएगा बीस वाट। इस प्रकार उत्तर हो जाएगा बीस वाट। अगर यही पैरेलल में होते तो साठ प्लस साठ प्लस साठ कितना होता है, एक सौ अस्सी वाट। तो याद रखना पैरेलल में डायरेक्ट ऐड होंगे और सीरीज में इस तरह से ऐड होंगे, ये आपको याद रखना है। कॉम्बिनेशन आपको क्या करना है, याद रखना है इनका पावर का, ठीक है भाई। Next question 49, an electrical kettle has two heating coils. एक इलेक्ट्रिकल केटल के पास दो हीटिंग कॉइल्स हैं। When one of the coil is connected to an AC source, the water in kettle boils in 10 minute. जब एक को एसी सोर्स से कनेक्ट कर दिया जाए तो कितने मिनट में वाटर बॉयल किया, 10 मिनट में वाटर का बॉइलिंग उसमें हो चुका है, ठीक है। When the other coil is used, the water boils in 40 metre. ये पहले के कारण हुआ। दूसरी कोयल जो यूज करता है तो वो हो गया 40 मिनट में बॉयल करती है, ठीक है। If both are connected in parallel, the time taken by the same quantity of water to boil will be. यानी कि कहने का मतलब यह है कि जब आपके पास, जब आपके पास एक पहली कोयल थी उसने टाइम लिया 10 मिनट, दूसरी कोयल पे वही काम करेंगे तो 40 मिनट, दोनों कोयल को पैरेलल में कर दिया तो तब कितना होगा ये पूछ रहा है। तो जब पैरेलल का कॉम्बिनेशन होता है तो टोटल टाइम पीरियड होता है एक बटे टीपी T one plus T two, इस तरह से, ठीक है भाई। ये टाइम पीरियड किसका है, पैरेलल का टाइम पीरियड है जो आपके सामने है। अगर यही सीरीज का होता तो सीरीज का टाइम पीरियड होता that is T one plus में टी टू, इस तरह से होता। तो आपको दो फार्मूले यहां भी बताए हैं, इससे पहले वाले में भी दो बताए कि सीरीज में जब पावर को ऐड करोगे one by P one, one by P two, one by P three ऐसे, और पैरेलल में ऐड करोगे तो P one plus P two plus P three. Time period के केस में सीरीज में सीधा एडिशन और पैरेलल में इस प्रकार से एडिशन। अब देखिए दोनों को पैरेलल में ऐड किया तो एक बटे दस प्लस एक बटे चालीस, एलसीएम ले लो चार सौ चालीस प्लस दस ऊपर पचास, चालीस इस तरफ दस इस तरफ पचास, कैंसिल आउट, आठ आ गया। उल्टा कर दो, उल्टा करोगे तो कितना आ जाएगा आठ मिनट, तो उत्तर क्या हो जाएगा एट मिनट। इस प्रकार से सिंपल सा तरीका बता रहा हूं। सीरीज कॉम्बिनेशन में डायरेक्ट ऐड करो टाइम को, पैरेलल में वन बाय करके, पर पावर के केस में थोड़ा उल्टा हो जाता है, पावर के केस में थोड़ा उल्टा हो जाता है, ये रहा, पावर के केस में उल्टा हो जाता है, सीरीज में वन बाय वन करके और पैरेलल की बात करोगे उसमें direct P one plus P two plus P three करके, इस तरह से। देखो ये रहा P one plus P two plus P three. ये सिंपल सी बातें आपको इसलिए बताई जा रही है क्योंकि ये क्वेश्चन यहाँ पे अगर मैं फार्मूले करने शुरू करोगे तो फिर आपको बहुत टाइम लगेगा और वो टाइम आपके पास है नहीं, क्योंकि क्वेश्चन पेपर में आपको डायरेक्ट क्वेश्चन को क्या करना होता है, क्रैक करना होता है, सोल्व करना होता है, इसलिए तो यहाँ पे हम इसको इसलिए सोल्व कर पा रहे हैं, इस तरह से हम इसको सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको पता होगा कि हीट का जो फार्मूला होता है वो किसके बराबर होता है, I square R into T, ठीक है। यहां से आपको देखने को मिलेगा अगर मैं एच बाई टी कर दूं तो ये बनेगा आई स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। रेजिस्टेंस और टाइम पीरियड का ये रिलेशनशिप है, रेजिस्टेंस और टाइम पीरियड का रिलेशनशिप है ये इस तरह से, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस और टाइम पीरियड का रिलेशनशिप मैंने आपको बताया है और ये फार्मूले आपको जो है डायरेक्ट, ठीक है भाई, ये इस प्रकार से। अगर मैं इसको थोड़ा सा आपको ये बात बताऊं ये कैसे सोल्व हो रहे हैं, तो देखिए कैसे आपको करना है। ये आपको पता है कि जो हीट होती है वो किसके बराबर होगी, that is power multiply by में टाइम। इसी प्रकार क्योंकि पावर का फार्मूला आपको पता है किसके बराबर होता है, क्यू डिवाइडेड बाय टी, यही तो होता है। क्यू मतलब किसी चीज को गर्म करना, तो हीट देनी पड़ेगी, तो क्यू जिसको आप किसके इक्विवेलेंट मानते हो, एच के इक्विवेलेंट, इसका मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया फार्मूला। अब H is equal to power हो जाएगा that is V square divided by में आर इंटू में टी, इस तरह से हो गया। अब आपको देखोगे कि रेजिस्टेंस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके आ रहा है, टी के आ रहा है। अब रेजिस्टेंस ऐड कैसे होते हैं सीरीज में, that is R one plus R two, तो उसी प्रकार टाइम पीरियड भी सीरीज में कैसे ऐड हो जाएगा, T one plus T two. Parallel में कैसे ऐड होगा? One by R one plus one by R two, तो टाइम पीरियड भी one by T one plus one by T two, क्योंकि दोनों के दोनों क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। पर इस केस में आप ये हीट का फार्मूला नहीं लगा सकते, ये आपके सामने रहा ये वाला, क्योंकि आपको यहाँ पे पावर का इंक्लूड करना है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल जो हीटिंग कॉइल्स होती हैं उनके पास अपनी खुद की पावर होती है। देखो ये हीट तो कब पैदा हो रही है? ये हीट तब पैदा हो रही है जब उस सर्किट में से हम किसी करंट को पास कर रहे हैं तब, पर उस हीटिंग कॉइल के पास खुद की पावर होती है, तो उस पावर के हिसाब से हम काम कर रहे हैं, जिसके कारण हम ये फार्मूला बना पा रहे हैं। इसलिए मैं आपको डायरेक्टली कह रहा हूं कि ये फार्मूले आपको याद रखने हैं। इस फार्मूले के हिसाब से आप नहीं चलोगे, इसके हिसाब से चलोगे तो उत्तर गलत निकाल दोगे, क्योंकि उसको एसी सोर्स से कनेक्ट किया तो उस कोयल की खुद की कोई ना कोई पावर थी, उसका हमने यहां पे यूज करना है। अगला, in n equal resistor, n equal, n equal resistor are first connected in series and then connected in parallel. What is the ratio of maximum to minimum resistance? अब देखिए जब सीरीज में कनेक्ट होंगे तो उनका रेजिस्टेंस मैक्सिमम ही तो होगा। सीरीज में जो रेजिस्टेंस होता है मैक्सिमम और पैरेलल में मिनिमम। एक क्वेश्चन अलग से भी बनता है, पूछ सकता है आपसे कि मैक्सिमम रेजिस्टेंस कहां होता है सीरीज में और मिनिमम कहां होता है पैरेलल में। तो एक का रेजिस्टेंस आर है तो एन का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा एन आर। ठीक है, ये किसका होगा कॉम्बिनेशन? सीरीज का। अब करते हैं पैरेलल का। देखिए पैरेलल का पहले का रेजिस्टेंस वन बाय are, दूसरे का रेजिस्टेंस वन बाय are, तीसरे का रेजिस्टेंस वन बाय are, ऐसे ऐसे ऐड करते चलोगे तो एन का रेजिस्टेंस कितना एन बाय are. Total निकालोगे तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में कितना हो जाएगा आर बाय एन। अब मैक्सिमम तो हो गया वो जिसको आर मैक्सिमम कहोगे, और मिनिमम हो गया ये जिसको आर मिनिमम कहोगे। मैक्सिमम है एन इंटू are और मिनिमम है आर बाय एन। आर से आर कैंसिल किसके बराबर होगा रेशियो? एन स्क्वायर के बराबर होगा। तो ये एन स्क्वायर है भाई, ऊपर स्क्वायर चढ़ाना था, ये नीचे ही रह गया, एन स्क्वायर ये है। Question number 51, a set of n equal resistor, n equal resistor है ऑफ वैल्यू आर ईच, प्रत्येक की वैल्यू क्या है R, are connected in series to battery of EMF E and internal resistance R. The current drawn is I, उसका जो करंट ड्रॉन है वो आई है। Now then N resistor are connected in parallel to the same battery, then current drawn from the battery becomes 10I. The value of N is. सबसे पहले एन रजिस्टर को सीरीज में जोड़ा, देखिए एन रजिस्टर को सीरीज में जोड़ दिया, मान लिया जाए ये एन रजिस्टर थे जो सीरीज में जोड़ा, प्रत्येक का रेजिस्टेंस आर है तो सभी का मिला के रेजिस्टेंस कितना हो गया एन इंटू are, इतना ही तो होगा। एक का रेजिस्टेंस आर है, एन को सीरीज में जोड़ा तो R plus R plus R plus ऐसे करते करते कितना होगा एन आर। सीरीज में connect battery of EMF E and internal resistance R. अब इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया गया जिस बैटरी का ईएमएफ ई है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है आर।
इंटरनल रेजिस्टेंस भी कैपिटल आर ही है भाई, इंटरनल रेजिस्टेंस भी क्या है, कैपिटल आर है। The current drawn is I, इसका करंट कितना है, आई के बराबर, तो आई के बराबर है तो कितना निकालोगे, that is EMF. Voltage का फार्मूला आई इंटू आर, और आई निकालोगे तो वी बाय आर, वी की वैल्यू क्या है, ई के बराबर, आर कितना हो गया टोटल, एन आर ये आर ये, तो टोटल कितना हो जाएगा एन आर प्लस में आर। यहां से करंट को सिंप्लीफाई करोगे तो ई डिवाइडेड बाय में आर को लिया कॉमन, अंदर बचेगा एन प्लस वन, ये करंट आ गया। अब इनको पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, अब पैरेलल में कनेक्ट किया, पहला वन बाय आर, दूसरा भी वन बाय आर, ऐसे करते करते एंथ में कितना हो जाएगा एन बाय आर। उल्टा करोगे तो पैरेलल कॉम्बिनेशन का टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा आर बाय एन। ये बार बार मैं करके दिखा रहा हूं कि जब आप पहले का, दूसरे का, तीसरे का, चौथे का जोड़ोगे, दस है तो दस बाय आर और एन है तो एन बाय आर पैरेलल में, और सीरीज में होता तो एन आर, ठीक है। अब इन सभी का पैरेलल कॉम्बिनेशन था और पैरेलल कॉम्बिनेशन का रेजिस्टेंस हो गया आर बाय एन। फिर से इसको एक बैटरी और ईएमएफ से जोड़ा जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस आर है और ईएमएफ ई है, पर अब की बार करंट बन गया टेन आई, टेन आई। तो करंट कितना बन गया टेन आई, ईएमएफ कितनी है ई, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है आर बटे एन प्लस में आर। हमें एन की वैल्यू बतानी है, हमारे पास आई की वैल्यू है, ये सेम आई है, दोनों सेम है ये आई, देखो टेन आई और आई दोनों सेम है, ये भी सेम है, बिल्कुल दोनों सेम है। तो इस आई की वैल्यू यहां रख दो, तो दस गुणा में आई, ये रहा I, E divided by R into N plus one is equal to E divided by, दोनों जगह से आर को कॉमन लिया, नीचे एन को एलसीएम ले लिया, ऊपर आ जाएगा वन प्लस एन। ई से ई कैंसिल, आर से आर कैंसिल, यहां पे क्या होगा देखिए अब आगे, एन प्लस वन से N plus one cancel, N जाएगा ऊपर तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी दस हो जाएगी, तो कितना उत्तर आएगा दस उत्तर आएगा। इस तरह से सिंप्लीफाइड सर्किट को करके और आपको सोल्व करना, जो स्टेटमेंट बोल रहा है वो काम हम करना और कुछ नहीं करना। अगला question, the internal resistance of 2.1 volt cell which gives a current of 0.2 ampere through a resistance of 10 ohm is, current कितना दे रहा है 0.2 एम्पियर और रेजिस्टेंस कितना है 10 ओम, और the internal resistance of 2.1 volt, ये देख लेना भाई, यहां पे मुझे लगता है कोई ना कोई दिक्कत है, इसको मैं मान लेता हूं 2.1, वोल्ट। अभी उत्तर नहीं मिलेगा तो इसका मतलब अलग बात ही मान के चल लेते हैं। Which gives current of point two ampere, resistance of दस ओम। इंटरनल रेजिस्टेंस बताना है हमें किसका, 2.1 वोल्ट सेल का। अब देखिए आपके पास एक रेजिस्टेंस है, ये रहा, और इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया इस तरह से, और इस बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस है आर और इसका रेजिस्टेंस है 10 ओम, तो टोटल रेजिस्टेंस कितना बन गया, 10 प्लस आर। इसमें से करंट कितना जा रहा है, 0.2 एम्पियर, वोल्टेज ये रही, तो V is equal to I into total resistance that is 10 plus R। ठीक है, वोल्टेज कितनी है 2.1 बटे में करंट कितना है 0.2 इज इक्वल टू 10 प्लस में आर। सोल्व करोगे तो इक्कीस बटे दो इज इक्वल टू दस प्लस आर. आर को सोल्व किया तो 10 को माइनस कर दो, तो इक्कीस बटे दो माइनस दस इज इक्वल टू आर, ऐसे हो जाएगा। तो ये हो जाएगा बीस, एक बटा दो मतलब पॉइंट पांच, पॉइंट पांच हो। ठीक है, इसको 2.1 मान के सोल्व किया भाई, NEET2013 में आया हुआ प्रश्न है। Next question, a cell having EMF E, एक सेल है जिसका ईएमएफ ई है और internal resistance R is connected across variable external resistance. ठीक है, एक सेल है जो वेरिएबल एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से कनेक्ट है, इस तरह से कनेक्ट है, यही तो बोल रहा है। As resistance R is increase the plot potential difference V across R is given by. इस सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, इसका ईएमएफ ई है, हमें किस किस के बीच ड्रॉ करना है, वी और आर के बीच सिचुएशन ऐसी बना दी। ठीक है, यही तो कह रहा है पूरी सिचुएशन। अब सोचिए बात, अब एक बात सोचिए, वी क्या होगा, वी क्या है इस सेल के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस। ठीक है, और दूसरी बात, इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर I current जा रहा है तो कितना ड्रॉप होगा, वो होगा V is equal to I into R का ड्रॉप, यही तो होगा। अब बात सोचिए, अगर इस पूरे सर्किट में से करंट I घूम रहा है तो इस आर रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो V potential drop होगा वो कितना होगा, I into are के बराबर होगा, इतना। और इस पूरे सर्किट का करंट कितना होगा, पूरे सर्किट का करंट होगा पूरे सर्किट की EMF divided by total resistance R plus small r, that is R plus small r, that is total resistance. तो यहां पे V is equal to I की वैल्यू रखेंगे तो E डिवाइडेड बाय में R प्लस आर और ऊपर क्या रहेगा, आर रहेगा। ठीक है, हमने इसका ड्रॉप ले लिया, इसका ड्रॉप क्या होता है, I इंटू आर। अब आगे देखिए, इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, E डिवाइडेड बाय में आर प्लस आर और इसके बटे में आर। इस आर को नीचे उतार दिया, इस आर को नीचे उतारते इक्वेशन क्या बनेगी, that is E divided by में आर बाई आर प्लस में आर बाय में आर। इस एक से एक कैंसिल, तो वी की वैल्यू क्या बन गई, that is E divided by में वन प्लस आर बाय में आर।
ठीक है, ये आर अगर रफली बात करें, रफली बात करें, इस वन को नेग्लेक्ट कर दे तो आर ऊपर जाएगा, मतलब वी क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर, मतलब जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ेगी वैसे वैसे रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेजिस्टेंस के बढ़ने के साथ साथ वोल्टेज बढ़ेगी, और कब तक बढ़ेगी, जब तक उसकी वैल्यू मैक्सिमम ना हो जाए। जैसे ही मैक्सिमम होगी वो कांस्टेंट होगी। अब देखो जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ रही है वैसे वैसे बढ़ रही है, जैसे जैसे रेजिस्टेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे वोल्टेज बढ़ रही है, और एक टाइम पे जाके क्या होगी, कांस्टेंट वैल्यू बढ़ के कांस्टेंट के बराबर हो जाएगी। क्यों कांस्टेंट के बराबर हो जाएगी, देखिए अगर मैं इस आर को, इंटरनल रेजिस्टेंस आर को जीरो रख दूं तो वी की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, ई के बराबर हो जाएगी। देखो आर को जीरो तो ये पूरा फैक्टर कितना, जीरो, तो वी किसके बराबर होगा, ई, दैट इज ई, ये रहा ई, इसके बराबर हो गया। तो तब तक बढ़ेगी, ये ग्राफ नहीं हो सकता, ये तो डिक्रीजिंग है, ये भी डिक्रीजिंग है, ये हो सकता पर ये नहीं हो सकता क्योंकि वी की वैल्यू एक बार ई के बराबर हो जाएगी। कौन कह रहा है, ये कह रहा है, ये कह रहा है, ये जो आपके सामने रिलेशन बना है ये, जब आर जीरो हो जाएगा मतलब इस बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा, तब ऐसा हो जाएगा, ये इसने बोला है। तो तीसरा सी वाला उत्तर इसका हो जाएगा। A current of दो ampere flows through a दो ohm resistor when connected across a battery. देखिए जब एक दो ओम के रजिस्टर के अक्रॉस एक करंट ऑफ दो एम्पियर फ्लोज थ्रू दो ohm resistor when connected across a battery, कितने का current, that is two ampere का करंट, ठीक है। The same battery supplies a current of point पांच एम्पियर, सेम बैटरी पॉइंट पांच एम्पियर करंट को सप्लाई कर रही है, सेम बैटरी है भाई, इसका भी वोल्ट तो इसका भी, भी वोल्ट, ठीक है। कितना एम्पियर करंट, पॉइंट पांच एम्पियर करंट को सप्लाई कर रही है। When connected across nine ohm, अगर ये नौ ओम के अक्रॉस कनेक्ट है तो दो ओम के अक्रॉस कनेक्ट है तो दो एम्पियर, नौ ओम के अक्रॉस है तो पॉइंट पांच एम्पियर, ऐसे बोल रहा है। The internal resistance of battery is, अब इनका इंटरनल रेजिस्टेंस, क्योंकि बैटरी सेम है तो इंटरनल रेजिस्टेंस भी सेम रहा होगा। आपके साथ खेल रहा, आपके माइंड के साथ खेल रहा है, कैसे खेल रहा है देखिए। अब अगर हम करंट की बात करें तो करंट किसका होगा, total voltage of battery divided by total resistance. इसका कितना होगा, दो इसका और आर इसका, तो टोटल हो गया दो प्लस आर, और इसके अंदर से करंट कितना है, दो एम्पियर का। इसकी बना लो, वी तो वी रहेगा, टोटल हो जाएगा नौ प्लस आर रेजिस्टेंस, और इसका जो हमारे पास करंट है वो है एक बटा दो एम्पियर, पॉइंट पांच को एक बटा दो रख दिया। यहां से वी निकालो, यहां से वी निकालो, इक्वेट कर दो। यहां का वी क्या होगा, यहां का वी दो प्लस आर गुणा में दो इज इक्वल टू वी होगा इसका, तो यहां पे कर दिया दो प्लस आर इसके मल्टीप्लाई बाय में टू इज इक्वल टू, ये क्या होगा, नौ प्लस आर बटे दो, दैट इज नौ प्लस आर भाग में दो, क्योंकि वी तो दोनों में सेम है इसलिए। तो ये ऊपर जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ प्लस में चार आर इज इक्वल टू नौ प्लस आर, इस तरह से होगा। अब इस आठ को लेके आओ इस तरफ और आर को लेके आओ इस तरफ, तो ये हो जाएगा चार आर माइनस आर, इधर हो जाएगा नौ माइनस आठ इज इक्वल टू एक। चार आर में से आर गया तो ये कितना बचेगा, तीन आर इज इक्वल टू एक। सिंप्लीफाई करके आर निकालोगे तो एक बटा तीन ओम, वन बाय थ्री ओम ये हो जाएगा। तो सिंप्लीफाई सा करना है। देखो मैं यहाँ पे बार बार आपको एक बात बता रहा हूं, और वो क्या कर रहा हूं कि मैं जब भी करता हूं डायग्राम बना लेता हूं। इसने दो सिचुएशन बोली, दोनों का डायग्राम बना लिया। दोनों का डायग्राम बनाते मेरे ध्यान में आया यहां से करंट निकाल लो, यहां से करंट निकाल लो, दोनों जगह से जब करंट निकाल लिया तो हमारा काम बन गया, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसलिए हमने क्या किया, दोनों जगह से करंट को हमने फाइंड आउट कर लिया। दोनों जगह से करंट को फाइंड आउट कर लिया तो दोनों जगह से डिवाइड भी कर लिया। डिवाइड करते ही हमारे पास आ गया उत्तर। तो मैं बार बार ये कहता हूं कि समर्पण चाहिए, हौसलों से उड़ान होती है, तो मीत आपका मछली के जैसा होना चाहिए जो पानी सूखने से मर जाती है, चिड़िया की तरह नहीं जो पानी सूखने पे उड़ जाती है। तो इसलिए आपको मीत जो है मछली के जैसा रखना पड़ेगा, धैर्य बना के रखना पड़ेगा। लंबा टाइम है, मुझे पता है, मैं भी आपके साथ लगा हुआ हूं, संघर्ष कर रहा हूं। तो अपने दोस्तों के साथ शेयर, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, सब आपके लिए कर रहा हूं। Next, for a cell terminal potential difference is 2.2 volt, जिसका टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस कितना है भाई, 2.2 वोल्ट के बराबर है। When circuit is open reduces to eight, one point eight volt. When cell is connected across a resistance of 5 ohm, determine the internal resistance of cell. अब क्या कह रहा है देखो, समझो, cell of terminal potential difference is 2.2 volt, कितने का है, 2.2 वोल्ट का है। व्हेन सर्किट इज ओपन, जब सर्किट ओपन होता है तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस को ईएमएफ कहते हैं। डेफिनेशन याद करो, अगर सर्किट ओपन है तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस को ईएमएफ कहते हैं, अगर सर्किट क्लोज्ड है तो उसी का नाम क्या बन जाता है, वोल्टेज। अब क्या कह रहा है, and reduces to 1.8 volt when cell is connected to resistance of 5 ohm. जब उसको क्लोज कर दिया गया तो ये वोल्टेज बन जाती है और 1.8 वोल्ट बन जाता है। ठीक है, अब देखिए 5 ओम से कनेक्ट हो गया और ये हमारे पास बैटरी हो गई और इसका जो रेजिस्टेंस है इंटरनल वो आर के बराबर है। ठीक है, और इसका ईएमएफ कितना है 2.2 और इसके अक्रॉस वोल्टेज का ड्रॉप कितना 1.8 का। The internal resistance of a cell, cell का इंटरनल रेजिस्टेंस हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले करंट निकालो। करंट किसके बराबर होगा, EMF of cell divided by my total resistance, यही तो होगा, मतलब टोटल रेजिस्टेंस। ईएमएफ सेल की कितनी है, 2.2, Total resistance कितना है, पांच ओम प्लस आर, ये रहा, ठीक है, इस प्रकार से हो गया। अब आगे क्या करना पड़ेगा, फार्मूला लगाओ V is equal to I into R का। V is equal to I R का फार्मूला इस सिचुएशन में इसके लिए अप्लाई कर दो, ठीक है। जब आप इसके लिए अप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आएगा, देखिए V is equal to I into R, voltage कितनी है एक पॉइंट आठ, करंट कितना है ये रहा, देखो ये निकाला, that is two point two divided by में फाइव प्लस में आर मल्टीप्लाई बाय में रेजिस्टेंस कितना पांच का, ठीक है। अब केवल केवल आपके पास आर एक वेरिएबल बच गया, आप इसको सोल्व कर सकते हो इक्वेशन को, और आपके सामने उत्तर दिए हैं वो आपके को मिल जाएंगे। इसको सोल्व करके मैं भी निकाल के दूंगा तो वही इस वीडियो का टाइमिंग बढ़ेगा, फिर आपको लगेगा कि इतना लंबा लेक्चर कैसे, तो इसलिए आपको इसको सोल्व कर सकते हो, सिंपल है। जो मुश्किल कैलकुलेशन है मैं उसको सोल्व करके भी दिखा देता हूं आपको। एक कार बैटरी ऑफ ईएमएफ बारह वोल्ट, एक कार की बैटरी है जिसका ईएमएफ कितना दे रहा है बारह वोल्ट के बराबर, एंड इंटरनल रेजिस्टेंस, जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर से डिनोट करते हैं, वो है पांच गुणा दस की शक्ति माइनस दो ohm. Receives a current of साठ एम्पियर, कितने का करंट रिसीव कर रहा है साठ एम्पियर का, ठीक है। From external source the terminal potential difference of battery is. अब एक बात सोचिए, ये साठ एम्पियर का करंट एक्सटर्नल सोर्स से ले रहा है, मतलब केस किसका हो गया, चार्जिंग का केस हो गया। बच्चा पार्टी ध्यान देना, चार्जिंग का केस हो गया। आपको पता होना चाहिए EMF is always greater than V से, बट एक केस ऐसा है जिसमें V greater than E से हो जाता है, और वो केस किसका होता है, चार्जिंग का केस होता है। जैसे आपके घर में इन्वर्टर बैटरी है, लाइट जाने के बाद इन्वर्टर काम कर रहा है, जब इन्वर्टर काम कर रहा है तो जो इन्वर्टर की बैटरी के अंदर सेल्स लगे हुए हैं उनका ईएमएफ ज्यादा है और वी वोल्टेज क्या है, कम है, तो आपकी सप्लाई हो रही है। जैसे ही लाइट आ चुकी है तो अब आपकी जो इन्वर्टर की बैटरी चार्ज होना शुरू होगी, और वो कब होगा, वो तभी पॉसिबल आएगा जब सेल्स का ईएमएफ कम हो और बाहर की वोल्टेज ज्यादा हो, तभी तो उसको चार्ज कर पाएंगे, क्योंकि ज्यादा वाला कम को देगा, कम वाला ज्यादा को कैसे देगा। अगर किसी को हजार रुपए देने हैं तो आपके पास होने चाहिए हजार, अगर आपके जेब में पैसा एक भी नहीं है तो आप कैसे हजार रुपए दे दोगे किसी को। इसलिए जिसके पास ज्यादा होगा तब वो दे पाएगा। तो एक केवल केस होता है चार्जिंग का, जब ज्यादा हो वोल्टेज ईएमएफ से, तो याद रखना। अब इसने इनडायरेक्टली बोल दिया कि एक्सटर्नल सोर्स से ले रहा है, मतलब चार्जिंग का केस है, और चार्जिंग के केस में वी बड़ा होता है किससे, I into R. Generally formula क्या होता है, that is E is equal to V minus I into R, ऐसे होता है। That is sorry उल्टा लिख दिया भाई, फार्मूला लिख दिया मैंने उल्टा। जनरली केस होता है that is V is equal to E minus I into R. जब ये I R इस तरफ आएगा तो E क्या हो जाएगा, V प्लस I R, यानी कि V में कुछ ऐड करोगे तभी E मिलेगा, तो मतलब E बढ़ा। अब इस केस में क्या होगा, E में कुछ ऐड करने से I R ऐड करने से V मिला, मतलब V बड़ा हो गया। ये फार्मूला लगेगा, अब ये नहीं लगेगा। तो EMF कितनी दे रखी है, 12, ठीक है, EMF कितनी है 12, प्लस करंट कितना है 60 एम्पियर, और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है 5 गुणा 10 की शक्ति माइनस दो, तो ये हो जाएगा साठ पंजे तीन सौ into ten to power minus two, इससे कैंसिल आउट होके ये गया तो 3 बचा 12 और 3 15, तो उत्तर कितना हो जाएगा 15, आंसर इज 15 वोल्ट। अगला question, the internal resistance of cell of EMF 2 volt is, जिस सेल का ईएमएफ 2 वोल्ट है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस 0.1 ओम के बराबर है। It is connected to a resistance of 3.9 ohm. किससे कनेक्ट कर दिया गया, एक ऐसा रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू है 3.9 ohm. The voltage across the cell, cell के अक्रॉस वोल्टेज क्या होगी, मतलब आपका एक रेजिस्टेंस है जो 3.9 ओम का है, उसको कनेक्ट कर दिया एक बैटरी से जिसका ईएमएफ है 2 वोल्ट और जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस है ये, ठीक है। अब आप इसमें करंट निकाल लीजिए, करंट की वैल्यू क्या होगी, ई बाय दैट इज 2 बटे में टोटल रेजिस्टेंस 3.9 प्लस 0.1 कितना हो जाएगा 4, तो करंट कितना आ गया 1/2 एम्पियर। सभी को निकालना आता होगा करंट क्या है, करंट का फार्मूला होता है ई बाय, करंट का फार्मूला होता है ई डिवाइडेड बाय में आर प्लस में स्मॉल आर, टोटल रेजिस्टेंस। तो हमने करंट निकाल लिया 1/2। अब क्या बता रहा है, voltage is equal to I into R, यही। अब 1/2 करंट, रेजिस्टेंस कितना है 3.9, तो इसको सोल्व करोगे तो उत्तर जो आएगा वो आपके पास देखिए कितना आएगा, अ, 1.95 इतना, ठीक है। देखो दो पंजे दस जीरो एक दो अठारह उन्नीस दो और एक तीन, तीन पॉइंट नाइन, तो ये उत्तर आ जाएगा इसका, ठीक है। दूसरे तरीके से भी आप इसको सोल्व कर सकते हो, उसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसके लिए भी आपको करंट की ही जरूरत पड़ेगी। जैसे कि कौन सा, that is V is equal to E minus I into R, बताया था। ईएमएफ कितनी दे रहा है 2 वोल्ट, करंट अभी अभी निकाला कितना 1/2, रेजिस्टेंस कितना है 0.1, इंटरनल वाला है इसके साथ तो 0.1, जब 0.1 बाई टू को इसमें से माइनस करोगे तो कितना बचेगा 1.95 वोल्ट। तो उत्तर तो यही आना चाहे आप इस मेथड से कर लीजिए चाहे आप इस मेथड से कर लीजिए, कोई भी मेथड आप अपनाइए आंसर सेम रहेगा, गलत नहीं होता।
58, a battery of EMF 10 volt, internal resistance 0.5 ohm is connected across a variable resistance. देखिए वेरिएबल रेजिस्टर आर से कनेक्ट है एक बैटरी, और जिस बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस भी दे रखा है। बैटरी का ईएमएफ कितना है, 10 वोल्ट है, उसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, दैट इज स्मॉल आर, वो दे रखा है 0.5 ओम, ठीक है। Is connected across a variable resistor R, इस वेरिएबल रेजिस्टर से क्या है, कनेक्टेड है। जब इस वेरिएबल रेजिस्टर से कनेक्टेड है, the value of R for which power delivered it is maximum. देखो क्वेश्चन को बदल दिया, क्वेश्चन में आपको समझने की जरूरत है क्या कह रहा है, यानी कि जब इसके अंदर पावर जो है मैक्सिमम के बराबर होगी तो उस रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी, ये पूछ रहा है, ठीक है। अब एक बात याद रखना, पावर जो मैक्सिमम होती है तब जब इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के बराबर हो जाए, सीधी सी बात। पावर कब मैक्सिमम होती है, whenever internal resistance is equal to external resistance then power is maximum. अब इंटरनल रेजिस्टेंस 0.5 है, जब एक्सटर्नल भी 0.5 होगा तो पावर उसकी मैक्सिमम होगी, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.5 ओम। कुछ करने की जरूरत नहीं। और वो मैक्सिमम पावर होगी कितनी, उसकी वैल्यू कितनी होगी, that is power maximum is V square divided by total resistance, कितना है, R plus R, that is R plus R, ये हो गया टोटल रेजिस्टेंस, ठीक है। अब आर प्लस आर को क्या कर दो आप, आर को इस आर के इक्वल कर दो, तभी तो मैक्सिमम होगा। मैक्सिमम होगा तो कितना हो जाएगा, वी स्क्वायर डिवाइडेड बाय में टू आर, इसके बराबर हो जाएगा, यानी कि दोनों की वैल्यू इक्वेट कर दो तब तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा 0.5 ohm. Next question, 10 identical cell connected in series are needed to heat a wire of length 1 meter and radius by 10 degree Celsius in time T. 10 identical हैं भाई, 10 के 10 आइडेंटिकल हैं। आइडेंटिकल का मतलब, तो ये क्वेश्चन जो है कर्नाटका NEET 2023 में आया हुआ है। और 10 degree Celsius in T, how many cells will be required to heat the wire of length 2 metre of same radius by same temperature in time T. यहां पे रेडियस आर, ये रेडियस आर दे रखी है स्मॉल आर, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए ये आपसे पूछ क्या रहा है, ये पूछ रहा है कि 10 आइडेंटिकल सेल है जिसको हीट ऑफ वायर इतना है, तो how many cells will be required, कितने सेल्स की रिक्वायरमेंट होगी same radius by same temperature in time T के अंदर, ठीक है। तो 10 आइडेंटिकल सेल सबसे पहले सीरीज में कनेक्ट है, तो सभी का इक्वल बना के ईएमएफ कितना हो जाएगा, 10 ई। एक सेल का ईएमएफ ई तो 10 का 10 ई, क्योंकि ईएमएफ सीरीज के अंदर डिवाइड होता है तो एक का ई, दूसरे का मिला के 2 ई, तीसरे का 3 ई, तो 10 का क्या हो जाएगा 10 ई।
अब पावर जो होती है वो किसके बराबर होती है, that is Q divided by में टी के बराबर, ठीक है। अब पावर इंटू टी करेंगे तो क्या हो जाएगा, क्यू के बराबर हो जाएगा। और क्यू की वैल्यू क्या है, एम एस डेल्टा टी, क्योंकि हमें क्या लेना है, टेम्परेचर, क्योंकि टेम्परेचर का जिक्र कर रखा है इसलिए टेम्परेचर लेना पड़ेगा। पावर का फार्मूला क्या होता है, वी स्क्वायर बाय आर, तो वी यहां पे कितना है, दस ई, तो दस ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में रेजिस्टेंस हो गया आर, ठीक है, रेजिस्टेंस हो गया R is equal to M into S, और चेंज इन टेम्परेचर कितना है, चेंज इन टेम्परेचर हमारा है डेल्टा टी 10 डिग्री सेल्सियस, और मल्टीप्लाई बाय टी भी था, देखो पावर के साथ टी का मल्टीप्लाई, ये, ये टी ये रहा, ठीक है, हो गया। अब क्या कह रहा है कि हाउ मेनी सेल्स, अब एक बात सोचो, सीरीज नीडेड टू हीट, जिसका देखिए रेजिस्टेंस का फार्मूला क्या हो गया, rho L divided by A, ये हो गया, ठीक है, ये हो गया, जिसकी लेंथ कितनी है, 1 मीटर है, और रेडियस कितनी है, पाई आर का स्क्वायर। अब क्या कह रहा है कि केवल लेंथ को डबल किया है, बाकी सारे सेम है। ये कह रहा है ना कि रेडियस भी सेम है, रेडियस सेम है मतलब अब उसका एरिया चेंज नहीं किया, हमने वैसा ही टुकड़ा ला के उसके आगे जोड़ा। दो तरीके से डबल हो सकता है ना, एक तो उसको पकड़ के खींच दे, पकड़ के खींच दे तो वॉल्यूम को सेम करना पड़ेगा जो स्टार्टिंग में क्वेश्चन किया है। अगर उसके सामने सेम टुकड़ा ला के जोड़ दिया तो अब वॉल्यूम पे फर्क ही नहीं पड़ा क्योंकि रेडियस अगला सेम बोल रहा है। तो नया जो रेजिस्टेंस हो जाएगा are to, वो किसके बराबर होगा, लेंथ को डबल कर दिया। देखो वायर लेंथ 2 मीटर, पहले 1 मीटर थी 2 मीटर, तो यहाँ पे 2 मीटर हो गया, तो रेजिस्टेंस नया कितना हो जाएगा टू are, पहले वाला आर था तो नया टू आर। अब मान लिया जाए how many cells be required heat the wire of length 2 metre, मान ले एन सेल की रिक्वायरमेंट हो गई, तो टोटल ईएमएफ कितना हो गया, एन टाइम्स ऑफ ई। बात समझिए, जब उस वायर की लेंथ 1 मीटर थी तो उसका रेजिस्टेंस था आर, लेंथ को डबल किया तो रेजिस्टेंस हो गया टू आर. क्यों? क्योंकि रेडियस सेम है, एरिया पे कोई फर्क नहीं पड़ा, अगले ने ये बोला है। तो हमने क्या किया, power is Q by T, P की टी से मल्टीप्लाई क्यू, जो कि हो गया M S delta T. Power थी दस ई, तो दस ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में आर गुणा टाइम। पावर का फार्मूला पता होगा ना सभी को, वी स्क्वायर बाय आर होता है। तो ये इक्वेशन बन गई। अब दूसरे केस में जब हमारा जो रेजिस्टेंस है वो टू आर हो गया, तो नई पावर बन गई एन इंटू ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में नया रेजिस्टेंस कितना टू आर मल्टीप्लाई बाय में टाइम क्या हो गया T is equal to M S गुणा में टेन, ठीक है, same temperature in time T. कहता क्या है, 1 मीटर लेंथ का एक वायर है, उसके 10 डिग्री सेल्सियस को टेम्परेचर बढ़ाने के लिए हमने 10 सेल को सीरीज में जोड़ दिया। अगर उसी टुकड़े का लेंथ डबल कर दूं 2 मीटर, तो कितने सेल की रिक्वायरमेंट होगी सेम टेम्परेचर बढ़ाने में सेम टाइम में। तो ये जो एम एस डेल्टा टी है दोनों तरफ से इक्वल है, तो ये पार्ट भी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। अगर ये पार्ट भी इक्वल हो जाएगा तो हम क्या कह सकते हैं कि दैट इज टेन ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में R into T is equal to this एन स्क्वायर ई का स्क्वायर डिवाइडेड बाय में two R multiply by T. T से टी कैंसिल, आर से आर कैंसिल, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर, ये क्या बचेगा सौ is equal to N square divided by दो। अब इसको सिंप्लीफाई करो, फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, एन स्क्वायर बाय में टू आर। अब देखिए फर्दर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या है, दस का स्क्वायर सौ, तो एन को सोल्व करो, एन को सोल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, दस गुणा में दो इज इक्वल टू किसके बराबर होगा, एन के बराबर। तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी। तो उत्तर क्या आएगा हमारे पास, ट्वेंटी। ठीक है, तो यहाँ पे तो एक हमने मिस्टेक कर दी भाई, देखो कहीं ना कहीं मिस्टेक हुई है कुछ ना कुछ, क्योंकि हमारे पास जो ये है, ये जो आपका जो है एन गुणा मतलब ये आ रहा है दो सौ आ रहा है, तो दो सौ का तो रूट करेंगे तो रूट आएगा तो गलत हो जाएगा, नहीं ऐसे थोड़ी ना सोल्व होगा, ये तो मैथ को ही गलत कर देंगे हम फिर। इसका मतलब हमने कहीं ना कहीं मिस्टेक की है, और वो मिस्टेक क्या रही है देखो, चेक करो क्वेश्चन को, चेक करो। हाँ मास देखो भाई, मास भी तो डबल हो जाएगा ना, टू एम के बराबर हो जाएगा। जब उसकी लेंथ को बढ़ा दोगे तो ध्यान ये बात तो दिया ही नहीं, लेंथ को बढ़ाओगे तो जो नया मास होगा वो भी तो डबल होगा, तो यहाँ मास कितने टाइम्स हो जाएगा, टू टाइम्स हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब देखिए अब हम क्या करेंगे, मास भी तो डबल होगा, अब ये नहीं करना हमें, ये नहीं करना क्योंकि मास भी तो डबल हो जाएगा ना, क्योंकि अगर उतनी ही लेंथ के कंडक्टर को जोड़ रहे हो तो उसका मास भी डबल होगा, तो मतलब फार्मूला ये बना। अब एम एस टेन की वैल्यू है ten E square R into T, जो इसकी जगह पुट कर दो, तो यहां बचा N square E square into T divided by में two into R is equal to two times multiply by M S ten. M S ten की वैल्यू है ten E square by R, ten का स्क्वायर कितना सौ इंटू ई का square into T divided by R. R से आर कैंसिल, ई स्क्वायर से ई स्क्वायर, टी से टी कैंसिल, ये दो पर आएगा तो दो दूनी चार गुणा सौ चार सौ। अब बनी है बात N square is equal to चार सौ और एन की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास बीस। तो उत्तर अब आएगा बीस। पहले हमने इसका मैथमेटिकल कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दी, हमने क्या छोड़ दिया, मास, क्योंकि अगर किसी कंडक्टर की लेंथ को उतना ही जोड़ के आगे जोड़ दिया, क्योंकि रेडियस सेम कब रहेगी, जैसे कि ये पेन है, इस पेन को एक तो खींच के डबल करूं और एक इसके सामने जोड़ दूं, तो मास डबल होना, तो मास डबल हो गया, तो वही मास तो डबल किया है इन्होंने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी देखिए, two batteries one of EMF अठारह वोल्ट, एक का ईएमएफ आपके सामने है अठारह वोल्ट एंड एक का EMF 18 volt and internal resistance 2 ohm and other of EMF 12 volt, internal resistance 1 ohm. लिख रखा है 1 ओम इसका, 2 ओम इसका है। Are connected as shown, the voltmeter we record reading. कैसे? देखो अगर इसका इंटरनल रेजिस्टेंस 0 होता तो ये 18 वोल्ट और ये वी वोल्ट पैरेलल में है, तो क्या शो करता रीडिंग? 18 वोल्ट ही शो करता। पर ये पैरेलल में होने के बावजूद इनके पास रेजिस्टेंस है। सिचुएशन कैसी है? एक रेजिस्टेंस ये, बैटरी ये, दूसरा रेजिस्टेंस ये, बैटरी ये, इस तरह से है। 18 वोल्ट की, 12 वोल्ट की, 2 ओम का, 1 ओम का रेजिस्टेंस है तो करंट निकाल लो। करंट कैसे निकालोगे? 18 वोल्ट ये, 12 वोल्ट ये, सेम कनेक्शन है तो घट जाएगा, 6 वोल्ट बचेगा। टोटल रेजिस्टेंस 3, करंट कितना? 2 एम्पियर का। ठीक है, किसी को नहीं लगाना आता तो घूम जाओ किसमें? एम्पियर सर्किटल लॉ में। एम्पियर सर्किटल लॉ क्या कहता? आपकी अपनी कन्वेंशन बना सकते हो आप, मैं अपनी बनाने के लिए बता रहा हूं आपको। जब मैं इस सर्किट में ऐसे घूमा, मान लिया 18 वोल्ट की बैटरी से करंट चलेगा, हमेशा बड़ी बैटरी से करंट चलता है, हमेशा बड़ी बैटरी से जो है वो करंट चलता है, तो हमने बड़ी बैटरी से चला दिया 18 वोल्ट की बैटरी से, 18 वोल्ट की बैटरी से करंट चला दिया इस तरह से। ठीक है, करंट चला दिया तो यहां से घूमते हैं सर्कल में, पूरे कंप्लीट सर्किट में यहां से घूमे तो माइनस टर्मिनल एनकाउंटर हुआ तो माइनस का 18 वोल्ट लिख दिया। प्लस टर्मिनल एनकाउंटर होता तो प्लस का लिख दो, माइनस का होता तो माइनस का। ये किरचॉफ्स का नियम जो है लूप रूल, उस तरह से आप उल्टा भी कर सकते हो। अगर यहां माइनस है तो आप प्लस लिख लो, प्लस है तो माइनस लिख लो, वो आपकी मर्जी है आपको किस तरह से लगाना। मैं ऐसे लगाऊंगा, माइनस एनकाउंटर करता तो माइनस अठारह, दो ओम का रेजिस्टेंस है प्लस और गुणा में करंट है आई, मान लिया I current इस सर्किट में जा रहा है। कहोगे सर प्लस क्यों? क्योंकि जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में करंट है, दोनों की डायरेक्शन सेम है तो प्लस और दोनों की डायरेक्शन उल्टी है तो माइनस। दो मैं अपने रूल बनाता हूं इसमें। पहला क्या है, अगर माइनस टर्मिनल एनकाउंटर कर रहा तो माइनस लगा दो, प्लस कर रहा तो प्लस लगा दो। जिस डायरेक्शन में हम चल रहे हैं, हम तो यहां से यहां जा रहे हैं, तो उसी डायरेक्शन में करंट है तो प्लस, नहीं तो माइनस, इसलिए प्लस। फिर आगे आए, अब की बार प्लस टर्मिनल एनकाउंटर हुआ तो प्लस का 12 और रेजिस्टेंस, यहां रेजिस्टेंस भी था एक रेजिस्टेंस, इसी डायरेक्शन में हम जा रहे इसी में ये, तो प्लस का वन इंटू आई, इस तरह से हो गया। टोटल किसके बराबर? जीरो। माइनस अठारह में से प्लस ग्यारह गए, माइनस छह, दो आई प्लस आई कितना, तीन I is equal to zero. I ये ऊपर जाएगा प्लस का छह हो जाएगा, तो छह बटे तीन that is दो एम्पियर करंट। ठीक है, दो एम्पियर करंट, यहां से कितना एम्पियर करंट, दो एम्पियर, दो ओम के रेजिस्टेंस के अक्रॉस अगर दो एम्पियर करंट है तो कितने का ड्रॉप, चार वोल्ट का।
दो दूनी चार, V is equal to I into R, तो कितने का ड्रॉप? दो दूनी चार वोल्ट का ड्रॉप। 18 में से 4 का ड्रॉप हो गया तो कितना बच गया? 14 वोल्ट। तो ये कितनी रीडिंग शो करेगा? 14 वोल्ट की रीडिंग को शो करेगा। तो उत्तर क्या हो जाएगा? 14 वोल्ट हो जाएगा। अगर इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो होता तो डायरेक्टली 18 वोल्ट के बराबर ही होता, पर इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो नहीं तो पहले करंट निकालो और 2 ओम के अक्रॉस क्या निकालो? ड्रॉप, और वही क्या करेगा? वो शो करेगा। Question number 61, two identical battery each of EMF 2 volt, internal resistance 1 ohm are available to produce heat in external resistance by passing current through it. The maximum power that can be developed across R using these batteries is. क्या कह रहा है? टू आइडेंटिकल बैटरी, दो आइडेंटिकल बैटरी है ये रही, ठीक है, ईच ऑफ ईएमएफ 2 वोल्ट, इसका भी 2 वोल्ट, इसका भी 2 volt, and internal resistance 1 ohm, इसका भी 1 ओम, इसका भी 1 ohm, are available to produce heat in external resistance by passing current through it. किसमें पैदा कर रही है? एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, जिसकी वैल्यू क्या है? आर के बराबर है, ठीक है। That can be developed across R battery is, तो कितनी होगी मैक्सिमम? अब मैक्सिमम पावर किस किसके बराबर होती है? जब इंटरनल रेजिस्टेंस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के बराबर हो जाए। स्मॉल are को क्या कहते हैं? इंटरनल, और कैपिटल आर को क्या कहते हैं? एक्सटर्नल। इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है? 1 ओम इसका, 1 ओम इसका, तो टोटल कितना है? 2 ओम का है इंटरनल। जब एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी 2 ओम का हो जाएगा तो हमारा जो पावर डेसिपेशन है वो क्या हो जाएगा? मैक्सिमम हो जाएगा। अब पावर डेसिपेशन का फार्मूला क्या है? That is I square into में एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर, इसके बराबर। अब आई निकालना है, आई कैसे होगा? टोटल ईएमएफ डिवाइडेड बाय में टोटल रेजिस्टेंस, यही तो होता है करंट का फार्मूला। इस सर्किट में करंट का फार्मूला कैसे? Total EMF divided by total resistance. Total EMF क्या है? 2 वोल्ट इसकी, 2 वोल्ट इसकी, तो कितनी? 4 वोल्ट। टोटल रेजिस्टेंस इसका कितना है? 1 ओम, 1 ओम, 2 ओम, और प्लस में एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर, इस तरह से हो गया। वैल्यू रखिए, that is power is equal to I square की वैल्यू क्या हो जाएगी? 4 डिवाइडेड बाय में 2 प्लस में आर, इसका स्क्वायर और गुणा में आर, ठीक है। अब मैक्सिमम पावर की बात कर रहा है, सिचुएशन किसकी ले रहा है? मैक्सिमम पावर की। और मैक्सिमम पावर की सिचुएशन में क्या होता है? एक्सटर्नल रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर। अब इंटरनल रेजिस्टेंस तो 2 ओम का है, तो हम आर की वैल्यू भी क्या रख दे? 2 ओम, तो पावर क्या हो जाएगी? मैक्सिमम। तो 4 बटे दो प्लस दो, इस होल का क्या स्क्वायर, बाहर भी आर की वैल्यू 2, तो 2 दूनी 4, इस 4 से 4 गया, अंदर बचा 1, 1 का स्क्वायर 1, बाहर कितनी आ जाएगी? 2 वाट आ जाएगी, ठीक है, ये आ जाएगी 2 वाट, ठीक है।
पावर मैक्सिमम का फार्मूला इस तरह से निकाला जाता है, ये आपके सामने है। एक जगह पीछे मैंने आपको बताया था direct P is equal to V square by में आर प्लस में आर, इस तरह से आपको डायरेक्टली बता दिया गया था, ठीक है। पर वहाँ जब हम बात कर रहे थे वोल्टेज जब पैरेलल में हो, जहाँ वोल्टेज सेम रहती है, जनरली जो फार्मूला जब सीरीज का होता है तो वो फार्मूला होता है आई स्क्वायर इंटू आर। ये सीरीज का है, यहाँ सीरीज में कनेक्ट है, ये पैरेलल में लगता है, ठीक है। नेक्स्ट, टू बैटरीज ईएमएफ 4 वोल्ट आपको दिखाई गई है and 8 volt with internal resistance 1 ohm 2 ohm are connected in circuit. देखो 4 वोल्ट 8 वोल्ट 1 ओम 2 ओम, किससे? 9 ओम, 9 ओम से कनेक्ट है एक्सटर्नल रेजिस्टर से। The current and potential difference between the point P and Q, इस P point और Q point के अक्रॉस करंट भी बताना है और पोटेंशियल डिफरेंस भी बताना है। अब करंट बताने के लिए तो किरचॉफ्स का नियम लगा दो, कुछ नहीं करना। टोटल रेजिस्टेंस काउंट करो, 1 ओम ये, 2 ओम ये, 3 और 9 ये, टोटल रेजिस्टेंस कितना हो गया? 12 ओम का हो गया, ठीक है। ये बैटरी और ये बैटरी एक दूसरे से उल्टी कनेक्टेड है, सीधी कनेक्ट होती ना, देखो डिफरेंस मैं आपको समझाता हूं कुछ इस तरह से। अगर बैटरी ऐसे कनेक्ट हो, जैसे इसका नेगेटिव इसके पॉजिटिव से, अब इसका नेगेटिव अगले के पॉजिटिव से होता, तो सारे ईएमएफ ऐड होते। मैं आपको सीधा सा तरीका बताता हूं डायरेक्ट जो याद रखने का, जिससे आपका टाइम बचेगा। जैसे मैंने यहां पे दो प्लस दो चार कर दिया था, पर अब जो हम केस पढ़ रहे, अब जो हम केस पढ़ रहे इसमें देखो पॉजिटिव पॉजिटिव कनेक्ट है। जब नेगेटिव से पॉजिटिव, अगले नेगेटिव से अगला पॉजिटिव, अगले नेगेटिव से अगला पॉजिटिव, तो सारे के ईएमएफ को जोड़ दो, क्योंकि उनका पोलैरिटी क्या है, सेम है। अगर उल्टा हो जाए, एक का पॉजिटिव दूसरे के पॉजिटिव से कनेक्ट है, मतलब पोलैरिटी अपोजिट है, तो बड़े वाले में से छोटे वाली घटा दो, क्या बच गया? 4। वोल्टेज नेट, नेट कितनी बच गई? 4। तो करंट कितना हो जाएगा, that is I is equal to V, चार बटे बारह, तो ये कितना आ जाएगा? एक बटा तीन करंट। अब एक बटा तीन वाले रख लो, ये एक बटा छह है, गलत हो गया, एक बटा नौ है, गलत हो गया, एक बटे बारह है, गलत हो गया, उत्तर तो ये आ गया, ये रहा। कहोगे जी वोल्टेज और बता ही दो निकाल के, देखो बता देते हैं निकाल के। इसमें से कितना करंट जा रहा, बड़ी बैटरी की चलती है भाई, बड़ी बैटरी की चलती है, बड़ी बैटरी की चलती है तो करंट इस तरफ जा रहा होगा, कितना? एक बटा तीन, ठीक है। अब इसके और इसके बीच बताना केवल, तो इसके और इसके बीच ड्रॉप होगा 8, 4 और 2, इसके बीच ड्रॉप कितना? दो बटे तीन, इसका ड्रॉप कितना? एक बटे तीन, इतना ही होगा। दोनों का मिला के ड्रॉप कितना कर दो ऐड, तो कितना हो गया? 1 वोल्ट का हो गया। अब इस 8 में से 4 और घटेगा, क्यों घटेगा? क्योंकि दोनों की पोलैरिटी अपोजिट है ना, अभी अभी बताया, तो 4 ये और एक ये घट गया तो बच गया कितना, तीन वोल्ट बच गया। देखो सीधा, आपको कुछ सोल्व करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट इसमें ही मेथड बता रहा हूं, आपको कुछ सोल्व नहीं करना। कहां किरचॉफ्स लॉ लगाते फिरोगे, सीधे प्रश्न सोल्व करो। किरचॉफ्स का जमाना गया, किरचॉफ्स लॉ लगाओगे तो तब तक तो आपका साथी आपसे आगे निकल जाएगा। आपको सीधा बता रहा हूं, किरचॉफ्स लगाने की जरूरत नहीं। क्या बताया, अगर तो पोलैरिटी इस तरह से है, एक का नेगेटिव दूसरे के पॉजिटिव से कनेक्ट है तो आपका फायदा है, ऐड कर दीजिए। अगर कुछ इस तरह से एक का पॉजिटिव दूसरे के पॉजिटिव से, तो आप क्या कीजिए, माइनस कर दीजिए उस तरफ से, आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। Next question, the potential difference VA minus VB between the point A and B shown in the figure. A और बी के बीच क्या बताना है हमें, पोटेंशियल डिफरेंस बताना। देखिए करंट चला, अब यहां पे सीधा सा लगाना सिखा रहा हूं, दो ओम का रेजिस्टेंस, एक एम्पियर करंट, सॉरी दो एम्पियर करंट, तो दो गुणा दो लगाओ, ये क्या हो जाएगा वी ए माइनस। अब यहां पे क्या हो गया सर, आपको वी ए माइनस कैसे कर दिया, प्लस क्यों नहीं किया, वी ए प्लस कर दो, हाँ प्लस ही होगा क्योंकि हम सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो वी ए। अब कहोगे आपको कैसे पता वी ए प्लस का है माइनस का है, तो मैं बताता हूं। करंट जा रहा वी ए से वीबी की तरफ, और करंट हमेशा कहां चलता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। करंट के जाने का रास्ता कौन होता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल। अगर वहां पोटेंशियल का डिफरेंस ही नहीं है तो करंट भी नहीं है। कहां पे होता है, व्हीटस्टोन ब्रिज में। व्हीटस्टोन ब्रिज में कहते हैं कि बीच वाली ब्रांच में कोई करंट नहीं है क्योंकि हमारा P by Q R by S हो गया। क्यों? क्योंकि उसके दो पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो गया। करंट हमेशा वहां से वहां चलेगा जहां हाई पोटेंशियल होगा। इसलिए अगर इस सर्किट डायग्राम में उसने करंट को दो एम्पियर को दिखा रखा है इस डायरेक्शन में, तो समझ जाइए वीए का पोटेंशियल हाई है और वीबी का पोटेंशियल क्या है, लो है। और सेम डायरेक्शन में हम जा रहे हैं, सेम डायरेक्शन में करंट है तो प्लस साइन लगाते आए हम पहले से। बैटरी का प्लस टर्मिनल आए तो प्लस का तीन वोल्ट, फिर इसी डायरेक्शन में हम इसी डायरेक्शन में करंट तो प्लस और एक ohm resistance दो ampere current minus VB is equal to zero, इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए आगे क्या आएगा, दो दूनी चार, चार तीन सात और दो नौ वोल्ट, तो उत्तर कितना होगा, नौ वोल्ट उत्तर हो जाएगा। ये रहा नौ वोल्ट का उत्तर। तो V A minus V B किसके बराबर हो जाएगा, नौ वोल्ट। उत्तर है ही नहीं, मैच ही नहीं कर रहा, और नौ वोल्ट के अलावा तो नौ एक ही है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे। 64 in the circuit shown in the cell A and B have a negligible resistance for VA 12 volt, R1 500 ohm, R 100 ohm. The galvanometer shows no deflection. The value of VB is. अब एक बात सोचिए, क्या कह रहा है, R1 की वैल्यू, R1 की वैल्यू कितनी दे रहा है, 500, R की वैल्यू दे रहा है 100। कह रहा है इस गैल्वेनोमीटर में कोई करंट नहीं है, गैल्वेनोमीटर में करंट नहीं है मतलब इस ब्रांच में भी कोई करंट नहीं है, कहने का मतलब तो यही होगा। और इस ब्रांच में करंट नहीं है तो इसका ब्रांच का कोई मतलब भी नहीं है, सर्किट कन्वर्ट होके आ गया ऐसा।
ये बन गया, ये 500, ये 100 और यहाँ पे वीए इतना बन गया बस, क्योंकि उस ब्रांच में तो करंट नहीं, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन नहीं दे रहा, मतलब करंट भी नहीं है, करंट नहीं है तो सर्किट ये बन गया। पर वोल्टेज तो होगी ना उसमें, इसका उत्तर जीरो दे भी नहीं रखा, हालाँकि कई बच्चे जीरो लगा देते, दे रखा वोल्टेज तो, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज तो सेम होती है ना, जो इस आर की वोल्टेज वही इसकी वोल्टेज, क्योंकि जब आपकी ब्रांच में करंट जीरो होता है, मान लिया जाए किसी सर्किट में आप वोल्टमीटर लगाते हो तो वोल्टमीटर तो पैरेलल में लगता है, और वोल्टमीटर का रेजिस्टेंस क्या होता है, इन्फिनिटी, पहले भी बताया था, तो उस ब्रांच में से कभी करंट फ्लो नहीं करता, फिर भी वोल्टमीटर अपनी रीडिंग तो रिकॉर्ड करेगा, और वो रिकॉर्डिंग कौन सी होगी, जो इस आर की है वही इसकी है, इतना ही तो होगा। अब इसने कितनी वोल्टेज दे रखी है, देखिए वी की टर्म में ही है, 12 वोल्ट दे रखी है, इसकी कितनी दे रखी है, 12 वोल्ट के बराबर, ठीक है। अब देखिए टोटल करंट निकालिए, I is equal to में 12 बटे में टोटल कितना हो जाएगा, 500 प्लस 100 600 सीधा, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटे पचास एम्पियर, एक ये करंट आ गया। अब देखिए करंट तो सेम है, इसका भी करंट कितना होगा, एक बटे पचास, और इसका वोल्टेज कितना होगा, that is V is equal to I into R. Current कितना आया है, एक बटे पचास, और रेजिस्टेंस कितना इसका 100, तो 2 से कैंसिल आउट होके कितना आ गया, 2 वोल्ट, तो उत्तर कितना हो जाएगा, 2 वोल्ट इसकी रीडिंग। मैं क्या कहना चाहता हूं कि अगर इसमें कोई करंट नहीं है तो इसका मतलब इस ब्रांच को रखने का भी कोई फायदा नहीं, तो हमने इस ब्रांच को हटा दिया। इस ब्रांच को हटाने के बाद हमने करंट निकाला, ये दोनों सीरीज में है, 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट है, तो करंट आ गया इतना, V is equal to I R के फार्मूले से। बट आपको पता है जिस भी ब्रांच में वोल्टमीटर लगा होता है वहां कभी करंट जाता ही नहीं, फिर भी वो रिकॉर्डिंग करता है, तो वोल्टमीटर वोल्टेज को तो रिकॉर्ड करेगा। इस आर के पैरेलल में है तो जो इसकी वोल्टेज वही इसकी वोल्टेज, तो उसके लिए हमने करंट निकाला, सीरीज में करंट सेम, तो इसका भी वही इसका भी वही, और फार्मूला लगा के हमने सोल्व कर लिया। In the circuit shown in the figure a potential at point A is taken to be zero. अगर इस ए पॉइंट के पोटेंशियल को जीरो मान लिया, the potential at point B, इस बी पॉइंट के पोटेंशियल को बताना है। देखिए बी पॉइंट के पोटेंशियल को बताना है। ये 2 वोल्ट की बैटरी है, मतलब ये पोटेंशियल इस तरह से ऐसे आ रहा है, जो भी आ रहा है, मतलब क्या है, मतलब ये है कि ये पोटेंशियल हायर पे है, हायर पोटेंशियल पे है, और ये पोटेंशियल लो पे है। तो वीबी का जो पोटेंशियल होगा वो ज्यादा ही होगा जीरो से, कम नहीं होगा, प्लस में होगा। प्लस में होगा तो देखिए यहां पे चले, यहां पे आया माइनस का 1, यहां पे क्या आया, वन वोल्ट की बैटरी, नेगेटिव टर्मिनल एनकाउंटर किया तो माइनस का वन। फिर आगे चले इस दशा में, अगर ये दो एम्पियर करंट बन रहा है, यहां से कितना चला है, देखो दो एम्पियर करंट गया, इसमें से मुड़ के यहां पे भी दो एम्पियर, यहां कितना आ गया एक, तो इस ब्रांच में से भी कितना आया होगा, एक आया होगा। इधर से कौन आ गया, एक एम्पियर इधर से आया, एक एम्पियर इधर से आया, फिर से दो एम्पियर बन गया। ऐसे ही तो हुआ है, मतलब यहां से दो एम्पियर चल रहा है, चलता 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 इस डी पॉइंट में एक एम्पियर तो इसमें गया, एक इसमें गया, ये एक यहां से घूम के यहां आ गया, एक यहां से आ गया, फिर से क्या बन गया, दो एम्पियर। अब हम जा रहे हैं ऊपर, ये आ रहा नीचे, इसलिए फिर से क्या आएगा, नेगेटिव का साइन, दो और एक एम्पियर का करंट, दो ओम का रेजिस्टेंस, एक एम्पियर का करंट, तो दो ओम का रेजिस्टेंस और एक एम्पियर का करंट, ये हो गया। फिर आगे जाएंगे तो प्लस दो वोल्ट बैटरी का टर्मिनल, ठीक है, तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल होके क्या आ गया, माइनस, आगे क्या आएगा, प्लस का V B is equal to zero. कहोगे सर आपको कैसे पता चला कि वी बी प्लस का होगा, क्यों होगा, क्योंकि करंट वी बी से आ रहा है। अगर मैं इसको सोर्स मान लूं, अगर बी पॉइंट से करंट आ रहा है मतलब बी पॉइंट हाई पोटेंशियल पे, करंट कहां चलता है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल में। तो ये दो एकम दो, ये प्लस का है, ये माइनस का कैंसिल आउट, यहां क्या बचा, minus one plus V B is equal to zero. तो वी बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, that is plus का वन वोल्ट, ठीक है। तो वी बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस का one volt, not minus one volt, plus one volt. Consider the following two statement. Kirchhoff's junction law flows from the conservation of charge. ये फर्स्ट लॉ है किरचॉफ्स का जंक्शन रूल जो है, जिसपे करंट एक पॉइंट पे जो मीट करते हैं टोटल किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर, वो चार्ज का कंजर्वेशन फ्लो करता है, सही स्टेटमेंट है। किरचॉफ्स लूप रूल या मैश रूल जो होता है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को ओबे करता है, बिल्कुल स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है, गलत कोई भी नहीं है इनमें से। Question number 67, Kirchhoff's first law and second law electric circuit are consequential. अभी अभी बताया पहला लॉ चार्ज का, दूसरा एनर्जी का, तो conservation of electric charge and conservation of energy respectively, तो ये उत्तर हो जाएगा आपका। Question number 68, Kirchhoff's first law जहां पे समेशन हो रहा है भाई साथ में, यस है, I zero at junction deals with conservation of charge. पहला नियम है ना यार, टोटल करंट का समेशन जीरो का मतलब कौन सा नियम, पहला नियम। टोटल करंट का समेशन जीरो का मतलब कौन सा नियम, पहला। और पहला नियम किस पे बेस्ड होता है, चार्ज पे, और दूसरा नियम एनर्जी पे। तो उत्तर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा।
Question number 69, 69, the resistance of four arm P Q R S in a Wheatstone bridge. अब ये क्वेश्चन व्हीटस्टोन ब्रिज के शुरू हो गए हैं। फोर आर्म है पी क्यू आर एस, चारों का रेजिस्टेंस। व्हीटस्टोन ब्रिज आर 10 ओम, 30 ओम, 30 ओम, 90 ओम। इसका 10, इसका 30, अगले का 30 और अगले का 90 ओम है respectively. If galvanometer resistance is 50 ohm, current drawn from the cell will be. देखो कैसे कनेक्ट करोगे, ऐसे कनेक्ट करोगे व्हीटस्टोन ब्रिज को। ये P, ये Q, ये R, ये S और बीच में हमने गैल्वेनोमीटर को कनेक्ट किया जिसका रेजिस्टेंस है 50 ओम, ठीक है। यहां गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। इस टोटल को यहां बैटरी से कनेक्ट कर दिया इस तरह से। क्या कह रहा है, the resistance for the EMF and internal resistance of cell are 7। अब इसका ईएमएफ, इस बैटरी का ईएमएफ कितना है 7 वोल्ट, और इसके पास इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, इंटरनल रेजिस्टेंस है पॉइंट पांच, सॉरी पांच ओम, पॉइंट पांच नहीं पांच ओम। अब हमें क्या बताना है, हमें बताना है इस सर्किट में करंट। अब एक बात सोचो, अगर इसकी वैल्यू 10 है, इसकी वैल्यू 30 है, इसकी वैल्यू 30 है और इसकी वैल्यू 90 है, ये क्या होगा, कैंसिल होकर कितना बनेगा एक रेसो तीन, ये भी कैंसिल होकर कितना बनेगा एक रेसो तीन, मतलब P बाय Q की वैल्यू किसके बराबर होगी, R बाय S के। तो ये व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होगा, बैलेंस्ड हो गया। बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज होते ही गैल्वेनोमीटर में से करंट जीरो, और गैल्वेनोमीटर में से करंट जीरो, तो इस गैल्वेनोमीटर वाली ब्रांच को हटा दो, गैल्वेनोमीटर वाली ब्रांच को हटा दो, केवल ये ब्रांच बच जाएगी, केवल ये ब्रांच बच जाएगी। इसका कितना अब रेजिस्टेंस, देखिए गैल्वेनोमीटर वाली ब्रांच उठ गई ना, क्योंकि P by Q R by S के बराबर, तो इसका रेजिस्टेंस ये दोनों किसमें हो गए, सीरीज में, तो 10 इसका 30 इसका, तो इसका कितना हो गया 40, 30 इसका 90 इसका, इसका कितना हो गया 120। अब सिचुएशन कैसी आ गई, सिचुएशन ऐसी बन गई, 40 इसका और 120 इसका टोटल, दोनों को कनेक्ट कर दिया किससे, 7 वोल्ट और 5 ओम का इंटरनल रेजिस्टेंस, इससे कनेक्ट कर दिया। तो अब इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन निकालो, एक बटे चालीस प्लस एक बटा एक सौ बीस। किसी को नहीं आता तो इसका एलसीएम ऐसे ले लिया करो साथ में, एलसीएम किसी को कम आता है तो इनका दोनों का साथ ऐसे मल्टीप्लाई, ऊपर 120 और प्लस 40 कितना होगा 160 डिवाइडेड बाय में 120 गुना 40। अब 40 चौका 160, 4 से कैंसिल करोगे 30 और उल्टा कर दोगे तो नेट रेजिस्टेंस इस सर्किट का कितना आ जाएगा 40 हो, ये आ गया, ठीक है ना, सॉरी 30, 40 नहीं 30, तीस ओम। अब इसका तीस पूरे का इसका, ये इसके सीरीज में तो टोटल कितना हो गया पैंतीस। वी किसके बराबर होता I into are. Voltage कितनी है सात, ये कितना है पैंतीस, तो कैंसिल करोगे तो एक बटे पांच मतलब पॉइंट दो एम्पियर। उत्तर क्या होगा पॉइंट दो एम्पियर, पॉइंट दो एम्पियर। ठीक है, हमने पहले क्या चेक कर लिया, P by Q R by S है, तो बीच वाली ब्रांच उड़ जाएगी, ऊपर वाले दोनों सीरीज में, नीचे वाले सीरीज में, दोनों का रेजिस्टेंस निकाल के पांच को ऐड किया क्योंकि वो भी सीरीज में है। इस तरह से आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। Next question, in the circuit shown if conducting wire is connected between the point A and B, point A and B के बीच वायर को कनेक्ट कर दिया जाए, the current in this wire will be, कहां से कहां फ्लो करेगा, बी से ए करेगा, ए टू बी करेगा, यानी कि ए से बी जाएगा या बी से ए जाएगा। अगर यहां वायर लगा दिया जाता तो, बीच में वायर होता तो किस तरफ जाता ये पूछ रहा है, यहां वायर होता तो करंट किस तरफ जाता। अब उस तरफ जाएगा जिसका पोटेंशियल कम है। अब हमें क्या पता करना चाहिए, बी का और ए का पोटेंशियल पता करना चाहिए, दोनों में से जिसका पोटेंशियल कम है उसकी तरफ जाएगा। अब देखो चार बटे चार एक, एक बटा तीन, इस तरह से हो गया, मतलब ये तो हो गया एक और ये हो गया एक बटा तीन, मतलब ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज नहीं है। अगर इसके बीच वायर नहीं है, एक मिनट के लिए क्या सोच ले, एक मिनट के लिए मान ले कि इनके बीच वायर नहीं है, नहीं है, नहीं है, तो इस ब्रांच में, इस ब्रांच में मान लिया जाए करंट है I one और इस ब्रांच में मान लिया जाए करंट कितना है आई टू है। इस तरह से करंट I one उसमें, आई टू इसमें। टोटल रेजिस्टेंस कितना, चार ओम इसका, चार ओम इसका, टोटल कितना है आठ ओम रेजिस्टेंस। इसका कितना एक, इसका तीन, इसका, इसका है चार ओम। वोल्टेज इसकी भी भी और इसकी भी भी, क्यों? क्योंकि दोनों की वोल्टेज पैरेलल में क्या होती है सेम। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे वोल्टेज निकाल के करंट निकालना चाहते हैं, करंट से वोल्टेज निकालेंगे। क्यों वोल्टेज निकालेंगे? क्योंकि अगर हमें इन सर्किट की वोल्टेज का पता चल गया तो हम ये बता सकते हैं कि किसकी पोटेंशियल ज्यादा किसका कम। ठीक है, इस पॉइंट को नाम दे लो डी। ठीक है, अब देखिए अगर V volt है तो इसका करंट जो होगा I one वो किसके बराबर होगा, that is V divided by total resistance कितना है आठ है, तो V by eight. I two कितना होगा, आई टू होगा V divided by में चार, क्योंकि इसका टोटल रेजिस्टेंस चार ओम है, इसका आठ है, तो I one current V by eight, I two current V by four, इस तरह से हो जाएगा। अब आगे देखिए, अगर हम इस ए पॉइंट और इस पॉइंट के बीच का पोटेंशियल निकालें, मैं मान लेता हूं कि डी पॉइंट को ग्राउंड कर दिया, डी पॉइंट का पोटेंशियल जीरो मान लिया, लेट, लेट करके चलो, तो हम क्या कर रहे हैं V A minus V D निकालना चाह रहे हैं। V A minus V D निकालोगे तो करंट इस सर्किट में है V by एट, रेजिस्टेंस है चार, तो करंट हो गया कितना V by एट, रेजिस्टेंस कितना हो गया चार, I R हो गया ना, V is equal to I, I की वैल्यू कितनी V by एट, क्योंकि I one current है, तो कैंसिल आउट करोगे तो वी ए की वैल्यू कितनी आ गई V by दो, क्योंकि वी डी तो जीरो है, जीरो मान रखा है। इसी प्रकार हम क्या करें, V B minus V D कर दे, That is VB minus VD कर दें। अगर VB माइनस VD कर दिया तो हमारे पास करंट अब की बार कौन है, V बाय चार गुणा में रेजिस्टेंस कितना है, ये वाला तीन है, टोटल नहीं लेना क्योंकि यहां से यहां तक जाना तो ये रेजिस्टेंस कितना तीन है, तो ये कितना आएगा तीन वी बटे चार, ये हो जाएगा। ये जीरो है तो VB की वैल्यू कितनी आ गई, VB की वैल्यू आ गई चार सते अट्ठाईस, चार पंजे बीस वी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी पॉइंट पांच वी। दोनों को कंपेयर करोगे तो B का पोटेंशियल A के पोटेंशियल से ज्यादा है, B का पोटेंशियल A के पोटेंशियल से ज्यादा है, तो करंट B से A तक जाएगा, करंट B से A तक जाएगा। ठीक है, कैसे दिमाग लगाया दोबारा से समझो। हमने क्या किया, इस ऊपर वाली ब्रांच में से करंट निकाली I one, नीचे वाली ब्रांच में से भी करंट निकाली I two, I one current I two current, दोनों करंट निकाल लिए, V by आठ V by four, क्योंकि इस पूरी ब्रांच का रेजिस्टेंस है आठ, इस पूरी ब्रांच का चार। फिर हमने मान लिया कि D का पोटेंशियल अगर जीरो होता, लेट करके चल रहे, तो V A minus V D, V A minus V D current गुणा में रेजिस्टेंस चार रख दिया, फिर V B minus V D current गुणा में इसका रेजिस्टेंस रख दिया, दोनों को सोल्व किया तो B का पोटेंशियल ज्यादा आया, तो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ करंट जाता है, तो हाई पोटेंशियल हमारा है B का, तो B से A तक क्या जाएगा, करंट जाएगा। Question number sixty one, for the network shown in the figure the value of current I is. ये पूरा फिगर देखो, पूरा फिगर देखोगे तो चार बटे छह, अगर मैं चार बटे छह को सोल्व करूं तो यह आएगा दो बटे तीन, इस तरफ भी दो बटे तीन, मतलब P by Q is equal to R by S के बराबर हो गया। R by S के बराबर हो गया तो बीच वाली ब्रांच हो गई खत्म। देख लो बीच वाली ब्रांच क्या हो गई है, खत्म हो गई है। बीच वाली ब्रांच खत्म होते ही ये चार ओम और ये दो ओम किसमें है, सीरीज में है, तो टोटल मिला के कितना छह, ये छह ओम ये तीन ओम भी सीरीज में, तो टोटल मिला के कितना नौ। सीधी सी बात है, चार बटे छह, दो बटे तीन, दो बटे तीन, तो P by Q R by S के बराबर हो गया। ऐसा है तो बीच वाली ब्रांच खत्म हो जाती है क्योंकि बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज आ गया। तो ये चार ये दो सीरीज में तो टोटल छह, ये छह ये तीन सीरीज में तो नौ। अब सिचुएशन कैसी बन गई, एक रेजिस्टेंस ये हो गया छह का, नीचे रेजिस्टेंस हो गया कितने का, नौ का। पूरा सर्किट बैटरी से कनेक्ट है और जिसकी वोल्टेज हमारे पास है वी। ठीक है, करंट की वैल्यू पूछ रहा है तो इसको सोल्व कीजिए, पैरेलल कॉम्बिनेशन एक बटे छह प्लस एक बटा नौ, तो नौ छिक चम्मन और नौ छह पंद्रह, तो ये हो जाएगा पांच और ये हो जाएगा अट्ठारह, तो ये आ गया अट्ठारह बटे पांच टोटल रेजिस्टेंस आर के बराबर। अब निकाला हमने क्या, करंट, करंट किसके बराबर होगा, V by में आर, आर की वैल्यू कितनी है अट्ठारह बटे पांच, तो पांच we by अठारह, सिंपल सी बात।
Question number 72, five equal resistance each of resistance R are connected as shown in the figure. आपको दिखाए गए डायग्राम में ऐसे हैं पांच resistor. Battery of V volt is connected between A and B, the current flowing through A F C B. अब ए और बी के बीच, पहले तो इस डायग्राम को देखो, इसको उठा के बाहर ले जाओ। जब इसको उठा के बाहर ले जाओगे तो सिचुएशन कुछ ऐसी बनेगी, ये बन गई, ये बन गई, और ये पॉइंट हो जाएगा आपका, ये पॉइंट हो जाएगा ए और ये पॉइंट हो जाएगा एफ। सारे रेजिस्टेंस आर हैं, ये रेजिस्टेंस भी, ये रेजिस्टेंस भी, ठीक है। फिर ये कनेक्टेड है यहां से, देखो ये कनेक्टेड है यहां से, यहां पे कौन है, बी, इस बी को उठा के इस तरफ ले गया, ये रहा ई, और ई से डी का एक कनेक्शन है, देखो ये डी पॉइंट था ना, इस डी का एक कनेक्शन है, ये रहा, इसका बीच में भी एक कनेक्शन है, ये रहा, ये रेजिस्टेंस भी आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, इस तरह से हो गया। देखो एक ही फोल्ड उठाई तो ए ये एफ पॉइंट ये रहा, इसके ऊपर रेजिस्टेंस ये रहा, इसके नीचे रेजिस्टेंस ये रहा, ये पॉइंट डी ये रहा, डी से ई के बीच एक पॉइंट, डी से ई के बीच पॉइंट ये रहा, ई से इस पॉइंट के बीच सी, ई से सी के बीच एक रेजिस्टेंस ये रहा, फिर ये पॉइंट बी ये रहा, ये पॉइंट ई ये रहा, और डी और सी के बीच, डी और सी के बीच एक रेजिस्टेंस ये रहा, ठीक है। अब किसके बीच पूछ रहा है ये, ए एफ सी बी, यानी कि A F C E B, इस ऊपर वाले सर्किट में से पूछ रहा है कि व्हाट इज द करंट। पहले तो टोटल रेजिस्टेंस निकालो, देखो P by Q R by S, balance हो रहा है, बैलेंस हो रहा है तो बीच वाला गया खत्म, ऊपर वाला सीरीज में कितना हो गया टू आर हो गया, ये हो गया, नीचे वाला भी सीरीज में ये भी कितना टू आर, दोनों को मिला के किससे जोड़ रखा है, दोनों को मिला के वी वोल्ट की बैटरी से। अब एक बात देखो, पैरेलल में वोल्टेज क्या होती है सेम, तो इसका भी वी, इसका भी वी, इसका करंट कितना I is equal to V divided by में टू आर, आ गया उत्तर V divided by two R. सीधा सा है, दो मिनट का क्वेश्चन, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। Question number 73, in a Wheatstone bridge all the four arms have equal resistance R. If the resistance of galvanometer arm is R, the equivalent resistance of combination is shown by seen by the battery is. अब क्या इसका बताना, सभी इक्वल रेजिस्टेंस है, सभी इक्वल रेजिस्टेंस है, क्वेश्चन कुछ है ही नहीं। कह रहा है कि सारे, इसका भी आर, इसका भी आर, इसका भी आर, इसका भी आर, यहां से बैटरी को कनेक्ट कर दिया तो कॉम्बिनेशन का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस देखिए R by R, R by R, balance हो गया, बैलेंस हो गया तो ऊपर वाली दो का कितना टू आर, नीचे वाली दो का कितना टू आर। अब कोई बच्चा कहेगा सर ये बीच वाला तो छोड़ दिया, अरे बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज है ना ये, P by Q R by S है, तो इसमें से कोई करंट नहीं, तो ये तो गया, ये तो वैसे ही खत्म हो गया, इसका तो कोई काम ही नहीं है, इसलिए दो आर और दो आर से निकालोगे तो आर, उत्तर क्या हो जाएगा आर के बराबर।
The resistance of each arm of Wheatstone bridge is 10 ohm. A resistance of 10 ohm is connected in series with galvanometer, then equivalent resistance across the battery will be. क्या कह रहा है कि पूरी चारों ब्रांच का, सभी ब्रांच का रेजिस्टेंस, देखिए ये आपकी सारी ब्रांच है, प्रत्येक ब्रांच का रेजिस्टेंस है 10 ओम, 10 ओम, 10 ओम। A resistance of 10 ohm is connected in series with galvanometer. ये गैल्वेनोमीटर रहा यहां, इसके साथ सीरीज में एक और जोड़ दिया 10 ओम का रेजिस्टेंस, ये जोड़ दिया, कुछ जोड़े जाओ। Then the equivalent across the battery will be, यहां लगा दी बैटरी, अब क्या रहा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। एक बात सोचो, अगर ये P होता, ये Q होता, ये R होता, ये S होता, तो 10 बाय 10 एक, 10 बाय 10 एक, मतलब P बाय Q की वैल्यू R बाय S के बराबर होगी। मतलब कंडीशन किसकी होगी, balanced Wheatstone bridge. Balanced Wheatstone bridge होते ये सिस्टम हो गया खत्म। यहाँ पे चाहे कितने ही रेजिस्टेंस सीरीज में ऐड कर लो, पैरेलल में ऐड कर लो, कोई फर्क ही नहीं पड़ना, क्योंकि सीरीज और पैरेलल तो तब काम करेगा जब ये व्हीटस्टोन ब्रिज बैलेंस्ड नहीं होगा। अब तो बैलेंस्ड है, बैलेंस्ड है तो ऊपर वाले दोनों का रेजिस्टेंस 10 प्लस 10 का 20, नीचे वाले दोनों का रेजिस्टेंस 10 प्लस 10 का 20, और दोनों को जब पैरेलल में जोड़ोगे तो फिर से क्या आ जाएगा 10, तो उत्तर क्या आएगा 10 ओम आएगा। 75। The resistance wire connected in the left gap of metre bridge. अब मीटर ब्रिज के क्वेश्चन आ गए भाई, एक गैप ये रहा और एक गैप ये रहा, इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार लेफ्ट गैप, इस गैप में a resistance wire connected in the left gap of bridge balance at 10 ohm resistance in the right gap. यहां x है, यहां पे 10 ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है। At which divide the bridge wire in the ratio of three ratio two, मतलब ब्रिज के वायर को L one by L two को कितने रेशियो में डिवाइड कर रहा है, तीन रेशियो दो में। मतलब यहां पे जो बैलेंस हो रहा है तीन रेशियो दो में हो रहा है, मतलब ये कौन है एल वन, ये कौन है एल टू है, ऐसे बैलेंस कर रहा है। बैलेंसिंग पॉइंट आ गया ना इसका, बैलेंस पॉइंट कर रहा है, ठीक है। If length of resistance wire is 1.5 metre then length of 1 ohm of resistance wire will be, क्या होगा, ये क्वेश्चन है भाई। देखो बड़ा आसान सा प्रश्न है, तो देखिए कैसे करेंगे। अब हम क्या करेंगे, ये है L one by L two, अगर हम करें P बाय में Q is equal to L one by L two, ये फार्मूला सभी को पता होगा, जो है मीटर ब्रिज का फार्मूला है। तो P की वैल्यू क्या है, ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है, इस तरह से है। तो X डिवाइडेड बाय में R is equal to L one by L two की वैल्यू क्या होगी, तीन बटे दो। R की वैल्यू कितनी दे रहा, 10, तो X कितना हो गया, तीन गुणा दस बटे दो, तो कैंसिल हो गया, कितना आ जाएगा 5, दैट इज इक्वल टू 15 ओम। ये हो गया। अब ये क्या कह रहा है कि पूरे वायर की, इस वायर की जो लेंथ है वो है 1.5 मीटर, यही तो बोल रहा है, ठीक है। Then length of 1 ohm of resistance, अब क्या कह सकता हूं मैं, 15 ओहम जो रेजिस्टेंस है उसकी लेंथ कितनी है 1.5 मीटर, तो एक ओम रेजिस्टेंस की लेंथ कितनी होगी, बटे में पंद्रह, यानी कि इसको कैसे सोल्व कर सकते हो, पंद्रह बटे दस गुणा में पंद्रह, इससे कैंसिल आउट करोगे तो यह क्या होगा, एक गुणा में दस की शक्ति माइनस वन, सिंपल सा आ गया। हमने निकाल लिया x की वैल्यू, तो हमें पता चले क्या कि पंद्रह ओम रेजिस्टेंस है, उसकी लेंथ है एक पॉइंट पांच मीटर। अगर ये एक ओम होता तो उसकी कितनी होती, डिवाइड कर दो तो एक गुणा दस की शक्ति माइनस वन मीटर उसकी क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी। Question number 76, the metre bridge shown in the balanced position P by Q L one by L two. If we know interchange the position of galvanometer and cell, will the bridge work? Yes, what will be the balance condition? एक बात मैं आपको बता दूं, जब भी आप मीटर ब्रिज को पढ़ रहे हो, अगर उसके सेल और बैटरी की पोजीशन को चेंज कर दिया जाए, देखिए किस किस की, गैल्वेनोमीटर और सेल की, ये आपका गैल्वेनोमीटर है, ये आपका सेल है, इनकी पोजीशन को चेंज कर दूं तो इस मीटर ब्रिज पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना इसके बैलेंसिंग पॉइंट पे। ये पॉइंट याद रख लें, एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है। तो ये उत्तर आ जाएगा yes P by Q L one by L two, कोई फर्क, फिर से बैलेंसिंग मिलेगी और वहीं पे बैलेंसिंग मिलेगी, L one by L two पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आज के सेशन का आखिरी क्वेश्चन है, ये लास्ट क्वेश्चन है। The resistance in the two arms of metre bridge are पांच ओम एंड आर ओम। आपको दिखा रखिए एक में पांच और एक आर ओम है respectively. When the resistance R is shunted, जब रेजिस्टेंस आर को शंट कर दिया जाए with an equal resistance, the new balance point is 1.6 L one, the resistance R is. देखो पहले तो क्या है, पांच बटे आर इज इक्वल टू किसके बराबर है, L one by hundred minus L one. कहोगे सर आपने कैसे लिखा, मैंने ऐसे लिखा, ये P का काम कर रहा है, ये Q का काम कर रहा है, ये R का कर रहा है, ये S का। तो हमने लिख दिया P बाय में Q is equal to R by में S। P की जगह पांच, देख लीजिए, P की जगह पांच, Q की जगह है जो Q की जगह है R, और इसके बाद R मतलब रेजिस्टेंस, R की जगह L1 और S की जगह hundred minus L one, equation number one. ठीक है, अब अगर इस रेजिस्टेंस के साथ शंट कर दिया जाए सेम रेजिस्टेंस, देखो इसके साथ, इसको उठा रहा हूं मैं केवल, ये जो रेजिस्टेंस है R, इसके साथ सेम रेजिस्टेंस, देखिए R is shunted with equal resistance. Shunt का मतलब होता है इसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस और लगाना।